जहिन भाई लोग एक बार सभी का स्वागत हैं और आज हम शुरू कर रहे हैं क्लास 12 चप्टर 5 कॉंटिनिटी इन डिफिनिशिबिलिटी इससे पहले भी चैनल पर यह चैनल पर आपको मिल जाएगा लेकिन आप लोगों ने उस वीडियो में सबसे ज्यादा जो कंप्लाइन क कर रहा हूँ चैनल पर फाइप हमारा क्लास 12 का कॉंटिनि इन की इन डिफिन tapped को बताथ हॢई लोग यह कॉंटिनिटी से लेकर 5.8 तक साथ साथ इसमें आप लोगो मिसलिने सिर्फ डिप्फरेंशेशन ही सिर्फ देखने को मिलेगा इसके जो एक्सांपबल्स है इसमें पूर संपर आपका डिप्रेंशेशन ही होगा तो वाई लोग सबसे पहले आज हम यहाँ पर शुरू करेंगे continuity, continuity जो कि हमारा 5.1 का concept है, देखे, continuity समझने के लिए आप लोगों को 11th class की limits आनी चाहिए, अगर आप लोगों ने 11th class की limits and derivative पढ़ रखी है तो भहुत अच्छी बात है भई, आप लोगों को इस continuity फिर भहुत ही आसान लगेगा, ठीक है, 11th लेकिन अगर आपने नहीं पढ़ा है, तो भी भाई, मैं यहाँ आपको ऐसे बता तूंगा, कि आपके कोशिन बड़े इसली आपके बन जाएंगे, कोशिन ब्राने में आपको कोईसी भी दिक्कत नहीं आने वाली है, देखे, continuity जो है मेरे दोस्तों, continuity जो है, इसका मतलब क् एक छोटी सी परिवाशा है भाई, कि एक function है, function है, मालों कोई भी function हो सकता है, जैसे modulus x हो सकता है, हमारे पास function sin x हो सकता है, हमारे पास function x plus 1 हो सकता है, हमारे पास function greatest integer हो सकता है, इस सब्सक्राइब कहीं सारे function हमारे पास हो सकते हैं तो किस function को continuous बोला जाएगा आप लोगों को ये बात पताऊने चाहिए किस function को continuous बोला जाएगा तो दोस्तों इसकी जो definition क्या है कि a function is said to be continuous if its graph can be drawn without lifting the pen बस बाई ये परिवाश्चा है कि वहिया किसी भी function को continuous कब बोला जाएगा अगर हम उसका graph बिना pen उठाए बना दें बिना pen उठाए graph बनाना है यार ठीक है कहने का मतलब क्या है जैसे modulus x की बात करें modulus x आपको मालुक है modulus x का graph कैसा होता है एक v-shape graph होता है एक v-shape graph इसका हुआ गरता है यहाँ आपको मालुक होगा इसको y equal to x बोलते हैं इसको y equal to minus x बोलते हैं देख सकते हैं पर curve हमें देखने को मिलते है इस टाइप की waves हमें यहाँ पर देखने को मिलते है ठीक है तो यह हमारे लिए क्या है यह साइन एक से यह पावर वन है यह स्ट्रेट लाइन है तो इसमें देखो क्या है, x को 0 रखोगे x को 0 रखोगे तो y 1 आ जाएगा x को 1 रखोगे तो y 2 आ जाएगा x को 0 रखोगे तो y 1 x को 1 रखोगे तो by 2 और इसी फरकार सी लाइन हमारी चल जाएगी वै तो अब देख़े हैं, minus infinitis ता आए प्लस इंफिनिटी को निकल गए वाई, तो ये भी क्या है, ये भी एक continence function है, तो continence का meaning हम समझ भारे हैं दोस्तों, अब देखो, एक और देखो यार, जैसे greatest integer function आगे हमारे पास, greatest integer function, तो देखो, 11 वी class में relation function अगर आपने पढ़ा है, तो बहुत अच्छी बात है वाई, वा क्या इस तरह के function को हम continuous बोल सकते हैं, तो आप बोलेगे नहीं सर, function जो है, कुछ जगहों पर continuous है, और कुछ जगहों पर discontinuous भी है, सर कैसे, आप इसकी graph को जड़ा ध्यान से देखो, आप देख सकते हैं, 0 से लेकर इस 1 तक, function इस बीच में तो क्या है, continuous आया, आपने यहां से graph बनाना शुरू किया, वहां तक पहुंचे, यहां तक पहुंचे, लेकिन 1 पे पहुंचके आपको pen उठा के यहां पहुंचना पड़ा, फिर 2 पे पहुंचके आपको pen उठा के उपर आना पड़ा, फिर 3 पर पहुंचके आपको pen उठा के उपर आना पड़ा, तो देख सकत है, यह जो function है, 0 और 1 के बीच में continuous, बट जैसी x equal to 1 आया, तो यह हो गया discontinuous, जब 2 आया, तो 2 पर, 2, 1 और 2 के बीच में continuous आलेगे, 2 आते ही है, क्या हो गया, discontinuous हो गया, तो यानि कि दोस्तों होता गया है, जब हम different functions की बात करते हैं, तो होता गया है, हमें x की एक value given होगी, और उस value पर हमें function की continuity को check करना होगा, कि उस point पर वो function continuous है या नहीं है, दोस्तों, यहाँ पर अगर मैं आपसे बोलू कि क्या यह function 0 पे continuous है, तो आप बोल सकते हैं, कि भाईया, 0 पे तो continuous से कोई break ही नहीं है, अगर मैं बोलू क्या 1 पे यह continuous है, तो आप बोलेंगे 1 पे, बीप यह break नहीं है, तो यहाँ पर बटा ऐसी cynics की भी बात करें, यह भी हमेशा continuous दिखाए दे रहा है, ऐसी यह भी हमेशा continuous दिखाए दे रहा है, बड़ तो दोस्तों continuity का meaning मेरे खाल से आप लोग समझ चुके होंगे कि किस function को continuous बोला जाता है, हम ऐसे function को continuous बोलते हैं, जब function हमें कोई break हमें नहीं देखने को मिलता, हमें function का graph बनाते हैं, पैन उठाने की आवशक्ता नहीं बढ़ती भाई, ठीक है, तो देखो होगा हमें एक function given होगा, y equal to something हमें given होगा, कोई function हो सकता है, ठीक है, साथ-साथ हमें x की एक value भी दिरखी होगी, ठीक है, और हमसे क्या बोलतेगा, check the continuity of this function add x equal to k, function की continuity check करो, कहाँ पर k पर check करो, ठीक है, तो दोस्तों याद रखेगा, continuity check करने के लिए आप लोगों को तीन चीज़ें मालूम होने चीए भई, तीन चीज़ें क्या क्या हैं, एक है भाई, left hand limit, left hand limit, दूसरा क्या, right hand limit, तीसरी क्या चीज़ भई, functional value, तीसरी चीज़ क्या, functional value, left hand limit, right hand limit और functional value, तीनों की तीनों हमारी equal आनी चीए भाई, left hand limit, अगर right hand limit के equal है, तो हम बोलते हैं कि limit exist करती है, और हम बोला करते हैं कि वही हमारी क्या है, limiting value है, limiting value, अभी इस चीज़ को बहुत ही बढ़िया से explain करूँगा, भाई, अगर 11B में पढ़ रखा तो आपको इस समझ़ आ रहा हो अगर नहीं पढ़ रहा है, तो कोई दिख्टर वाली बात भी है, मैं भी यह चीज़ एक्स्पेंट करने वाला हूँ, या कोई tension वाली बात नहीं है, साथ साथ, functional value यान की fk, यान की जिस point पे तुम continuity check कर रहा हो, उस k को यहां पर put कर दो भाई, तो दोस्तों वो क्या हमारी functional value, तो याद रखिए, limiting value should be equal to functional value, functional value, और ये दो चीज़े अगर हमारी equal आ जाती है, ये तीन चीज़े हमारी अगर equal आ जाती है, तो हम बोल दिया करते हैं, कि हाँ जी, हमारा function जो है, वो continuous है, कहां पर, at x equal to, at x equal to k, एक कोशन के माध्यम से, दोस्तों, मैं आपको इस बात क समझाना चाहूंगा, एक कोशन के माध्यम से, दोस्तों, मैं आपको यही बात समझाना चाहूंगा, और एक की बाद फिर एक दूसरा example, और दोगा, वाई, पूरा देखते रहना बच्चों, बीच में छोड़ मात देना, दिक्कत आजाएगी वरना यार, ठीक है, चेक दे कॉन्टिनिटी, कहां पर एड एकस इक्स इक्वल टू थ्री पर, तो इस फंक्शन की कॉन्टिनिटी चेक कर लो, तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको इसका ग्राफ बना कर दिखाता हूं, यह जो यह में दे रखा है, एकस प्लस फोर, पहले तो आपको एकस की जगा 0 रख दोगे तो य की वैलू 4 आजएगी, अगर आप इसमे एकस की वैलू 1 रख दोगे, तो य की वैलू 7 आजएगी, 1 पर यह 7 आजएगा, तो आप देख सकते हैं, यह ना कुछ इस टाइट से चले जाएगा, स्ट्रेट लाइन बन रही की नहीं बन रही बन स्ट्रेट लाइन, और आप देख सकते हैं, इस फंक्शन के ग्राफ में कोई भी ब्रेक नहीं है, तो इसलिए मेरे दोस्तों, यह जो फंक्शन है, यह कॉंटिनस है, कहां पर हर पॉइंट पर तुम 3 की क्या बात करते हैं, 4 पे, 5 पे, 6 पे, हर जगे क्या है, कॉंटिनस है, बट हर बार देखो, यहां तो मैंने सिंपल सा क्वेशन दिया है, हर बार हम हर फंक्शन का ग्राफ थोड़ी बनाएंगे, तो उसके लिए क्या करते हैं, उसके लिए दोस्तों हम लोगों को चैक्टर में होती है, LHL, RL और functional value, सर उसको स्टार्ट करके देखते हैं, मैं इस तो दोस्तों जिरा समझेगा बात को, होता कि है ना भाई देखो, मैंने क्या बूला आपको कि continuity checker नहीं है, तो तीन चीजी checker नहीं है, LHL, RL और functional value, तो लो भाई, LHL निकालेंगे, RL निकालेंगे, और उसका meaning क्या होता है, मैं आपको वो भी समझाता हूँ जिरा समझे ध्यान पूरवक, ध्यान पूरवक समझना है मेरे दोस्तों, ध्यान पूरवक सामने रहना चाहिए, देखेगा, X, Fx, और यहाँ पर हम लग देते हैं, यहाँ पर हम लग देते हैं कितना, 3, हम 3 पे check कर रहें ना continuity, बताओ, X की चिके अगर 3 रखते हैं, X की चिके अगर यह इतनी हो जाएगी, आप बोलेगे 7, इस 7 को बोला जाता है क्या, this is called functional value, functional value, बात समझ मेरे दोस्तों, यह अमारे ले क्या है, यह functional value है, अब मैं आप से बोलता हूँ, अब मैं आप से बोलता हूँ, तिरे limit की बात, अब यहाँ से start to revise, याने समझेगा, मैं आप से कहता हूँ भाई, कि 3 के close कोई number सोचो, जो 3 से छोटा हो, 3 के close number, और वो 3 से छोटा होना चाहिए, ठीक है, तो 3 के close कौन हो सकता है, 2.9, इस बात को मानते हूँ को नहीं मानते हो दोस्तों, 2.9 एक ऐसा number है, जो 3 के close है, और 3 से छोटा है, ठीक है, और क्या number हो सकता है, 2.99, और क्या number हो हो सकता है 2.3 बार 9 ऐसी और क्या point हो सकता है 2.4 बार 9 पांच बार 9 तो अब देख सकते हैं यह जो X है यह लगातार approach कर रहा है किसके cross यह 2.9 2.99 2.3 बार 9 यह लगातार 3 के पास जा रहा है भई तो इसको लिखने का तरीका क्या होता है हम लिखते है X tends to 3 और इसके उपर क्या लगा देते हैं माइनस यह माइनस यह बताता है कि X की जो value है वो 3 से कम है यह arrow क्या बता रहा है arrow बताता है कि X लगातार 3 के पास जा रहा है पास तीन के बराबर कभी नहीं हो पा रहा है लेकिन देख सकते हैं 2.9 2.99 2.3 बार 9 2.4 बार 9 2.5 बार 9 2.1000 बार 9 3 के बहुत close है बढ़ तीन नहीं है भाई X लगातार बढ़ता जाएगा लगातार बढ़ता जाएगा 3 के पास जाता रहेगा तो बताइए X अगर 2.9 होगा X अगर 2.9 होगा तो 2.9 प्लस 4 आंसर विल भी 6.9 6.99 6.3 बार 9 अब बच्चों मेरे को एक बात बताओ यह जो 6.9 ह 6.99 यह बढ़ रहा है इंक्रीज हो रहा है क्या मैं कह सकता हूं कि इसके इंक्रीज होने की वज़े से हमारा FX जो है वो 7K close आ रहा है 7K close आ रहा है इसके उपर प्लस मैनस कुछ नहीं लगाते वही क्योंकि कहीं बार कुशिन में क्या होता कि FX जो होता हो साथ से बढ़ा हो ज है तो इसलिए FX के उपर यहां पर कोई प्लस मैनस नहीं लगाना है हमने X में जो X जो 3 के उपर आपने मैनस लगाना है ठीक है तो देखो हमारा X जब भी 3K close आएगा तब तब हमारा जो FX हो 7K close आएगा हमारा FX लगाता हो 7K close आए 7K equal नहीं है 7K close है तो यह जो 7K close यह जो value ह है मेरे दोस्तों इस value को हम बोला करते हैं left hand limit इससे हम लोग बोला करते हैं क्या left hand limit अब यहां तो मैंने वहिया यह table बना कर आप लोगों को निकल वाई value लेगन हर बार question में वेटा आपको table नहीं बनानी होती आप लोग क्या करते हो आप लोग लिखते हो limit LIM नीचे क्या ल उसके बाद क्या करना होता है उसके बाद क्या करना होता है भई एक्स ट्रेंट स्टो थ्री माइनस अब देखो fx की value कितनी है बच्छों हमारे पास fx की value क्या थिया एक्स प्लस 4 हमारे पास इसकी value है x प्लस 4 अब आप लोगों ने क्या करना है भई अब आप लोगों ने क क्या है इसका मीनिंग है कि X जब भी तीन के close रहेगा तीन से छोटा रहेगा तीन के close रहेगा बहुत पास तो हमारा जो FX है वो भी किसके close हो सकता है वो 7 के close हो सकता है मेरे दोस्तों exactly 7 के एक उसके को idea नहीं है यहां चैरी स्वाक करते हैं यहीं से दोस्तों हम लोगों क्या करते हैं हम लोग dzięki करते हैं वाई हमने क्या करना है हमने क्या करना है? क्योंकि देखो, 3 पे contently चेकर नहीं है, 3 पे continue चेकर करनी है है ना? तो हम क्या करेंगे? अब 3 के close कोई नमबर सोचेंगी जो 3 से बड़ा हो 3 से बड़ा नमबर, 3 के close नमबर तो आप यहाँ पर क्या कह सकते हैं? कि 3 से बड़ा नमबर हो प्लस का साइन लगाया, इसका मलब X बड़ा है, 3 से, close है, तो बताओ, हमारे FX में भी चेंज आएगा, 3.1 पो जब यहां पूट करेंगे, देवन जाएगा, 7.1, 7.01, 7.001, यानि कि जैसे जैसे यह नमबर 3 के पास आ रहा है, वैसे वैसे यह नमबर भी 7 के पास आ रहा है, तो हम क्या लिखते हैं, FX tends to 7, उपर plus minus कुछ नहीं लगाना भाई, आप लोगों ने, ठीक है, यह जो value आ रही है भाई, इसको मूला करते हैं, right hand limit, और हर बार क्योंकि टेवल नहीं बनाते हैं, इसलिए आपको ऐसे नहीं करना होगा, आप लोग कैसे करेंगे फिर, आप लो x tends to 3 plus, आप देखो, FX की जो value है, this is x plus 4, x plus 4, x plus 4, और यहां पर आप x की 3 लखो भाई, 3 जमा चार, भाई, बहुत से student ऐसे हैं यार तो वीडियो देखते हैं लेकि उस पर comment नहीं करते हैं, ठीक है, फिर बात में Instagram, WhatsApp पर message करके करते हैं, हाँ सरम आपकी वीडियो डेली देख रहे हैं, ठीक है, तो देखो यार, आरेचल की value हमारे पस कितनी आ गई है, 7, LHL भी आ रहा है, 7, आरेचल भी आ रहा है, 7, मेरे दोस्तों कोशिन में functional value, functional value का मुला, f3 भी कितना था, या x plus 4 था न, तो 3 plus 4, यह भी कितना आ रहा है, 7, हमारा LHL, आरेचल और functional value f3, तीनों ह ही एक दूसरे के equal आ रहे हैं भाई, तो इस situation में हम क्या बोलेंगे, so f is continuous, कहां पर, at x equal to 3 पर, मैं मान के चल रहा हूँ, आपको यह बात समझ में आ गई होगी, इसके जैसे देखो, मैं आपको equation और करवाता हूँ भाई, इसके जैसे equation और करवाते हैं, फिर आपको यह concept एक x plus 1, whenever x is greater than or equal to 2, if x is less than 2, the answer will be x, यह question है भाई, या फिर answer will be, क्या ले ले इसको यार, चलो x ले ले लते हैं इसको, ठीक है, आप देखें क्या है ना, कहते है चेक, check the continuity, कहां पर, add x equal to 2 पर, x equal to 2 पर, दोस्तों हम लोगों को इसकी continuity check करनी है, continuity check करनी कहां पर, add x equal to 2 पर, तो देखें, अब यहां पर condition वाला question आ गया है, condition क्या है, कि जब x की value 2 होगी, जब x 2 होगा या 2 से बड़ा होगा, तो हमारा जो fx होगा, वो x plus 1 के equal होगा, ठीक है, जब भी x 2 से छोटा होगा तो हमारा जो fx होगा, वो x के equal होगा, जैसे example की तोर पर समझीए, मैं आपसर बलू, what is the value of f2, तो सोचो, x यहां पर 2 है, और जब x 2 है, तो उस situation में x plus 1 यूस करना है, तो मैं answer क्या बताऊंगा, 2 plus 1, 3, बात समाझ मैं लिए दोस्तों, मैं गर बोलो f3, देखो, यहां 3 लि यूस करना है, तो लो भाई मैं, 3 plus 1 यूस करना है, यहां 4 लिख दूँगा, मैं लिख दूँगा, f10, f10, तो guys, 10 जो है, again it is greater than 2, so यहां पर फिर से x plus 1 यूस करना है, तो 10 plus 1 answer will be 11, लेकिन दोस्तों, अगर मांग लीजे, मैं आपसे बोलता हूँ कि find the value of f1, अब यह जो 1 है यह जो 1 है, यह 1 जो है वो 2 से बड़ा तो नहीं है न, यह 1 जो है वो 2 से छोटा है, जब भी x 2 से छोटा होगा, तो fx equal to x, fx equal to x, fx equal to x याना कि f1 equal to 1, यह हमारा answer आ जाएगा यहां पर, ऐसी है अगर मालनों यह चीज़ ए x minus 1 होती, तो 1 minus 1 answer will be what, answer तो हमारा 0 हो जाएगा मैं बलो, f0, f0, f0 आ गया भाई, तो आप 0 में क्या करें भाई, 0 जो है, फिर से 2 से छोटा है, तो बलो भाई, 2 से छोटा है, तो मैं 0 minus 1 यूज़ करूँगा, तो answer कितना आ जाएगा हमारा, minus 1 आ जाएगा, तो देखो इस तरीके से पिटा आप लोगों को इन conditions का इस्तमाल करना होता है, ऐसे आप लोगों को इन condition का इस्तमाल करना होता है, ठीक है, तो अब देखो, हमें तो continuity check करनी है, यार यह जो चीज़ जो है, वो तो आसानी यह सब आप लोगों इन 11 पे पढ़ ली थी, अब जो है, हम लोगों को क्या करना है, हमें continuity check करनी है, कहाँ पर, add x equal to 2 तो दोस्तों, simple सा तरीका है भई, आप लोगों को कोई table लोगा है, कुछ नहीं बनानी है, ठीक है, सीधा लिखेंगे क्या, LHL, limit x tends to 2 minus fx, limit x tends to 2, अब देखो, समझेगा, दोस्तों, क्या लिखा हुआ है, x tends to 2 minus, इसका meaning क्या है, इसका meaning होता है, कि जो x है, वो दो के close है, लेप साइट से, यानि कि यहाँ पर अगर मैं बोलो कि x की value क्या हो सकती है, तो आप बोलो कि x की value 1.9 हो सकती है, 1.99 हो सकती है, 1.3 बार 9 हो सकती है, 2 नहीं होगी, 2 से बड़ी नहीं होगी, यानि कि x की value होगी, वो 2 से छोटी ही होगी, तो दोस्तों, जब भी x की value 2 से तो answer कितना आ जाएगा? answer आ जाएगा 8 यह है हमारी left hand limit, इसका meaning क्या है? meaning है बाई, कि जब जब x 2 के close रहेगा left side से तब तब हमारा जो fx है, वो 1 के close रहेगा, पता नहीं कौन से side से बेट हाँ, रहेगा 1 के close ओके? चलिए आरे चल, आरे चल आरे चल निकालेंगे, limit x tends to 2 plus fx, अब देखो limit x tends to 2 है ना? बताओ, यहाँ पर भाई, क्या बोलोगे? इसमें क्या बोलोगे यार? x जो है वो 2 से ज़्यादा है 2 के close है, 2 से ज़्यादा है, 2 के close यानि की x पकी बादा 2.1 है 2.01 है, 2.001 है यह चीज अपने मन में सोचना बाई, यहाँ लिखने की ज़रो ते नहीं है इसको, ठीक है? तो देखो, x जब x 2.1 है यानि की greater than 2 है, जब भी x greater than 2 हो, तो क्या यूज करना है? fx equal to x plus 1 और हमारा जो answer भाई हो 2 plus 1, यह बन जाएगा 3 यहाँ आप देख सकते हैं, lhl is not equal to rhl यह equal to f2 है, समझ क्या लिख देंगे? so f is discontinuous काहाँ पर? add x equal to 2 बात समझ मैरी दोस्तो, इसी चीज़को ना, इसी चीज़को आम graph से भी समझ सकते हैं, अगर मैं बोलू इसका graph बनाओ, इसका graph बनाने के लिए आपको बोल दिया रहे है तो graph भी इसका बनाओ जा सकते हैं, कैसे बनेगा graph? जब समझेगा ओके, देखो, जब x दो होगा, दो जमाँ एक अगर दो होगा तो y तीन होगा अगर दो होगा तो y तीन होगा एक को तीन लगें, तीन जमाँ एक चार, आप देख सकते हैं, यह लाइन आपके इस तरह से आजाएगी अगर यह मन जाएगा आपके लिए y एक्वल टो x प्लस 1 बड़ यह कब के लिए है, if x is greater than equal to 2, ठीक है, अचा देखो, अगर मैं इसकी बात करो, x अगर 2 से छोटा हो, x अगर 2 से छोटा हो, तो देखो, दो से छोटा नम लेना, लेकिन अगर मालब मैं 2 ले लेता तो, 2-1, 2-1, x अगर 2 ले लेता तो, तो y की जगह बनाता न, x अग x की जगह यहाँ पर 2 रख दिया, तो y की value कितनी आई, जब मैं x की जगह 2 रखा तो y की value, y की value 1 आगई, बड़ किसने क्या बोला था, यह तो तब use करो, जब x 2 से छोटा हो, ठीक है, इसलिए भाई, मैं इस point को include नहीं कर रहा हूँ, मैंने आप एक गोला लगा दिया, उस 2 से छोटा नमबर लो, 2 से छोटा, एक ले लो, 1-1, 0, x अगर 1, y 0, x को 0 रुक हो भाई, 0-1, लो भाई, यहाँ जाएगा, तो आप देख सकते हैं, यह इस type का बन जाएगा, और आप यहाँ बर clearly देख सकते हैं, function का जो graph बना, यह function की जो line है, वो इस 2 को कभी touch ही नहीं करे तो दोस्तों, यहाँ आप दे सकते हैं, एक बहुत बड़ा डड़ा बड़ा है, यहाँ बहुत बड़ी खाई आपको देखेने को मिल रही है, यहाँ तक आए, छलांग राए, फिर हो आप पर गए, यानि कि इस point पर हमारा यह function क्या हो गया है, यह function इस point पर discontinuous हो चुका है, बास समझ वारी हैं, क्यों नहीं है, क्योगि हमारा जो LHL है, हमारा जो RHL है और हमारी पंक्शनल वैल्यूति है, वो एक डूसर के equal ही नहीं है, लिए मैरे को एक बात बताओ, क्या इस two के बाद function हमेशा कॉंटिनेंस होगा कि नहीं होगा, क्या इस two के बाद function अमेशन continuous होगा कि नहीं होगा आप बोलेंगे yes साब साब पता चल रहा है continuous है क्या इस two से पहले क्या इस two से पहले हमारा function continuous है या नहीं है तो आप बोलेंगे yes clearly continuous है ठीक है बट इसी चीज़ को बिटा अगर लिखके दिखाना चाहूं तो कैसे लिखके दिखा होगे वही चीज़ बिटा मैं आपको बता देता हूं तो लिखका आपको इसको मैं next पीच्वी बना देता हूं add x equal to 3 3 पर आप लोगों को continuity check करने के लिए बोल दिया जाता है ठीक है तो आप क्या करेंगे आप इस question में क्या करेंगे भाई x equal to 3 पर continuity check करने है तो सबसे पहले निकालोगे left limit लिखोगे limit x tends to 3 minus f x सब्सक्री बात है फिर लिखोगे limit x tends to 3 minus फिर अब आपको यहां पर choose करना होगा कि f x की जिए पर आप x plus 1 यूस करोगे या x minus 1 यूस करोगे तो दोस्तों इसका meaning होता क्या है इसका मतलब क्या होता है इसका मलब होता है कि जो x है वो 3 के 3 के पास है minus left side से यानि 2.9 2.99 2.999 2.999 समझे मारी बात अब 2.9 जो होता है बता 2.9 2 से बड़ा है या 2.9 2 से छोटा है तो आपका जवाब होगा obviously sir क्या पूछ रहे हम से यार 2.9 जो 2 से बड़ा ही तो है तो आपको sir यहां पर क्या use करना चाहिए x plus 1 और इसलिए जो हमारा answer होगा 3 plus 1 answer हमारा आजाएगा 4 3 plus 1 4 ऐसी दोस्तों ऐसे ही यहां पर x tends to 3 plus x tends to 3 plus fx limit x tends to 3 plus अब यहां पर आप फिर से सोचना है कि fx की जिए क्या use करें x plus 1 use करें या x minus 1 use करें तो देखिए यहां पर बटा x जो है वो 3 के close है और 3 से बड़ा है plus का sign क्या होता है बड़ा 3.1 3.01 3.001 and so on तो दोस्तों 3.1 जो होता है बताओ 3.1 2 से बड़ा होता है या 2 से छोटा होता है तो again हम फिर से क्या use करेंगे x plus 1 हम फिर से यहां पर x plus 1 ही use करेंगे और again हमारा answer यहां पर भी 4 आ जाएगा और दोस्तों लास्ट एक functional value भी आप लो x plus 1 use करना होगा तो इसलिए दोस्तों 3 plus 1 लिखेंगे भाई तो हमारा answer चार आ जाएगा और आप क्लियर लिए दे सकते है लहल रहल और functional value जो हमारी वो तीन हो ही एक दुसरे की equal है तो क्या बोल देंगे तो f is continuous कहां पर add x equal to 3 पर हमारा जो function है भाई वो 3 पर continuous है जैसे दोस् अगर हम 1 पर चाहें 1 पर चेक करना चाहें 1 पर तो क्या 1 पर चेक किया जा सकता है तो आप बिल्कूर कर सकते है भाई limit x tends to 1 minus fx limit x tends to 1 minus अब fx की जिए क्या लेखोगे भाई x plus 1 लिखोगे यह x minus 1 लिखोगे तो depend करता कि यहाँ पर x का meaning क्या है तो आप देख सकते हैं x का जो मतलब है यहाँ पर हुआ है 1 से छोटा 0.9 0.99 तो 0.9 जो होता है भाई 0.9 दो से बड़ा तो है नहीं 2 से छोटा है जिसमें क्या लिखेंगे x minus 1 x minus 1 और हमारा आंसर लोगे वाई तो x tends to 1 रहेगा यहाँ पर प्लस रहेगा तो दोस्तों यह जो 1 है 1 x जो है वो 1 से बड़ा है यानि 1.1 है 1.01 है and so on तो 1.1 जो है भाई 1.1 1.1 1.1 दो से बड़ा नहीं है दो से छोटा ही है वो भी फिर से यहाँ पर आपको x minus 1 ही यूसकरना पड़ेगा x minus 1 और दोस्तों यहाँ पर भी हमारा answer क्या रहेगा? 0 और functional value नहीं तो 0 आ नहीं है तो यहाँ पर भी आप दे सकते हैं कि LHL, Archle और functional value तीन ही क्या रही है? f is continuous add x equal to 1 मैं मान के चल रहा हूं भाई आपको यह बात समझ में आई होगी अब जैसे हमने यह question किया आपकी book में आपको ऐसे कहीं सारे questions देखने को मिलेंगे? आपकी book में आपको कहीं सारे question कैसे देखने को मिलेंगे? जैसे यहाँ दे दिया, 3x plus 1, if x is greater than or equal to 1, if x is less than 1, 4x minus 1, यह question में आपको देखने को मिल जाएंगे. और आप से क्या मुल देगा? discuss the continuity, discuss the continuity या फिर find all points of, find all points of discontinuity. या विरी यह आप से पूछ ले दाए गा भाई, तो देखो, करना गया है आप लोगोंने, करना गया है, देखो ऐसे जब हमसे continuity पूछी के कि, अब जब वैल्यू नहीं बताए कि हमको इसमें, वैल्यू नहीं बताए कि हमने कहा पर continuity चेक करने हैं, जैसे मैंने आपको सबसे पता दिया था, कि check the continuity at x equal to 3, जब कोशिन में point दे रखा है तब तो दिक्क्रत वाली बात भी है ना, बट बहुत से question कहा है, इसमें point भी नहीं दे रखा होता है, x की value ही नहीं दे रखा होती है, कि हमने continuity check करना ही कहाँ पर है, तो इस तरह के questions में क्या करेंगे भाई, तो दे find the critical point critical point को identify करो critical point अब तुम बोलो कि critical point क्या होता है भाई critical point का मलब क्या है turning point अब फिर तुम मलब क्या चीज़ है turning point का मतलब क्या है turning point का मतलब है कि वो point x की वो value जहां पर हमारे function के graph में change आ रहा है जहां पर भी हमारे function की जो life है वो बदल जा रही है भाई वो हमारे लिए turning point है जैसे आप देख सकते हैं यह वाला question यहां पर fx equal to x plus 4 है आप देसकते हैं एक straight line यहां पर आप देख सकते हैं fx equal to x plus 1 जब x 2 से बड़ा हो और fx equal to x minus 1 जब x 2 से छोटा हो तो यहां जो turning point है वो 2 है 2 है क्यों 2 है आप इसका graph देख सकते हैं पहले function का graph एक दम बढ़िया straight चल रहा था जैसे ही 2 आया इसके जीवन में उतार चड़ाब शुरू हो गए भई देख सकते हैं आप लोग यहां 2 पर पहुंचते हैं हमको चड़ाग मार के वहां आना पड़ा भई तो हम क्या बूलेंगे इसका जो turning point है वो क्या है 2 है तो दोस्तो turning point आपको कहां से देखने को मिलेगा भई यह जो condition की basis पर अब turning point पर identify करेंगे देखो जब भी x 2 से छोटा था तो function का graph simple x-1 था लेकिन जैसी हम 2 पर पहुंचे तो हमारे function का graph अब इसके द्वारा decide होने लग गया ऐसी मेरे दोस्तों यह जो question हमें दे रखा है ऐसी दोस्तों यह जो question हमें दे रखा है इसका भी जो turning point देखो जब भी s एक से छोटा था तो function इसके जरीए बन जाता 4x-1 के जरीए ठीक है आप जैसी x के आगया एक से बड़ा आगया एक से बड़ा आगया ठीक है तो हमारे function का जो graph है वो इसके द्वारा decide होगा तो यानकी turning point कौन है भाई turning point हमारे लिए क्या है 1 है तो जब भी इस तरह के polynomial question आ आपको उसी condition पर ही उसी point पर ही आपको continuity check करनी होती है तो देखे इस question में भी क्या करोगे इस question में जो turning point है भाई वो क्या है 1 है और आपको 1 पर ही continuity check करनी है इसके लाब आपको कहीं और चेक करोगे भी तो function ने continuous ही आना है discountedness नहीं आएगा भाई ठीक है तो देखे लेप्ट हैंड limit निकालेंगे limit x tends to 1 minus fx limit x tends to 1 minus x x से कम x x से कम तो क्या आएगा भाई 4x minus 1 4x minus 1 और हमारा answer बन जाएगा 3 right आरे चल निकालोगे आरे चल limit x tends to 1 plus fx limit x tends to 1 plus x एक से जादा x एक से जादा क्या लिखतोंगे यार 3x plus 1 3x plus 1 यहाँ आप देखे सकते हैं 3 एकम 3 जमा एक यहाँ जागा 4 लो भाई यह भी discontinuous आ रहा है f1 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 की वैरे जब भी x एक के बराबर होगा तो 3x plus 1 यूज करना है तो हमको 3x plus 1 यूज करना है तो लो भाई यहाँ पर विचार आ रहा है तो आप देख सकते हैं lhl rhl equal नहीं आ रहे हैं सो हमारा function क्या हो जागा so f is discontinuous f क्या हो गया भाई यह function हमारे लिए discontinuous हो चुका है और हम क्या बोलेगे कि function जो है वो discontinuous है कहाँ पर add x equal to 1 x equal to 1 पर हमारा function क्या हो गया discontinuous हो चुका है तीक है अब देखो आपको ना किसी 1 के अलावा 1 के लावा 2 3 4 5 उनसा पर चेक नहीं जरूत नहीं है क्यों नहीं है सो ज़िए 2 पर चेक करोगे 2 पर तो 2 पर चेक करोगे लहाँ लहाँ यही यही यूज होगा तो आरचल में भी यही यूज होगा functional value पे यही यूज होगा उपर वाले function तो answer ने तो same ही आना है अगर मानलो तुम एक से छोड़े नमर पर यानकी zero पर चेक करते हो लो जीरो पर चेक करोगे तो लहल में भी यही यूज होना है आरचल में भी यही यूज होना है और functional value पे यही यूज होना है तो तो दोस्तों इस बात को ध्यान रिखेगा अब जैसे जैसे हमने यह कोशिन गया यह आसान असन कोशिन कर लिया है अब कोशिन को थोड़ा सो और इसका लेवल फड़ा उस्तर इसका बढ़िया करते है यार देखें कोशिन देखो अब हमारे पास मालो मॉडलिस आगया क्या बोल देता है मॉडलिस के अंदर x-1 के अपॉन में x-1 if x is less than 1 when x is greater than 1 this is x-1 के अपॉन में मॉडलिस के अंदर x-1 and when x is equal to 1 when x is equal to 1 it is 0 क्या बोलता है चेक दे कॉंटिनिटी ठीक है पॉइंट नहीं दिया कोई सभी माल लो बोल दिसकस दे कॉंटिनिटी लोग है डिसकस दे कॉंटिनिटी तो कहां चेक करोगे बाई तो मैंने क्रिटिकल पॉइंट पे चेक करना है जब भी x-1 से छोटा होगा तो फंक्शन उसके द्वारा बनेगा ग्राफ जब x-1 से बड़ा होगा तो फंक्शन इसके द्वारा बनेगा और जब 1 के बराबर होगा तो आंसर 0 हो रहेगा समझभार है बात को यहां पर जाए दोस्तों यहां पर जाए यहां पर फंक्शन दे रखा है और अब हमें इसके चेक करनी है तो लो भाई शुरुबात कर लेते हैं हम चेक करेंगे सीधा क्रिटिकल पॉइंट पर कहां पर एट एक से कुल टू 1 पर तो लो यार लिमिट निगा लो लिमिट एक से तो 1 एफ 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 तो यह उपर वाला यह होगा मॉडुलिस एकस माइनस वन के अपॉन में एकस माइनस वन अब देखो यहां पर आ जाएगा पंदा यहां पर हो रही है बड़ गड़ गड़ क्या है भई गड़ यह है कि अगर अभी मैंने एकस की जगह है वन रख दिया तो उपर बन जाएग इंडिटर्मिनेट फॉर्म हम लोग फंक्शन में जीरो वाई जीरो की फॉर्म इस तरह से कभी नहीं आने देंगे यह गड़ बड़ है इसको आने से रोगना है तो इस तरह के कोशन है अगर हमारे पस कभी आ जाए ना तो आप भाई लिमिट को चेंज कर देना लिमिट को अब लिमिट चेंज करने का क्या स्कीन है जार समझेगा देखो बहुती सिंपल सा नियम है मालो आप एक से कोल टू के पर कॉंटेंगरी चेक कर रहे हो तो जो हमारी लेंट होगी यार उसको आप कैसे लिखते हो लिमिट एक्स ट्रेंट स्टू के लिखते हो यहां पे मैनस अब देखो मान लगार तुम मैंने चेंज करना चाते हो तो यह करोंगे तुम लोगों ने करना गया है, मूंठ कर देना x equal to k minus h यहाँ पर k लिखा हुआ है पर minus लिखा हुआ है साथ में h लग देना भाई साथ में ठीक है ऐसी यहाँ पर यह इधर यहाँ पर इधर put कर लेना भाई क्या x equal to k plus h k plus h जो आपकी new limit होगी तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग ने put करना है x equal to k plus h आप देखो जो आपकी new limit होगी new limit वो अब x tends to k मत लिखना भाई वो यह ने लिखना आप सीधा क्या लिखना h tends to 0 h tends to 0 उसका कारण भी आप समझ सकते हैं देखो अगर यहाँ पर x tends to x tends to k था और x की जगे आपने क्या put कर दिया है k minus h तो यह k से k कर जाएगा यह आपका h tends to क्या आना है 0 आना है ऐसी वहाँ पर भी अगर आप x की जगे अगर आप यहाँ पर k plus h रख देखो k से k कर जाएगा h tends to 0 यह आएगा वो तो यह चीज़ 11 पर पढ़ रखे भाई 11 पर हम लोग ने इस पर बढ़िया चर्चा करी थी फिलाल इसी चीज़ को याद रखेगा भाई यही नियम limit change कर रहेंगे लिए बस यही नियम भारवी class में apply होगा अब देखिएगा यहाँ पर मैंने आपको क्या बोला जो lab time limit होगी यहाँ पुट करना k minus h यहाँ पर k का काम कर रहा है 1 लिखावा हो 1 minus तो मैं क्या करूँगा put करूँगा x equal to 1 minus h तो इससे देखो क्या होगा limit लिखेंगे limit लिखेंगे अब पुरानी limit नहीं लिखनी नई limit क्या लिखनी है h tends to 0 h tends to 0 लिख देंगे अच्छा उपर x था उस x की जगए पर 1 minus h minus में 1 अब पॉन में x की जगए 1 minus h minus में 1 ओके और अब आप देख सकते हैं limit है h tends to 0 है 1 से 1 कट जाएगा minus में h 1 से 1 कट जाएगा minus में h आप देख सकते हैं तो plus catch बन जाएगा नीचे minus catch लेगा यह cancel हो कि आपका answer आगया minus में 1 यह आप लोग की निकल रही है भाई left hand limit और जैसे left hand limit निकाली है न ऐसी अब आर्चल भी निकालनी है right hand limit भी निकालनी है limit x tends to 1 plus f x limit x tends to 1 plus x 1 से जादा x 1 से जादा क्या बन जाएगा है x minus x minus 1 अब जो right hand limit होती है वाई क्या बताये थे put करना x equal to k plus h k plus h तो लोग भाई लो put करेंगे x equal to 1 plus h 1 plus h limit h tends to 0 और देखो नई limit h tends to 0 लिकने है भी निकालनी limit पत लिकने ना भाई x के जगे 1 plus h minus का 1 upon में 1 plus h minus का 1 यहाँबर आप देखोते हैं 1 से 1 कैंसल 1 से 1 कैंसल और नीचे तो मॉडिलर्स भी है यार ठीक है तो limit h tends to 0 हमारे बन जाएगा h upon में h और इसने plus h बनके cancel हो क्या हमारा आंसर क्या आना है 1 ही आना है अब आप देश कते हैं LHL कुछ और आ रहा है भार अचल कुछ और आ रहा है और functional value तो कुछ नो कुछ और ही दे रहे दिया तीन हो ही एक दूसरी एक बल नहीं है तो मैं क्या बलना है जो function है वो discontinuous है या फिर continuous नहीं है तहाँ पर add x equal to 1 मैं मान के चल रहा हूँ मेरे बच्चे हो आपको यह बात समझ में आई होगी यह जो चीज बड़े मैं आप बताई है ना यह बहुत इंपोर्डेंट इसका ही सबसे जादा अब यहाँ पर इस्तमाल होगा आपने सभी फैंड्स विगर तक शेर कर देना है पहली बार भाई बोल रहा हूँ अब और बलके बोलना स्चुरू कर रहा हूँ यार अब से तुम लोग बरना शेर करते हैं नहीं हो भाई वीडियो बगार यार बस खुद तो देख लेते हो और दूसरों को देखने नहीं देते हो तो जिसके पास अभी तक यह content नहीं पहुचा है तो तुम मेरी मदद करतो भाई इस content को जरूरतमन तक पहुचाने में आज यूट्यूब तो मदद करता नहीं है बाई यार मैं डाय तीन दिर गंदे की videos डालता हूं मेहनत करता हूं और content की reach इतनी आती ही नहीं है तो इसमें आप लोगों से मुझे थोड़ा सा सही योग चाहिए ठीक है एक question और देखेंगे देखें क्या बोलता है modulus x के upon में x ठीक है और यहाँ 0 और बोलता है कि if x is not equal to 0 if x is equal to 0 और बोलता है check the continuity check continuity कहां पर add x equal to 0 पर continuity check कर रही है add x equal to 0 पर तो दोस्तों नहीं भी बोलता तो भी मैं 0 पर ही check करता है यार ठीक है 0 पर check करेंगे तो तरीका simple है यार left hand limit लिखेंगे limit x tends to 0 minus fx limit x tends to 0 minus अब देखो वाई यहाँ पर बात पूलिये ने इसने कि जब भी x 0 के equal नहीं होगा जब भी x 0 के equal नहीं होगा तो इसका मतलब क्या होता है याद रखेगा x 0 से जादा भी हो या x 0 से कम हो दोनों ही situation में जो है हमारे function की value होगी वो modulus x के upon में x रेगी त्यान की चाए x 0 से कम हो या जाता हो लिकिना तो यही है और आपको मालूम है x की जगह में अभी 0 ने बुट कर सकता अभी ने बुट कर सकता जीरो वाई 0 इन डिटर्मिनेट फॉर्म बन जाएगी तो क्या करें भाई करना अगया limit change करो limit change करते थे तो मैंने क्या बोला था h tends to 0 लिखेंगे भाई या इसके उपर plus minus कुछ मत लगाना है ठीक है हाँ जो left hand limit की उसमें 0 minus h put कर दिया जाता है 0 minus h upon me 0 minus h 0 minus h क्यों रख रहे हो सर अरे भाई अभी थोड़े पहले बताया था कि यहां k है उपर minus है तो k minus h रखना k plus तो k plus h रखना भाई जो कोशिन हमारे पास अभी है इसमें क्या है यहां 0 minus लिखाओ तो मैं क्या put करूँगा x की जगे पर 0 minus में h 0 minus में h ठीक है और उसके बाद next step में यह जो चीज़ है यह plus की h बन जाएगी अप उन में भी minus h रहेगा cancel होगे minus का 1 आ जाएगा या ठीक है यह निकल गए लेचल ऐसी आरेचल की बात करेंगे limit x tends to 0 plus limit x tends to 0 plus और modulus x के अपॉन में रहेगा x limit change करने है बच्चों limit change करने है याद रखेगा h tends to 0 नए limit सीधा यह लिखा करते है ठीक है यहाँ 1 2 3 4 कुछ भी और नए limit h tends to 0 होगी x की जगा 0 plus h 0 plus h upon maybe 0 plus h और यहाँ पर यह h उपर रहेगा नीचे भी h रहेगा cancel होगी यह भी बना गया और functional value तो क्या दिरके question है वो दिरके 0 functional value दिरके 0 ठीक है सो हम क्या बोल देंगे lhl और functional value तीनों ही equal नहीं है सो f जो हो गया वो क्या हो गया वो f हो गया this continuous at x equal to 0 जैसे भाई लोग हमने यह question कर लिया है अब आपको बता दो NCRT के पहले 20-25 questions भी है न तो लोग बड़े easily बना सकते हो और अब जो यह video है यह बहुत important आप लोगों के लिए इसमें मैंने कई सारे important questions discuss कर रखें यार ठीक है तो आप चाओ तो इस video को fast forward करके भी कर सकते हो जो question मैं करौँ यहाँ पर पहले इस question को लिख ले न खुद solve करना फिर मेरे answer से match करना कि आपका answer सही निकला है या नहीं निकला है तो ठीक है start करते है अच्छा एक बात और आप लोगों को update तो मिली चुकी होगी यार कि अब जो आपका जो board का paper है वो साल में दो बार होने वाला है एक आपका 9 दिसमबर में होगा और एक आपका last March में तो होगा यार ठीक है तो भाई लोग पढ़ाई यानि कि अब आपको शुरू से ही गंभीर होकर पढ़ाई शुरू हो जानी चाहिए यार दोस्तों आज की जब वीडियो है continuity and differentiability दोस्तों लोगों ने स्टार्ट किया थे last class में हमने यह बढ़ा था कि जब भी किसी point के पर हम लोगों को continuity check करनी होती है तो हम लोग left hand limit, right hand limit और functional value ये तीन चीज़े निकाला करते हैं जब ये तीन हो एक दूसर x tends to k minus fx, ऐसी limit x tends to k plus fx, ऐसी limit, यहां limit नहीं रहेगा, यहां तो simple fk रहेगा भई, fk, सभी बात हैं, ये तीन सीज़े आप निकाला करते हैं, बाकि मैं आपको ये भी बताया था कि कुछ question में limit चेंज करनी पड़ जाती है, limit जब चेंज करते हैं तो हमारी जो left hand limit होती है, यहां पर हम put करते हैं क्या, x equal to k minus h, यहां पर हम put करते हैं क्या, x equal to k plus h, और यहां पर भाई, यहां तो कुछ put करने के जो रतनी होती है, वहां जो रतनी होती है, यहां पर k minus h, वहां पर k plus h, ठीक है, तो यहां पर देखो जो new limit, जो यह x tends to k है न, फिर यह x tends to k नहीं रहे ठीक है आप देखिए मैंने कहीं सारे questions बिटा आज की class में करवाने हैं हम चलेंगे सबसे पहले question की तरफ एक आसान question से बिटा हम लोग शुरुवात करेंगे और फिटी रहे दिर हम अच्छे question important questions की तरफ चलेंगे जो आपके board exams में आए हुए हैं ठीक है उनके हम यहाँ पर ब divided by pi by 2 minus x ठीक है लेगिन जब भी हमारे x की value greater than pi by 2 होगी या equal to pi by 2 होगी तब हमारे function जोगा वो 1 के equal होगा और आप मुझे continuity check करनी है add x equal to pi by 2 तो चलो भाई शुरुवात कर लेते हैं इसकी add x equal to pi by 2 के हम बात कर रहे हैं हम लोग सबसे पहले निकालेंगे left hand limit limit x tends to pi by 2 minus fx limit x tends to pi by 2 minus x pi by 2 से कम x अगर pi by 2 से कम क्या बनेगा cos x के upon में cos x के upon में pi by 2 minus x सभी बात है इसमें भी बटा जब हम limit change करेंगे देखो अभी हम x की जगे pi by 2 नहीं put कर सकते हैं उसका reason क्या है cos pi by 2 0 बन जाएगा pi by 2 minus pi by 2 ये भी 0 बन जाएगा तो 0 by 0 की ये जो form होगी ये तो बटा not defined बन जाएगी न तो इसलिए बटा यहाँ पर हमने करना क्या हमें limit को change करना है और limit change करेंगे बटा तो नई limit हमारी आत upon में भी pi by 2 minus x की जगे pi by 2 minus h और इसको simplify करेंगे दोस्तों देख सकते क्या है का हमें हमारी पास limit h tends to 0 और cos 90 minus theta will be sin theta यह pi by 2 से pi by 2 कर जाएगा ये minus और ये minus हमारा plus का h जाएगा और ये हमारी पास आ रहा है sin h के upon में h और आब लोगों को बिटा मैं बता दो जब भी sin के angle में h हो और upon में भी h हो और h tends to 0 हो तो याद रखिए इसकी value क्या बन जाती है 1 ये जो चीज़े बटा sandwich theorem के जरिए इसकी जो derivation क्लास 11 में हुई थी बाकि ऐसा formula आप लोगों ने इसको याद रखा हुआ था और इसकी बहुत ज़्यादा जरुत हम लोगों को पड़ेगी ठीक है तो इसको याद रखेगा दूस्तों ठीक है sin h by h आँचर हमारा 1 बन जाता है तो यह हमारी left hand limit ने कलगी बिटा अब बात करते हैं right hand limit की हमें right hand limit भी find करना है और चल के हम लोग बात करते हैं तो देको limit x tends to pi by 2 रहेगा plus रहेगा fx रहेगा फिर again limit x tends to pi by 2 plus रहेगा और देको तो x pi by 2 से जादा है तो आँचर तो direct 1 दे ही रखा है यह तो 1 के equal दे ही रखा है ठीक है और यहाँ पर इसने 1 ही बन जाना है और functional value f pi by 2 यह भी हमें f जब भी x pi by 2 से बढ़ा होगा या जब भी x pi by 2 के बराबर होगा तो function की value 1 ही रहेगी तो दोस्तों यहाँ पर आप देख continuous कहाँ पर add x equal to pi by 2 मैं मान के चलना दोस्तों आपको यह बात समझ में आ गई होगी एक आसान सा question दोस्तों हमने अब यहाँ पर किया है और अब हम चलेंगे next question के तरफ हमने इसको continuous proof कर दिया है हम चलेंगे next के तरफ देखे एक और important question यह question वाई कहीं बार exam इसमें बच्चों को देखने को मिलता है और कहता कि check continuity add x equal to 0 जीरो पर इसकी continuity हम लोगों ने check करनी है और यह question देवार ऐसे भी आता है कि if this function is continuous find the value of k ऐसा भी exam में कोशन हमें देखने को मिलता है ठीक है तो दोने दिरे किसे पूछा जा सकते है अब करना कैसे है भाई हमने क करना गया इसमें जब 0 पर भाहि हम लोग इसकी continuity चेक करेंगे तो सबसे पहले हम लोग लगा लेंगे left and limit limit x tends to 0 minus fx कि एपक्स की value रखी जाती है next step में x tends to 0 minus अब देखो x जब भी 0 से बड़ा हो या x 0 से छोटा हो दोनों ही situation में हमारे function value हो रहे गिया क्या बने गए x के upon में modulus x plus 2x square यहाँ ठीक है इसमें limit change कर लेते हैं भी हम x के 0 ने बुट करेंगे limit change करेंगे तो आपको मालूम है नई limit आती है h tends to 0 और अब खुछ से question पूछिए भाई x की जगे क्या put करना चाहिए नियम है left limit के लिए k minus h k इस question में क्या है x equal to k k की value is by 0 है और यहाँ भी आप देख सकते हैं 0 minus तो तो बिटा यहाँ पर यह 0 minus h upon में 0 minus h plus 2 into 0 minus h का whole square right limit h tends to 0 minus h फिर यह minus h modelers के बिचे से plus h हो जाएगा और यह देखो minus h का square करेंगे तो यह plus h square हो जाएगा साथ में रहेगा 2h और साथ में रहेगा square मैं मान के चलो हो आपके बात समझ में आ गई होगी जहाँ पर भी x दिखा x x x इन तीनों x की जिगह पर मैंने 0 minus h रख दिया बच जाएगा अब आप यहाँ पर simply h की जिगह 0 रख लो minus 1 plus minus 1 by 1 plus 0 और यह बन गया minus का 1 यह हमारी निकली है left hand limit जैसे left hand limit निकाली भाई अब हम निकालने वाले हैं यहाँ से right hand limit राइट hand limit कैसे निकली है भाई तरीका सेम ही है और कुछ भी अलग नहीं है limit x tends to 0 plus और आपक अपॉन में models x plus 2x square होगा right limit यहाँ पर भी change कर लो भाई पहले की है तो अब भी कर लो या ठीक है और यह 0 plus h यहाँ पर भी 0 plus h और 2 0 plus h का whole square limit h tends to 0 और उपर रहेगा h नीचे बड़े यह रहेगा h और यह रहेगा 2h square ठीक है h already positive number है तो models कुछ करेगा ही नहीं है आपकी उपर से और नीचे से h common तो h उपर बचेगा 1 और नीचे बचेगा 1 plus 2h बाकी आप h की जगे पर 0 रहे दीजे तो 1 by 1 plus 0 और यह हमारा answer आजाएगा 1 तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते है लहल माइनस 1 है और रहल प्लस का 1 ह दोन एक बल नहीं आ रहे function continuous ही नहीं है हम कहले देंगे f is not a continuous function कहाँ पर add x equal to 0 पर 0 पर यह जो function है यह continuous ही नहीं है भाई जो continuous ही नहीं है भाई तो अहले चल लाड़ चल और तो आगे हम functional value निकालने की जलोती नहीं पड़ेगी ठीक है अगर मालना इस question में ऐसे होता कि find the value of k so that this function becomes a continuous function तो क्या होता तो भाई हम बोलते हम पहले निकालेंगे LHL फिर हम निकालेंगे आरचल तो नहीं आएंगे तो हम क्या बोलनेगे कि k की value कुछ भी रख लो function ने कभी भी continuous होना ही नहीं है क्यों क्योंकि k तो functional value पर आएगा LHL में k का कोई रोल नहीं है और जो लह आरचल equally नहीं आ रहे तो क्या कर लेगा वाई function हमारा continuous नहीं रहे गया तो question दोस्तों यहाँ पर हो जाता है समाब this function is not continuous at x equal to 0 और अब हम चलेंगे आगे की तरफ next question दोस्तों हमारी screen पर आ चुका है और बहुत ही प्यारा question बहुत ही important question कहीं बार शायर आपकी school में किसी exam में देखने को भी मिला हो अगर आपकी school में भी first time या कोई test पर अगर हुआ हो differentiation के तो वहाँ पर शायर आपको कोशिन देखने को मिला हो continuity में क्या बोलता है कि जब भी x 0 से छोटा होगा तो यह होगा function जब भी x 0 के बराबर होगा तो function की value 8 होगी और whenever x is greater than 0 तब हमारे function की value यह कोशिन इसमें देखने को मिलेंगे आपको इस वीडियो में और सब अच्छे-च्छे कोशिन यार जो आपके examination point of view से important होगे आप देखे एक टेंस टू 0 माइनस f x एक्स टेंस टू 0 माइनस और 0 से कम जब x 0 से कम है जब x 0 से कम है तो क्या 1 माइनस cos 4x upon में x square यह बार ठीक है दोस्तों यह बार ठीक है अब देखिए मैं अगर limit भी change कर दूँ limit भी अगर मैं change कर दूँ 1 माइनस cos देखो x की जगे पर क्या आएगा 0 माइनस h तो यह 0 माइनस h जब आप यहाँ step में limit h tends to 0 और 1 माइनस 1 माइनस देखो cos की एंगल में माइनस हो तो माइनस हट जाता है तो यह cos 4h बन जाता है denominator में इसका क्या रहेगा है h का square रहेगा यहां तिर में मान के चल रहा हूँ आपको यह बात समझ में आ गई होगी अब देखिए वाई ऐसे ना आपने chapter 2 पड़ा होगा वहाँ पर मैंने कहीं सारे जादू वेगर आप लोगों को बताए है कुछ फॉर्मले बता होता है यही चीज अगर कॉस्ट 2 थीटा ना होके 4 थीटा होती तो राइट हैड में एंगल हाफ हो जाता है 2 sin square यहां 4 थीटा तो वहाँ पर 2 थीटा हो जाएगा बाई सपोस्ट यहां पर 4 थीटा की जोगा 4 h हो तो क्या मन जाएगा 2 sin square 2 h लो भाई यह हमारा यह आंसर आ अब देखिए हमारा जो ले चले लिमिट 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 एज टेंस टू जीरो वन माइनस कॉस्ट 4 h की तरिके क्या जाएगा 2 sin square 2 h divided by h square तो चली रहे है यहां भी पहुंच गया अब देखो उपर है साइन नीचे है h क्या करें भाई अब क्या करें इसमें करना कुछ नहीं है सर्थ तरिका बड़ा सिंपल है लिमिट है h tends to 0 है 2 है उपर साइन 2 h का whole square है नीचे h का whole square है मैं इस पूरे के उपर whole square लगा देता हूँ बता आपको कोई लिखता नहीं हो कि ना यार sin square 2 square है h square आगे देखो आप से साइन के एंगल में नीचे h है तो 2 से divide किया जब divide किया है तो multiply भी करतो बाई ऐसा करके क्या होगा होगा यह two to वैसी रहेगा बर यहाइस सब्सक्राइब क्यों क्यों कि जो साइन के एंगल में है वही चीज नीचे भी आपको देखने को मिल र है निकाला ऐसे भाई आपको यहां पर आर। ईसमें आर। भी फाइंड करना पड़े आपको इसमें अर्छल भी फाइंड करना पड़ेगा अब आर। चल क्यां पर आरचल को ज़र आप ध्यान पूरवक समझेगा यहाँ पर कुछ नहीं आपको पता चलेगे देखो वाई तो बच्चों ऐसा है ना लिमिट इसमें जब लखेंगे पिटा x tends to 0 plus और क्योंकि x 0 से जादा है x जब भे 0 से जादा होगा तो भाई यही चीज आएगी इसको लिखो भाई यहाँ पर root x के मीचे क्या है 16 plus root x और आगे minus में 4 है ठीक है अब यही चीज हमारे पास में है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे root आप लोगों को इसमें नजर आ रहे होंगे तो इसमें क्या करें सर फिर अब इसमें क्या किया जाए तो करना गया है भाई root वाले कुश है अब डिनॉमिनेटर में root नजर आ रहा है और 0 put करके अब 0 बाई 0 की फॉर्म बन रही है तो आप इसमें इसको rationalize कर सकते हो rationalize rationalize कैसे 16 plus root x plus 4 से उपर भी इसमें क्या हो जाएगा limit x tends to 0 रहेगा उपर रहेगा root x वाहाँ पर रहेगा 16 plus root x plus का 4 denominator में यह देखो यह a यह minus का b यह a और यह plus का b अब देखते हैं a का square हो जाएगा a का square minus में b का square हो जाएगा अब b का square तो सीज़ा लिग देता है 16 ही बनेगा ठीक है a minus b a plus b जब इस a का square करो तो बार का root अट जाएगा 16 plus root x तो बचेगा b का 4 का square करो तो 16 है जाएगा अब यहाँ पर आप देखतें क्लियरली 16 से 16 हमारा हो गया cancel और अब उसके बाद limit x tends to 0 plus root x उपर है 16 plus root x है upon में भी root x है root x है root x भी हमारा हो जाएगा cancel अब जो है भाई अब क्या करोगे अब करना है क्या है अब करना है एस a limit अब apply कर दो जहाँ पर भी एक समा 0 रख दो 16 plus 0 plus 4 तो यह 4 plus 4 हमारा answer कितना आजाएगा answer आजाएगा 8 तो दोस्तों यहाँ पर जो है हमारा lhl जो था वो भी 8k equal था यार हमारा जो rhl है वो भी 8k equal है और question में functional value भी दे रखी है functional value जब x0 की equal होगा तो हमारे function की value 8 होगा यह question ना अलिडी बदा ही रखा है यार तो हम यहाँ बे लेज़ते हैं कि हमारा जो f0 है वो भी 8k ही equal होगा और तीनों चीज़े बड़ा हमारी एक को ला रही है हमारा lhl, rhl और functional value तीन एक को ला रही है तो हम क्या हो दें so f is continuous add x equal to 0 दोस्तों यह question होता है यहाँ पर समाप्थ अब हम बढ़ेंगे अगले question की दरफ अगला question प्रकट कर दिया जाए और अगला question हमारे सामने screen पर आ चुका है और question दोस्तों आपके सामने क्या बोलता है भाई find the value of k k का अमान ग्याद करना है so that f becomes continuous यह continuous लेगा है ठीगे ना यार थोड़ी मैंने writing माशा अल्ला है continuous add x equal to pi हमारा यह जो function है यह pi पे continuous है अब बताओ k की value क्या होगी तो जब यह value find करने वाले question होते है इन question में होता है ना हम LHL, Archl, functional value तीनों निकालके ने इनको equate करते हैं ठीक है तो देखो यहाँ पर भी क्या करना भाई करेंगे भाई add x equal to pi में आगर मैं बोलू कि LHL क्या होगा तो simple सा सरल सा आप जवाब दे सकते है कि भाई जैसे निकालते हैं वैसे निकाल लो LHL x pi से कम x pi से कम तो लिखना है k x plus 1 k x plus 1 और जहाँ पर भी x लोगा हम आपे pi पूट करतो तो यह pi k plus का 1 मन जाएगा pi k plus का 1 मन जाएगा यह LHL है ऐसी limit x tends to pi plus fx limit x tends to pi plus x pi से जाता हो तो cos x cos x तो cos pi बन जाएगा और इसकी value minus 1 आ जाएगी भाई ऐसी functional value तो दे रखी है ना question में f pi f pi जब x pi के बावाब हो तो k x plus 1 तो k x plus 1 तो pi k plus 1 आ जाएगा भाई तो यहाँ पर भी आप दे सकते हमारा LHL आरचल और functional value तीनों equal आने चाहिए तो LHL है कितना? pi k plus 1 आरचल कितना भाई? आरचल वह है minus का 1 f pi को मैं दुबारा नहीं लिखूंगा भाई क्योंकि already मैं लिख चुका हूँ तो यहाँ से pi k की value आ जाएगी minus में 2 और k की value आ जाएगी minus 2 k upon में pi तो चलिए दोस्तों अब जो है अब हमारे सामने एक नया question आ चुका है question हमारी screen पर और एक बहतरीन एक important question है question है आप देख सकते है function f x जब भी x 0 से कम होगा या 0 के बराबर होगा तब हमको यह चीज़ यूज़ करनी है जब x 0 से बढ़ा होगा तब हमको यह इस्तमाल करना है ठीक है तो यह अच्छा question है और k की value find करनी है जिससे की function क्या एक दोसर के equal आएंग यार ठीक है तो देखे शरुबात करते है add x equal to 0 की बात कर रहा है मैं इसमें सबसे पहले LHL निकाल देता हूँ left hand limit limit x tends to 0 minus f x limit x tends to 0 minus x 0 से कम x अगर 0 से कम होगा तो क्या है k sin k sin sin pi by 2 x plus 1 अब देखे यहां तो 0 by 0 की कोई form बन नहीं रही है तो आप simply आप x की जगे 0 हो रह सकते है sin pi by 2 और 0 plus 1 तो 1 ही बचेगा k और sin pi by 2 की value 1 होती है यह मारे लिए बन जाएगा k ऐसी functional value भी functional value f 0 जब x 0 के बराबर होगा जब x हमारा 0 के बराबर होगा तब भी वही यूज करना है k k sin pi by 2 और x plus 1 याने 0 plus 1 k sin 90 की value 1 हो जाती है तो यह तब भी k आ रहा है तो देखे यह दो चीज़े तो k आ रही है अब हमें निकालना है र चल देखे र चल के आता है र चल limit x tends to 0 plus f x limit x tends to 0 plus x 0 से जाता है जब भी x 0 से जाता होगा तो 10x minus sin x upon x cube 10x minus sin x upon x cube ठेक है अब देखे यहाँ पर अगर में limit change करता हूँ तो आपको मालूम है नए limit हमारी आएगी h tends to 0 h tends to 0 देखो trigonometry की कोशिन में जब भी 0 भाई 0 बनता है तो भाई में limit change कर दिया करता हूँ भाई तो यह हमारा h tends to 0 10 x की जगे पर 0 plus h put करोगे यहाँ की simply h put कर दो sin h अब हमें 0 plus h का cube यहाँ की h का cube आ जाएगा यह भी यह भी हो गया अब देखो ऐसे है न यहाँ पर अभी भी देखो 10 0 की value 0 sin 0 की value 0 0 का cube 0 तो 0 भाई 0 अभी भी बन रहा है तो यहाँ पर आप कुछ और जगार लगाना पड़ेगा भाई जगार देखो हम क्या लगा रहे है समझेगा limit h tends to 0 यह बन जाएगा हमारा sin h के upon में cos h यहाँ रहेगा sin h upon में रहेगा h cube ठीक है अब देखिए उसके बाद क्या करें इसके बाद भाई आप लोग limit h tends to 0 है उपर से आप sin h common ले सकते हूं 1 by cos h मानस का 1 नीचे जो h q बे एक h यहाँ आ जाएगा और 2 h यहाँ आ जाएगे कोई दिक्के दाली बात तो नहीं है ना वो जो h का cube है उसको तोड़के लिख गया मैंने देख उपर से sin h common लिया तो 1 by cos h मानस का 1 आगे नीचे जो h q था उसको h into h square में मैंने ब्रेक कर दिया उसका कारण क्या है उसका reason यह है कि यह जो यह वाला हिस्सा है इसने तो 1 बन जाना है sin h by h बचेगा क्या भी रुमारे पास limit h tends to 0 वो बचेगा उसमें लिलू 1 minus cos h अब उन में h square भी चल रहा है और जो lcm का denominator का cos h रहा होगा वो भी आ जाएगा मेरे कास यहां तक आपनों का कोई दिक्कत नहीं आने चीए आप देखो उसके बाद क्या करें भाई आप देखो यहां पर मैंने आपको थोड़े देर पर एक बात बताई थी कि 1 minus cos 2h का formula होता है 2 sin square h यही चीज़ अगर angle half हो जाता है 2h की जगह h हो जाता है 1 minus cos h की क्या बन जाता 2 sin square h by 2 तो यह value बिटा आप यहां पर put कर लो limit h tends to 0 1 minus cos h की जाता है 2 sin square h by 2 upon h का square और यह जो cos h by square कर लो इसका कोई role नहीं है यहां पर ठीक है आप देखो बाई अब क्या करें आप क्या करें आप क्या करें करना आ गया है जर 2 है sin के angle में h by 2 था यहां पर h था इस पूरे के उपर आप whole square लगा दो नीचे जब cos h बच रहा उसको अलग कर लो भई ठीक है 2 अलग कर दिया cos h मैंने अलग कर दिया और यह sin के उपर square है h के उपर square है तो sin और h के उपर मैंने पूरे के उपर square लगा दिया अब ऐसा क्यों किया भई ऐसा इस ले गया ताकि इसको मैं 2 से divide कर सकूँ जब 2 से divide किया तो मैं इसको 2 से multiply भी कर सकूँ अब ऐसा करके क्या होगा इतना हिस्सा है यह वाला यह आप लोगों के लिए बन जाएगा 1 यह बन जाएगा 1 क्या बचेगा फिर हमारे पास दोस्तों हम लोगो ने अपना आरेचल निकाल दिया है और आपको मालूम है कि एट एक्स इकोल टू जीरो पे लेचल आरेचल और और functional value तीनों ही एक दूसरे का लाने चाहिए है तो यह निकला था k यह निकला था यह निकला है वन बाए ट्ू और यह निकला था k देख सेथे हैं आम लोग देख सकते हैं, F0 भी K निकला था, और हमारा LHL भी इसमें K निकला था, इनको जब मैंने equate किया भाई, तो हमारे K की जो value है वो 1 by 2 निकल लगी भाई, तो यह इस question में हम को करना था भाई, वो हम कर चुके हैं, चलते हैं, अब हम लोग अगले question की दरफ, अब देख सकते हैं बढ़िया-बढ़िया question है दोस्तों, और इसी प्रकार के question आपके exam में पूछी जाते हैं, और एक और बैतरीन question आपके सामने हम पेश कर चुके हैं, मेरे दोस्तों, question आपकी screen पर कहता है कि जब जब x 1 से बड़ा रहेगा, तब तब function 3ax plus b रहेगा, जब x 1 के बराबर तब function की value 11 होगी, और जब x से छोटा रहेगा, तब function की value 5ax minus में 2b होगी, और अब कहता है कि बताओ function अगर continuous है, add x equal to 1, तो बताओ a और b की value क्या होनी चाहिए, तो एक आसान सा question है दोस्तों, देखो भाई, x equal to 1 पे LHL निकालो, limit x tends to 1 minus fx, limit x tends to 1 minus fx, limit x tends to 1 minus fx, x से कम, जब x से कम है तो 5ax minus 2b, और अब आप इसमें x की जीए पर 1 रग दो, तो 5a बन जाएगा, minus में 2b बन जाएगा, 5a minus में 2b, ऐसी आरे चल निकालो, limit x tends to 1 plus fx, limit x tends to 1 plus, इस बार x एक से जाता है, जब x एक से जाता है तो वह यह क्या बन जाएगा, 3ax plus b, 3ax plus b, और आप x की जीए पर 1 रखेंगे, तो यह क्या बन जाएगा, 3a plus में b, और last functional value भी आप लोगों को निकाले पड़ेगी, f1 भी आप लोगों find करा पड़ेगा, तो f1, x equal to 1 जब होगा तो answer 11 होगा, तो दोस्तों ऐसा है न, हमारा जो lhl, rhl और functional value होती है, वो तीनों यह दूसरे के equalवा करती है, तो यानि कि जो 5a minus 2b है, और जो यह अपन का 3a plus b है, यह सब 11 के equal होंगे, यानि कि 5a minus 2b को solve करके भी 11 आएगा, और 3a plus b को solve करके भी आपका 11 ही आएगा, इन दो equation में solve करेंगे भाई आप लोग, तो आपको a और b की value मिल जाएगी, आपके a और b की value क्या रही है, answer अपना comment करके बदा देना, अपना answer न, comment करके बदा देना कि आपके a और b की value क्या रही है, ठीक है, हम बढ़े अब एक और बैतरीन question की तरफ question आपके सामने दोस्तों आ चुका है, question देख सकते हैं, फड़ा डरावना सा लग रहा है, पर करना तो है भाई, question देख सकते हैं आप लोग, तो ठीक है दोस्तों, अब हम question की शुरुआत करते हैं, question में देखो क्या बोलते है, find the value of a, b and c so that this function becomes continuous, add x equal to 0, हमें a, b और c की ऐसी values निकालने हैं, जिससे function continuous बन जाए, याने की lhl, archal और functional value, तीनों equal आ जाए, यहाँ पर आप दे सकते हैं, a angle में है, c तो यहाँ पर functional value है, उसका कोई roll नहीं है, b यहाँ पर denominator में और यहाँ रोंड के अंदर भी आ है, तो देखें, अब करना है न, add x equal to 0 पे, मैं सबसे पहले निकाल रहा हूँ, left and limit, limit x tends to 0 minus fx, limit x tends to 0 minus x 0 से कम, x अगर 0 से कम होगा, तो देखो क्या है, sin ax plus sin x, sin a plus 1x plus sin x, और upon में पूरे के चल रहा है x, यहाँ ठीक है दोस्तों, यहाँ तक मैं बान के चल रहा हूँ, आपको कोई दिक्कत नहीं है, हमने left and limit लिख ली है, अब मैं, देखो इसमें limit, तो देखें, मैं left and limit में यहाँ भी लिख चुका हूँ, अब देखो मैं, अगर अभी x के जगे 0-h, sin a plus 1, यहाँ मैंनस का h, इसमें भी sin, मैंनस का h, और denominator में x के जगे भी, मैंनस का h, यह हो गया, then limit h tends to 0, आप देखो यह जो मैंनस हो बारा जाएगा, यह मैंनस भी बारा जाएगा, यह मैंनस भी बारा जाएगा, और इसके अपन में भी मैंनस है लिख लो, इसके अपन में भी मैंनस h लिख लो, आप क्या करें भाई, आप क्या करें, इसमें एक स्टेप और फिर यह लेफ्ट हैंट मेंने मारी खतम हो जाएगी, ए प्लस 1 h, अपन में h, मैंनस से मैंनस कैंसल, यहाँ पर आपने ए प्लस 1 से डिवाइड करना है, ए प्लस 1 से आप इसमें मल्टिप्लाइ भी करतो, तो ऐसे करके देखो क्या होगा, यह प्लस 1 तो रहेगा, पर यह जो इतना हिस्सा है, यह जो इतना पाठ है, यह आप लोगे लिए बन जाएगा 1, और वो भी बन जाएगा 1, तो ए प्लस 1 प्लस 1 यह बन जाएगा, ए प्लस 2, दोस्तों यह हम लोगे की निकल गी है, लेप्ट हैंड लिमिट, जैसे लेचल निकाला है बाई, ऐसी अब इसमें रेचल भी फाइंट करेंगे, तो रेचल फाइंट कैसे किया जाए बाई, अब वो दिखते हैं, यह रेचल क्या है बाई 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 पास, रेचल लिमिट, एक्स टैंस टो जीरो, प्लस, एक्स जीरो से चाहता होगा, तो यह चीज लगी में है, रूट के अंदर क्या है, एक्स प्लस, बी एक्स स्क्वेर, मैनस रूट एक्स, अपॉन में, बी एक्स की पावर, थ्री वाई टो, यह चीज़े बाई है हमारे पास, अब इसमें देख जीरो यह रहाँ है, उपर भी जीरो बनेगा, आप देख सकता है, तो एक्स, बी एक्स बचेगा, वहाँ पर यह रूट एक्स रहेगा, डिनॉमिनेटर में आप देख सकते है, यह चे बी में एक्स की पावर, थ्री गाई टो ए, इसमें अगर आप ब्रेक करें, तो यह वं और 1 by 2 बन सकता है, ठीक है, 1 plus 1 by 2 ultimately आएगा तो 3 by 2 ना, अब यह ऐसा करने का करण क्या है, भाई मैं उपर से ले रहा हूँ, root x common, root x यहां से common, root x वहां से common, यहां तो अभी भी root के अंतर 1 plus bx बचेगा, और वहां बचेगा 1, denominator में b रहेगा, x रहेगा, और root x रहेगा, तो root x से root x भी हो जाएगा, cancel, आप क्या करें, अब जो है भाई, अब इस question में अभी भी आपको एक root नज़रा रहा है न, अभी भी आपको root नज़रा रहा है, तो आप इसको कर लो, rationalize, आप इसको कर लो भाई, rationalize, rationalize कैसे करें, भाई, root के अंदर 1 plus bx है न, आप plus का 1 उपर भ लगा लो और यह ऐसी नीचे भी इससे multiply कर लो आप, आप देख सकते हैं, मैंने इसी चीज के, यहाँ पर देखो, minus का जो sign था, वो उपर प्लस कर दिया, यहाँ पर नीचे मैंने multiply कर दिया, इसको rationalize मैंने कर दिया है, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो देखें, limit x tends to 0, प्लस इसमें है, अब आप यहाँ देख सकते हैं, a minus b, a plus b, a का square, minus b का square, फिर bx, यहाँ रहेगा, 1 plus bx, और plus का 1, ठीक है, denominator देखो, bx वैसे लिख दिया, इस पूरे को भी वही मैंने ऐसे लिख दिया है, बस numerator मे a minus b, a plus b, तो a का square, minus b का square, अब आप यहाँ पर देख सक देख सकते हैं, कि हमारे 1 से यह 1 हो जाएगा, cancel, और उसके भी next step में, आप देख सकते हैं, हमारे फिर इस bx से यह bx भी कट जाएगा, इस bx से bx भी कट जाना है, तो आप क्या करें, limit x tends to 0, तो देखो, 1 से 1 कट गया, फिर जो bx बचाएगा, उस bx से next step में, bx से bx कट ज नीचे रह जाएगा, नीचे रह जाएगा, 1 प्लस bx, प्लस का 1, ठीक है, और अब हम x के जाएगा, 0 रख देंगे, तो 1 प्लस, यह बन जाएगा, 1 बाई 2, तो यह हमारा आरचल भी आ गया, देखो हमारा लचल, आरचल और फंक्शनल वैल्यू, तीन हो एक दूसरे के कट हमारा लोनीचे है, तो फंक्शनल वैल्यू तो इसमें c दे रखा था, आरचल 1 बाई 2 है, और लेचल अपने इसमें a प्लस 2 निकाला है, और फंक्शनल वैल्यू हमें c इसमें 2 रख रहा है, तो लो भाई, हम इसको देखते हैं, solve करते हागे, तो यह है a प्लस 2, ओके, आप a की वैल्यू में जाएगी 1 बाई 2, 2 पर राइट में भीज़ता, तो 1-4 माईनस में 3 बाई 2, a की भी वैल्यू आगी भाई, a की भी वैल्यू आ चुकी है, लेकि b तो निकला ही नहीं न, तो देख सकते हैं, अब लोग, b ना तो यहां पर है, नहीं यहां पर है, नहीं वहा बीर में कोई भी रियल लंबर हो सकता है, बड़ उसमें भी हमारा 0 नहीं आना चाहिए भाई, तो यह हमारा answer है, c हमारा 1 बाई 2 होगा, a हमारा मैनस 3 बाई 2 होगा, और b हमारा रियल लंबर मैनस में 0 होगा, ठीक है, तो यह काफी बड़ा सा question था, और यह question आप समापत हो ज बहुत ही अच्छा question, एक बहुत important question आपके सामने है, कहता कि a और b की value बताईए, जिससे कि यह जो function हो पाई भाई 2 पे continuous हो जाए, continuous हो जाना चाहिए भाई हमारा question, पाई भाई 2 पे, तो sir हम start करते हैं इस question को, solution इसका, हमें a और b की value फाइंड करनी है, x equal to पाई भाई 2 पे ह हमारा function जो हो continuous हो जानना चाहिए, तो देखो दोस्तों ऐसा है न, left hand limit की बात करते हैं भाई, limit x tends to pi by 2 minus, x pi by 2 से अगर कम होगा, तो क्या use करेंगे, 1 minus, 1 minus sin, cube x के upon में क्या है है, upon में 3 cos square x, 3 cos square x, right, इसमें आप limit भी change कर देते हो, तो देखो क्या बनेगा, limit h tends to 0, 1 minus sin cube, x की जगे, pi by 2 minus h, 3 cos square, pi by 2 minus h, ठीक है, x की जगे पर pi by 2 minus h, x की जगे पर pi by 2 minus h, यह हमने लिख दिया भाई, ठीक है, अब देखें उसके बाद क्या है, उसके बाद 1 minus sin 90 minus theta, cos theta, 3 cos 90 minus theta, sin theta, ठीक है, values भी हमने पुट कर दी है, अब जो है, इसके बाद, कुछ कही रही है, जब इतना कर चुके हैं भाई, तो आप यहाँ पर हम देख सकते हैं, अभी भी अगर मैं h की जगे 0 रख दू, तो cos 0 की value 1 हो जाएगी, 1 minus 1 0, और नीचे sin 0 की value तो 0 होती है, अभी भी हम इसपे limit apply नहीं कर सकते हैं, तो क्या करें, तो भाई देखो मैं इसमें जो सोच पा रहा हूँ, इसको 1 का cube मान लेते हैं, और क्यों ना, इसपे a cube minus b cube का form अप्लाइ करके देखते हैं, a minus b, a square plus a b plus b square, ठीक है, तो अब देखो, अब क्या होगा भाई, limit रहेगी, h tends to 0 रहेगा, numerator में a cube minus b cube याने की a minus b, a square plus a b यानी 1 into cos h, plus b square यानी cos square h, denominator में, denominator में sin square h जो है न, इसको भी change करो, कैसे change करें, देखो, आपको मालूम है, कि sin square h का formula क्या होता है, sin square h का formula क्या होता है, यह होता है, 1 minus cos square h, उसको भी क्या लिख सकते हैं, 1 plus cos h into 1 minus cos h, तो मैं यहां पर वह सीधा बुट करूँँगा, 1 plus cos h into 1 minus cos h, अब ऐसा करके क्या होगा भाई, ऐसा करके अब clearly दे सकते हैं, यह जो चीज है, वो इससे हो जाएगी, cancel, और जब आप इस question में आप values put करेंगे, h की जगह 0 रखेंगे तो देखो, 1 plus cos 0 plus cos 0, denominator में 3, 1 plus cos 0, अब देखो cos 0 की value 1 होती है, तो 1 plus 1 plus 1, 3, 1 plus 1, 2, यह बन जाएगा, 1 by 2, right, LHL तो हमारा निकल गया, 1 by 2, ओके, अब जब जैसे हमने LHL निकाला है, अब हम बात करेंगे RHL की, अब हम बात करेंगे दोस्तों इसमें, RHL की, देखो, RHL में क्या है भई, आर जब इसका असान है, x tends to pi by 2, plus x tends to pi by 2, x pi by 2 से जादा, तो b, 1 minus sin x, अब ओन में क्या है, pi minus 2x का whole square, ठीक है, और इसमें भी मेरे दोस्तों, अब हम लोगों को, b, 1 minus sin x, pi minus 2x का whole square, अब दोस्तों, इसमें अब हम लोगों को RHL find करना है, तो देखें, RHL find करने के लिए क्या किया जाए, हम लोग इसमें, सबसे पहले तो करने है, limit को change, limit x tends to 0, जहां पर भी मुझे x नजर आएगा, मैं वहाँ पर pi by 2 plus h कुट कर दोंगा, denominator में भी b minus 2, pi by 2 plus h रख देंगे, ओके, लोग यह भी हो गया, अब आप यहां पर देख सकते है, limit x tends to 0 रहेगा, b 1 minus sin 90 plus theta तो यह cos theta बन जाएगा, denominator में, और एक कोई mistake होगी लिए, यह pi यह पाई है, यह pi यह मैंने गलत लिखती है यहां पर, यह b बताने कैसे लिखती है हमने, पाई है यहां पर, ओके, और denominator में दोस्ता हम देख सकते हैं आप लोग, 1 minus sin 5 by 2 plus h, pi minus 2 by 2 plus h, ठीक है, अब देखे, denominator में भी आप लोग देख सकते हैं, pi minus 2 into pi by 2, pi minus 2h, उसके पर whole square, ठीक है, लो भाई, values मैंने बूट करती हैं सारी, हमने आरचल जब किया विटा, आरचल निकालने के लिए हमने लिमिट चेंज करी, लिमिट चेंज करने के लिए मैंने नई लिमिट लिख दी, h tends to 0, और जब x है, उस x की चिए पर मैंने लिख दिया, pi by 2 plus h, pi by 2 plus h, अब इसको simplify किया भाई, second quarter में sine positive होता है, और 90 के विए उसे change जाएगा, sine 90 plus theta, cos h बन जाएगा, 2 की multiplying अंदर करी तो देखो, pi से pi कट जाएगा, और ये minus 2h का square मैं next step में कर दीता हूँ यार, limit h tends to 0, b, 1 minus cos h, pi से pi कट जाएगा, 2h का square, 4h का square, अब देखिए दूस्तों, यहां तक हमारे पास हो चुका है सब कुछ है, और इसके जैसा question क्योंकि हमने थोड़ देर पहले भी किया था, तो आपको मालूम होगा, कि b by 4 तो ये रहे गई, जो 1 minus cos h है, उसकी जिगह पर आजाएगा, 2 sin square h by 2, denominator में है, अब आप यहां पर देख सकते हैं, हमारे limit h tends to 0 है, 2 से 4 कट जाएगा, तो by 2 बन जाएगा, और ये जो चीज है, ये बन जाएगा, sin h by 2 के अपॉन में h, और इस पोरे का भाई हो जाएगा, whole square, ठीक है, मैं बान के चल रहाँ, आपको ये बात समझ में आई होगी, जो sin square h by 2 था, अपॉन में जो h square था, इन दोनों को मैंने एक साथ लिख दिया, sin h by 2 upon me h, पूरे एक उपर मैंने whole square लगा दिया, अब इसमें क्या करना है आप लोगोंने, आपने 2 से करना है डिवाइट, 2 से करना है मल्टिप्लाई, अब आप देख सकते हैं जो इतना बार्ट है, ये बार्ट आप लोगों का बनेगा 1, और हमारे पर सब जो चीज़ा है ये आजाएगी limit, लिमिट भी क्यों, लिमिट ढटा दो भाई अब तो, हमारा जो LHL, RL और जो functional value है, तीनो ही एक दूसरे के A को लाएंगे, तो LHL हमारा निकला था 1 by 2, RL निकला है B by 8, और functional value कोशन में देर की है, कितने, कोशन में functional value कितने देर की है, ये देर की है A, X by by 2 पर A, ये A देर गया, तो बताओ, A जो है वो तो confirm किसके अकवल आ गया, 1 by 2, और B की जो value है वो 8 को इसाइड लिया, तो 8 by 2, D की value 4 आ जाएगी यार, तो A और B ही हमें इस कोशन में find करना था, वो हम लोग और यहाँ पर कर चुके हैं यार, ये कोशन यहाँ पर हो जाता है, समाप्त और मुश्किल कोशन भाई हम लोगों ने करे हैं, ठीक है, चलो भाई, next कोशन के दरफ आओ, कभी सुनाया भाई, greatest integer function के बारे में, greatest integer function के बारे में, तो थोड़ा सा बताओंगा, ज्यादा गहराई में नहीं जाएंगे इसकी, कुछ इस प्रकार से आप इसको represent किया करते हैं, और इसका मतलब क्या होता है, greatest integer, greatest integer, less or equal to x, ठीक है, greatest integer less or equal to x, इसमें होता गया है, जब कभी इसके अंदर कोई, इस टाइप से कोई number आ जाता है, तो हम इसको round off करके ना, पीछे की तरफ ले आते हैं, यानि answer क्या लिख दिया करते हैं, 2 लिख दिया करते हैं, अगर मान लो, मैं इसको 3.1 लिख दूँ, तो इसका answer क्या बन जाएगा, इसका answer 3 बन जाएगा भाई, मान लो मैं यहाँ पर आपके सामने लिए देता हूँ, 4.9, 4, minus 1, minus 2, minus 3, जब मैं आपसे पूछता हूँ, 2.1, 2.1, तो देखो 2.1 आपका, इधर कहीं आता होगा, 2.1 आपका इधर कहीं आता होगा, ठीक है, अब बताओ, 2.1 से पहले, कितने integer हैं, 1 भी है, 2 भी है, 1 भी है, 0 भी है, इस 2.1 से पहले, जितने भी इंटीजर है, उनमें सबसे बड़ा इंटीजर कौन है, तो आपका जवाब क्या होगा, 2 इस दे ग्रेटेस्ट इंटीजर, लेस और एक्वल तो, 2.1, 2.1 से पहले, ऐसी मैंने बोला, 3.1 से पहले, 3.1 से पहले, जितने भी इंटीजर है, उनमें सबसे बड़ा कौन है, तो आपका जवाब क्या होगा, 3, आपने लिख दिया भाई, 3, ऐसे अगर मैं बोलता, 4.9, 4.9, 4.9 कहा है भाई, 4.9 यहां गहीं होगा, तो उस 4.9 से पहले कितने इंटीजर है, तो आप बोलोगे 4, 3, 2, 1, कहीं सारे हैं, बट सबसे बड़ा कौन है, सबसे बड़ा है, 4. ठीक है, तो दोस्तों, यह जो ग्रेट इस टुनिजर फंक्शन होता है, इसका जो ग्राफ होता है, मैंने स्टार्टिंग आप लोगों को बिताया होगा, कुछ इस तरह से देखने को आप लोगों को मिलता है, यार, 1 पर यह डिसकॉंटिनस होता है, 2 पर यह डिसकॉंटिनस होता है, 3 पर यह डिसकॉंटिनस होता है, 4 पर, जितने भी इंटीग्रल वैल्यूस होती है न, उन पर यह जो function है यह discontinuous होता है अब इसकी continuity check करने के ला जाए तो कैसे करो गया वो देखते हूं भाई या देखें question दोस्तों आपके सामने greatest integer function है correct check continuity एक तो at x equal to 2 पे check करो और एक x equal to k पे check करो और बता देते हैं k को इंटीजर है कोई इंटीजर है ठीक है तो दोस्तों करेंगे क्या आप left hand limit डिकालोगे limit लिखोगे x tends to 2 लिखोगे minus लिखोगे यह लिखोगे और चल के लिखें क्ली क्या करोगे फ़ी और चल के यह में आरचल में क्या होगा, limit होगा, x tends to k होगा, plus होगा, इस तरह से आ जाएगा, सभी बात है, तो देखो करना गए, जब हम यहां लिखते हैं क्या, x tends to 2 minus, तो इसका meaning क्या है, इसका मतलब क्या है बई, मतलब है कि x जो है, वो 2 से छोटा है, 2 के पास है, कितना, 1.9, 1.99, 1.3, 1.9 जो भी है, यह 2 तो कभी नहीं है, 2 कभी भी नहीं बनेगा, 1,2 से छोटा ही रहेगा, अब 2 से छोटा नमर जब है तुम यहां पुट करोगे, like 1.9, 1.99, 1.3 बार 9, 1.4 बार 9, जो भी आप यहां पुट करोगे, solve करके उसने कम हो जाना है, तो आपके आंसर में क्या बन जान यहां 4 लिखा होता हो तो, तो यहां 3.9 पुट करोगे, 3.99 पुट करोगे, जो भी नमर तुम यहां पुट कर रहे हो, वहां पर हमेशा एक कम आता है तो इस लिहाज से हम क्या बोल रहे है, यहां गर k लिखा हो तो तो इसका जो आंसर होगा, वो क्या जाएगा, k-1, बात स X का मलब क्या है? 2.1 या 2.01, 2.1 में यहां पुट कर रोगे तो 2 बनेगा, यहां 3 होता तो 3.1 वो 3 बन जाएगा, जो यहां लिखा होगा वही answer आजाएगा, सब्सक्राइगा, आप क्लियरली देख सकते हैं, हमारा LHL और RHL दोनों ही एक दूसरे के एकवल नहीं आ रहे हैं, तो हम क्या बोलनेंगे, F is discontinuous at x equal to 2 और जो हमारा greatest integer function होता है, this is, is discontinuous at x equal to k और k कोई integer है, याने की integral value पर हमारा greatest integer function discontinuous होता है, ठीक है, इसके साथ ही हो जाता है यहां पर समाप्थ, तो दोस्तों continuity में जो भी important question है भाई, मैंने आप लोगों को आज करवाए हैं यार, concept पिछले वीडियो में बता दिया है, और concept बताने के बाद बड़ा है, मैंने important question भी आपको यहां पर करवा दिया है, book के question भाई, आप सारे आ रहा, easy question है, उनमें आप लोगों को आप दिक्कत नहीं आएगी, कहीं डिक्कते आएंगे भाई, तो बता देना है, मैं एक अलग से separate वीडियो तुम्हारे ले फिर उसमें बना देता हूं यार, तो दोस्तों, अभी तक हम लोगों ने continuity पूरा ख़तम कर लिया है, continuity में जितने भी अच्छे concepts थे हम लोगों ने cover कर लिया है, सब कुछ हमने देख लिया है उसमें, जो important questions थे वो भी हम लोगों ने cover कर लिया है, अब बात आती है differentiation की, तो देखिए derivatives के जब हम बात करेंगे भाई तो मैं आप लोगों को बता दो, NCRT में बेटा 5.2 से लेकर 5.8 तका पूरा differentiation ही चलेगा, in fact, mislinis में भी आपको जो questions दिखेंगे न, वो भी differentiation derivatives के ही होंगे, अब देखो, यह जो derivative यह जो चीज है ना यार, यह आप लोगों को मालूप है, class 11 में भी आपने derivatives के बारे में पढ़ा हुआ है, पढ़ा है न, limits and derivative के नाम से एक chapter था, उसमें limits भी थी, derivative था, बहुत उने शायद नहीं पढ़ा होगा, और उनको में बोल तुम की भाई, अगर तुमने नहीं पढ़ा है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं यहाँ पर पूरा basic से रिवाइस करवाँ हूँगा, पूरा basic से करवाँ हूँगा यार, तुम पहली बार चैप्टर को पढ़ रहे हैं, दोसी बार चैप्टर को पढ़ा कोई tension वाली बात नहीं है, समझ में सब कुछ आएगा भाई, ठीक है ना, वरना पैंसे वापस, ठीक है, आगे देखते रहना है, और बीच भी में पॉस करकर करके भाई, खुद प्रैक्टिस भी करते रहनी है, क्योंकि मैं पूरा चैप्टर कवर कर रहा हूं इसमें, तो 5.2 के बाद NCIT के सभी कोशन करना तुम्हारी जिम में वारी है, तो कोशन भी साथ-साथ आप लोगोंने करते रहने हैं, यहने कि हाँ वन गो में पूरा चैप्टर देख लेए अट लोगों हमारा चैप्टर खलास, खत्म, ऐसा नहीं होना चाहिए भाई, प्रैक्टिस भी तो करोगे ने, सिफ वीडियो देखते जाओगे, देखते जाओ पूरिया भाई, तो देखे, डेरिवेटिब के हम बात करें भाई, तो देखो ऐसा है न, 11th क्लास में, slope के नाम से एक चीज आई थी, slope, अब slope का मतलब क्या है भाई, तो देखो ऐसा है न, derivative का मीनिंग ही slope होता है, इसले थोड़ा से इसमें मैं प्रकाश डालना चाहता तो यह एदम सीधी है, इसमें कोई डलान नहीं है, लेकिन मैं बोलूँ, थोड़ा सा इसको उपर कर दिया, तो अब आप डलान आ गई, डलान बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, ठीके ठी, पर ऐसे में फिर डलान करती जा रही है, तो बटा यह slope जो है बाई, slope, य और उसी किपट हम लोगों नहीं यहाँ पर चर्चा भी करनी है, तो दोस्तों यह जो बार बार में डलान वर्ड यूज़ कर रहा है, डलान मत बोलो यार, अब ना, slope बोलो भाई, slope, क्या, गणित की भाशा में क्या है बेटा slope, कि जब भी कभी कोई रेखा, एक सेक्सिस के parallel होती है, ठीक है, तो उसमें कुछ भी slope नहीं है, ठीक है, उसमें slope भाई कुछ भी नहीं है, लेकिन जैसी कोई लाइन थोड़ी सी टेड़ी हो जाती है न, तो भाई, टेड़ी होने के बाद, पक्का वो एक सेक्सिस के साथ कोई एंगल जरूर बनाती है, तो मेरे दोस्तों उस एंगल का क्या करना है, उसका अचार डालना है वाई, यह एक भी line जिसने x-axis के साथ एंगल बनाया, तो वो जो एंगल बना theta, उस theta का जो tangent होता है न भाई, tangent, 10 theta, उस 10 theta को हम लोग slope बोला करते थे, slope हमारा positive भी हो सकता है, slope हमारा negative भी हो सकता है, दोस्तों, जैसे इसकी हम बात करें तो यहां पर आप देखोगे अगर यह x है तो यह y है मैं कहूं कि x को बढ़ाओ तो y भी बढ़ जाएगा x को घटाओ तो y भी घट जाएगा तो इस प्रकार की यह जो रेखा बनी है इस रेखा का जो स्लोप है वो पॉजिटिव है जब भी कभी x और y के बीच मे direct relationship देखने को मिलती है ना भाई तो उस situation में हम क्या बोला करते हैं कि स्लोप positive है बात करें मेरे YouTube चैनल की बच्चों आपको मालूम है लाखों में करोडों में मेरे इंकम हो रही है क्योंकि आप लोगों की वज़े से लाखों करोडों में मेरे चैनल पे views भी आ रहे है तो दे यहां पर क्या है व्यूज और व्यूज और रेवन्यू के बीच में एक direct relationship है बात समझ मेरे दोस्तों ऐसे ही ऐसी मेरे दोस्तों कहीं बार क्या होता है कुछ function कैसे होते हैं वाई जैसे आप लोगों ने सुना होगा demand law demand law law of demand वो बोलता है कि यदि कभी भी किसी वस्तु की की प्राइस को घटा दो तो प्राइस को घटा दो तो कुछ हद तक उसकी जो quantity demanded वो बढ़ जाती है तो यहां पर आप इक्छी देखोगे कि X और Y के बीच में कैसा relation है वो एक inverse relation है और इस situation में मेरे दूस्तों हमारा जो slope है वो negative आया करता है यान कि X और Y के बीच में अगर direct relation है तो slope कैसा आएगा positive लेक मैं बलू कि X बढ़ रहा है और Y घट रहा है inverse relation है तो इस situation में slope कैसा आएगा negative आएगा तो slope कैसे calculate करते हैं सर सर 10 theta लगा लो कोई भी रेखा कोई भी line X axis के साथ कोई angle बना रही है थीटा तो जो थीटा है मेरे दोस्तों थीटा का tangent हमारे ले slope होता है अगर मैं आप से बलू कि इसी line के पर एक point आ जाए X1, Y1, X2 और Y2 तो यहाँ पर जो slope होता हो क्या होता है Y2-Y1 के upon में X2-X1 तो उस situation में आप Y2-Y1 upon X2-X1 लगा कर भी slope find कर सकते हैं और आपको मालू होगा इसी चीज़ को delta Y यानि change in Y upon change in X भी बोल सकते हैं सर कॉंसेट समझारों में आपको मालूम है इस बार देखो नॉम्बर दिसमबर में आपके एक्जैम जो होगा वन मार्कर कोशिन आपके पास आएंगा तो देखो हर एक चीज़ का घ्यान बटा आप लोग को होना चाहिए और जितनी बातें बटा बोर् अब मीठी गोलियां देना अच्छी बात नहीं होती है थोड़ा सा कड़वी वैक्सीन चाहिए चलेगी बटा अब वैक्सीन भी गावन हो इसका तो जैसे मैं आपसे बोलू वाई इक्वल टू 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 एक्स यह हमारे लिए एफ एक्स है वाई इक्वल टू एक तो वाई दो आप देख सकते हैं एक इस ट्राइब से स्ट्रेट लाइन बन जाएगी इसको थोड़ा अच्छा से बनाते हैं यार वन कॉमा टू यह एक्स और यह हमारे लिए वाई एक्स तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर जो है इस पॉइंट पर एक्स की वैल से क्या आपका वाई भी इंक्रीज हुआ या नहीं हुआ तो आप क्या बोलेगी है सिर्वाई इंक्रीज हुआ एक्स को इंक्रीज किया वाई इंक्रीज हो गया एक्स जीरो था तो य जीरो था एक्स को वन रखा तो य को टू रखा एक्स को टू रखा तो य को पोर रख द एक युनिट बढ़ा तो युनिट बढ़ गया तो यह जो पर युनिट चेंज है ना पर युनिट चेंज तो वह हमारे लिए क्या होता है उसी चीज को मेरे दोस्तों हम लोग क्या बोला करते हैं तो भाई लोग तो slope की परिभाशन अगर तुम से पूछ ली जाए तो कहीं साही टीचरस ने आपको क्या लिखवाया होगा In fact मैंने भी the rate of change in y with respect to change in x The rate of change in y with respect to change in x is called is known as slope और कहने वाले तो इस y को dependent variable भी बोलते हैं भाई वो कहने वाले हम ही है dependent variable और कहने वाले तो भाईया इस x को independent variable भी बोलते हैं independent variable फिर तुम बोले कि सरी यह क्या बला है तो बला कुछ नहीं है बेटा मैंने अभी आपको बोला ना कि अनुराग भाया का चैनल है, करोडों में वीव आते हैं, पिर आम टॉप क्लास चैनल हैं, हाजी, और जब करोडों में वीव आ रहे हैं, तो इंकम तो आपको मालूम हूँए बटा, कितना छाप रहे हूं गयार, पैसा ही पैसा, एक किस दिन में पैसा डबल नहीं है न बड तो वो जो amount है ना बिटा वो depend करती है इसके उपर यानि कि this amount is a dependent variable dependent variable and this view is a independent variable मैं variable क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि variable का मतलब ऐसी चीज़ों बदलती रहती है ये भी बदलेगा तो वो भी बदलेगा ये बदल रहा है लेकिन अपनी मड़ी से ये तुम पर depend करता है कि तुम वीडियो को देखूगे या नहीं देखूगे आगे शेयर करोगे या नहीं करोगे वो तुम्हारे उपर है तो वो जो view है वो क्या है independent है लेकिन उस view की बज़र से जो पैसा मुझे मिलेगा वो क्या है एक dependent variable है बात समझ में आ रही है वीडियो को अच्छा तुम्हारी बात करें वीडियो को पीटा आदा देखूगे तो कम नौलेज मिलेगी वीडियो को पूरा देखूगे तो नौलेज जादा मिलेगी तो तुम्हारी जो नौलेज है वो डिपेंड करती है कि तुमने इस वीडियो को कितना देखा है तो भ जाता कंजियूम करोगे तो बिल जाता आएगा कम कंजम्शन करोगे तो यह बिल भी कम आएगा है ना तो इस तरह से कहीं चीज़े होती है तो बटा मैं क्या बल रहा हूँ यानि dependent variable with respect to change in x तो यह हमारे लिए slope होता है change in y due to change in x पर unit change in y due to change in x इस x की एक unit में change हो जाने की वज़स से y में कितने unit का change हुआ वो तो हमारे लिए क्या था लेकिन दोस्तों दिक्कत क्या है ना यह जो concept है this is only applicable for a straight line only applicable for a straight line अब दुनिया में सिर्ट लाइन थोड़ी होती है दुनिया में सिर्ट लाइन थोड़ी है यार भाई हिंदुस्तान में अगर आप देखोगे जो कोरोना का जो ग्राफ था वो कैसे बड़ा भाई कुछ इस टाइब से आया मेरे खाल से ऐसे गया है ठीक है अचानक से तेट कती से बढ़ना शुरूआ फिर से चलता है मेरे खाल से वह भी कुछ इस तरह तो दुनिया में इस तरह कि कहीं सारी कर्ब्स हो सकती है कहीं सारी चीजों के लिए वैरिबल्स के हम बढ़ा सकते हैं इन फैक्ट हम साइन की बात करें साइन साइन यही तो होता है न साइन अब देखो साइन की खास बात क्या देखो यह तो इतना हिस्सा है इतने हिस्से में यह बढ़ रहा है एक्स को बढ़ाओगे तो वाई बढ़ेगा एक्स को बढ़ाओगे तो वाई बढ़ेगा नहीं इसके बाद वाई घट रहा है एक्स को ब उसमें slope क्या होता है? Positive होता है. यानि कि x increase, तो y भी क्या? Increase. लेकिन कुछ curve कैसी होती है? कुछ line ऐसी होती है, जिसमें क्या है? x increase, तो y क्या? Decrease. यहाँ पे slope positive, और यहाँ पे slope हमारा कैसा होता है? इसमें slope negative होता है. लेकिन जब हम curve की बात करते हैं, तो curve का slope कैसे निकाले हैं? curve का slope निकालना वेटा हम लोग को नहीं आता है. और यहीं पर ही मेरे दोस्तों, differentiation की उत्पत्ती हो जाती है. differentiation में मेरे दोस्तों, अच्छा, तुमारे मन में लिए सवाल आ रहा होगा, कि सर, आप बात कर रहे हैं, slope of a curve की, तो यह क्या बात होगी भाई? slope, slope तो straight line का होता है, curve का क्या slope होगया? तो दोस्तों, बोला जाता है, जब किसी curve की बात करते हैं, जैसे मैं बोलो कि मैं यहाँ पर slope जानना चाहता हूँ. तो देखो, सभी बात है, curve का ऐसे slope कैसे जाना होगे आपके अपके? हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक tangent बना दिया करते हैं. Tangent नीचे की तरफ आ रही है, तो इसका मतलब पका यह होगा, कि curve भी नीचे की तरफ आ रही है. अगर tangent अपवर्ड sloping है, तो आप देख सकते हैं, यह अपवर्ड sloping है, आप देख सकते हैं, यह जो सबसे lowest point है, सबसे lowest follow point, यहाँ पर जो tangent क्या बनेगी, वो parallel to x-axis बना करेगी. तो होता क्या है मेरे बच्चों, curve के उपर हर एक tangent कुछ ना कुछ बता रही है भाई, यह point यहाँ पर बता रहा होगा, यह tangent जो है downward sloping है, तो यह पक्का हमें क्या बता रहा है, कि curve नीचे की तरफ आ रही है, यहाँ पर tangent हमारा upward sloping है, इसका मुलब क्या है, कि पक्काट कर्व हमारी उपर की तरफ जा रही है, ऐसी, यहाँ पर जो tangent है, वो एकदम parallel to x-axis बना करेगा, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब होगा करेगा कि या तो curve अपनी या तो lowest point पर है, अपने top वाले point पर है, या पर curve का curvature change हो रहा है, कुछ इसर की बाते हैं, मतलब यह जो slope का concept बहुत ही wide concept है, यह जो हमें बहुत कुछ बताएगा, किसी variable की maximum value आप जानना चाते हो, उसको derivative बताएगा, किसी variable की minimum value आप जानना चाते हो बटा, उसकी जो value है वो भी अमें derivative बताएगा, कौन सी curve कब अपना रास्ता बदल रही है, कब उसकी graph में, कब उसकी curvature में change आ रहा है, वो सब हमें derivative बताएगा, तो मेरे दोस्तों यहीं पर ही हमारे derivative की उत्पत्ती हो जाती है और बोला जाता है कि बाई बोला जाता है कि जो delta y upon delta x है ना यह slope है यह slope है बाई डेल्टा y, डेल्टा y अपॉन में, डेल्टा x, यह तो slope है, यह बात आपको मालूम है, अब दोस्तों मैं आपसे कहता हूँ, कि यह जो डेल्टा x है ना, उसमें छोटा सा change करो, small change, और वो जो change होगा ना, वो 0 के बहुत close होगा. देखो दोस्तों, ऐसा है न, y equal to मैं कहूं कि fx है, यान कि यह मेरे लिए y1 है, मैंने आप से बोला कि इस x मेरे थोड़ा सा change करो, कितना change करो, थोड़ा सा, यान कि x को delta x बढ़ा दो, जैसे अगर मालो अभी आपका x2 है न, तो नया x कितना हो जाना चीए, वो 2.1 हो जाना ची हो जाएगी, y की value भी बदल जाएगी, और वो y जो y1 था, अब वो क्या बन चुका होगा, y to 1, देखो concept में ले जा रहा हूँ यार, ठीक है न, quotient बनाना बाइया आत का खेले भाई, जो lefty होगा, वो right hand से भी कर लेगा, ठीक है न, तो दोस्तों, मैं क्या कहरा हूँ, कि जो उस situation में हमारे सामने limit आ जाती है, तो मेरे दोस्तों, मैं आपसे क्या बोलता हूँ, इस delta y upon delta x की भी कुछ न, कुछ limiting value जरूर होगी, वो भी तब जब delta x क्या हो, 0 के बहुत, close हो, और इसको solve करके दोस्तों, जो answer आता है न भाई, वो क्या चीज़ होती है, वो होता है, slope of tangent, and slope of tangent, मतलब की बेटा, ये हमारी curve है, y equal to fx, और इस curve के इस point पर एक tangent बनी होगी, इस tangent का कुछ slope भी तो होगा न, बेटा, तो वो tangent का slope होता है, वो limiting value होती है, delta x tends to 0, limiting value की सीज़ की, delta y upon delta x की, ये जो concept है, ये differentiability का concept है, फिलाल अभी आप लोग इतने से काम चलाओ कि इसके आप लोग से आदे पॉने घंडे की एक वीडियो बनाऊंगा, बात समझ मेरी बच्चों, फिलाल अभी आपको ऐसे समझना है कि ये chapter के question आप लोग से बन पाए, और concept भी या भीजे में set हो जाए, तो concept क्या है, कि इसको solve करके जो answer आया करता है, वो slope होता है, किसका tangent का, यह तो था 10 theta, दूसरा क्या था, y2-y1 upon x2-x1, तीसा तरीक आप लोगोंने क्या देख लिया, delta y upon delta x क्या, उसमें limit लगा तो delta x transfer 0, तो उसको solve करके जो answer मिला करेगा, वो slope of tangent हुआ करेगा, और मालूम होँआप लोगों को, कि delta x tends to 0 है, नीचे delta x लिखा हुआ है, उपर delta y लिख delta y अगर आपको find करना है तो उसके लिए आपको y2 में से y1 घटाना पड़ेगा, और y2 क्या बिटा माले पास, fx plus delta x minus में fx, और इस value को जब आप यहां put करोगे, fx plus delta x minus में fx, और दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूँ, यह चीज जो है बिटा, यह slope of tangent तो है ही, इसी को बिटा हम लोग d y by dx के नाम से represent किया करते हैं, यानि कि मेरे दोस्तों, यह वो चीज है, जो 11th क्लास में थी, जिसका नाम क्या था, first principle के नाम से बिटा, इस formula को हम लोगों ने class 11th में पढ़ा था, और जितने formula थे ना, सब यहीं से derive हुए थे, साहिम का, derivative, cause का, 10 का, सब पिटा, अभी भी जो पढ़ा होगे, सब यहीं से derive होगा, but class 12th में पिटा, आपको बस इस formula का, याद होना चाहिए, quotient spin नहीं हुआ करेंगे, तो derivative क्या है, derivative का मलब होता है, किसी curve पर बनने वाले tangent का, slow, बात समझ में आरी दोस्तों, कहने वाले य change in y, with respect to change in x, the limiting value of the change in y, with respect to change in x, यह भी इसको बोला जा सकता है, तो दोस्तों, अभी तक में जो भी चीज़ में ने बताई, अब काम की बात स्टार्ट हो रही है, अब काम की बात स्टार्ट हो रही है, अब ध्यान से समझना मेरे दोस्तों, आपको बटा बता दू, तो y equal to fx है, x अगर बदलेगा, तो y भी बदलेगा, कितना बदलेगा, किस rate से बदलेगा, किस दर से बदलेगा, उस चीज़ को जानना चाते हो, तो बटा, उसको लिखने का एक तरीका होता है, वो तरीका क्या है, आप इस y का derivative करना चाते हो, x के respect में करना चाते हो, तो ल केने वाले बदलेगा, इसको y1 भी बूलते है, y dash भी बूलते है, ओर f dash x भी इसको बोला जाता है, fx का derivative यह भी लिख सकते हैं, यह भी लिख सकते हैं, यह भी लिख सकते हैं, यह सब नाम आप लोगों को याद रेने चाहिए भाई, तो दोस्तों, formula बटा, सबसे पहिला ज उसकी पावर एक constant है और हमें निकालना है dy by dx तो करें क्या सेर हमने पावर को उठा के आगे ले आना है पावर में से एक minus कर देना है और दोस्तों यही हमारा उत्तर है उदारणता है बिटा मैं आपसे बोलू x का square इसका derivative करो derivative क्या बता रहा है मतला बताता हूँ x square का derivative क्या 2x मैं आपसे बोलू बिटा y equal to x की power 10 y का derivative क्या होगा y का derivative क्या होगा तो आप लेके देंगे dy by dx होगा power को उठा के आगे लियाओ power में से एक minus कर दो बेजे में बाद set हो रही है कि नहीं हो रही है भाई आजी मैं दुबार सुदेगा यार तो मैं ऐसे नहीं समझ रहे यार y equal to x की power 100 dy by dx ची है यार 100 को उठा के पहले लेओ x की power 99 हो जाएगी मैं लिखता हूँ यहाँ पर आपके सामने सिर्फ x एक मातर मैंने x लिखिया उसके साथ कुछ और ही नहीं यार कुछ और ही नहीं उसके साथ मैं सर हमें चीए dy by dx का करे बहिया 1 को उठा के आगे लियाओ x की power में सिक मानस करता तो ultimately बचेगा कितना 1 सर याद रखिएगा इस अब दोस्तों यह तो समझी गए अब ज़रा सोचो कभी कुई constant अगर आपके पास आ जाए y equal to आ जाए 2 अर बोल दिया जाए कि बताँ अब इसका derivative क्या होगा dy by dx आप से पूछा गया है तो याद रखिएगा जो constant function होता है ना भाई वो कुछ ऐसा होता है यहाँ x यहाँ y origin तो y equal to 2 यानिकी इस तरह से लाइन से ले जाती parallel to x axis तो देखो यहाँ पर x0 तो y2 x1 तो y2 x2 तो y2 x3 तो y2 x कुछ भी हो y2 ही रहेगा x कितना भी बढ़ा तो घटा तो y ने 2e रहना है धीट है भाईया नहीं सुदर रहा है कितना भी मारो कुटो होते है ना कुछ बच्चे भीट हमारे ऐसे तो पड़ यह भी वही है कोई change है नहीं इसमें प्यार से समझाओ मार से समझाओ परिवर्तन कितना कोई परिवर्तन परिवर्तन की दर कितनी है भाई जीरो सर अगर मैं आपके सामने लिख दूँ पाई पाई तो पाई भी पेटा कोई constant है वेरिबल थोड़ी है पाई का derivative भी क्या जीरो जैसे पाई एक irrational constant है न मेरे दोस्तों ऐसी irrational constant कहीं सारे होता है यार एक constant e के नाम सी भी जाना जाता है य गए 0 तो दोस्तों constraint का derivative होता है 0 लेकिन अगर मान लो ना y equal to आजाए 2x अब आप लोगों को मालूम है आप लोगों को मालूम है x का derivative तो 1 होता है और और किसी constant का derivative 0 होता है लेकिन मितरों यहां पर constant के साथ variable भी आ गया तो यानिकीज का मतलब क्या है जब constant अकेला मैदान में कूछ जाता है लड़ने के लिए तो दोस्तों पिड़ेगा खलास हो जाएगा ठीक है लेकिन अगर कभी यह constant अपने साथ एक variable को एक हतियार को लेके जा रहा है ठीक है तो इस situation में बिटा इस situation में क्या होगा हतियार पे चोट लग सकती है उसमें change आ सकता है लेकिन वहिया इस टू का बाल भी बाका नहीं होगा भाई constant के वो बिटा कोई टेच भी नहीं कर पाएगा जो कुछ भी होगा किसके साथ होगा वो जो हतियार बनके बिटा वो जो वैरेवल जा रहा है ना उसका derivative बन हो जाएगा जैसे मैं बोलो मिटा मैं आपके सामने ल चार पहले और आगे एकस का क्यूब और मेरे दोस्तों इसी प्रकार से यांसर बन जागा चार ती है बारा एकस का क्यूब यह आंसर आगया भाई हमारा अच्छा अगर मालो कभी मैं आपके सामने लिख देता हूँ y equal to x square 4 x square plus 8 x plus में 10 और अब मैं आपसे बोलनों कि बता हो y by dx क्या हो का तो इस situation में क्या करें तो दोस्तों करना कुछ नहीं है जो चार है उसको as it is रहन दो जो x square है उसका derivative 2x 8 के साथ कुछ नहीं और x का derivative 1 और देखो बिटा यह hero और hero पंती बिटा समझारी वक्त constant अखेल है derivative 0 तो दोस्तों यह बात आप लोगों ने याद रखनी है यह समझ में आ गया हो तो मैं आपको लेकर चलोंगा आगया की तरफ कभी बिटा denominator में भी x आ जाता है डिनॉमिटर में वन भाई x पर हमारे पास आ जाए और बोलने बताओ भाई इसका derivative क्या होगा तो भाई सबसे पहले काम करो इस x को उपर ले जाओ अभी derivative किया नहीं है मैंने अब करूंगा सर सर डी वाई बाई दी एक्स पावर को उठाके आगे लिए आओ पावर में से ए लिए एक माइनस कर लो माइनस वन गडया तो बड़ए यह क्या बन गया माइनस का वन और यह ची डिनॉमिटर में आ जाएगी तो यह x की पावर 2 हो जाएगी यहार मैं आप से बोलो मिटा y एक्वर 2 है 3 की अपौंण में x की पावर 5 अब क्या करें हमें तो चींए d y by dx हमे सब्सक्राइब को पहले लिखा इसमें समझ में आ गया है अच्छा अब क्या करें अब यह बताओ और रूट एक्स दे दे तो क्या करोगे या रूट एक्स की जो पावर है ना पुछन नी दिख रही हूं रूट है तो क्या बन जाती है पावर को निकालो तो भाई पावर को ठाके आगे लेओ और पावर से एक मानस किया वन बाई टू से जब वन सब्ट्रेट करते हो न तो यह मानस का वन बाई टू आ जाता है और नेक्स स्टेप में बिटा यह चीज़ डिनॉमिनेटर में आ जाती है तो पावर इसकी पॉस्टिब हो जाती है और वन बाई टू इसको आप बिटा दुबारा से रूट एक्स लिख सकते हो तो दोस्तों रूट एक्स का जो डेरिव अब यह पिछली वाली स्लाइड में देखा था मैनस वन बाई एक्सकॉर स्टू याद रखना है यो डेरिविटिब क्या एक्स के रिस्पैक्ट में आप बोलेखे वन जिसका डेरियुमिनटिब कर रहे हैं उसके साथ दी लगा दिते हैं आपन में एक्सका डेरिविटिब अगर मानलो हमें कोशिन देती आ जाए कि बता हो या वन के अपॉन में रूट एक्स आ गया है इसवाट इनॉमनीटर में रूट एक्स है क्या करें तो करना कुछ नहीं है इस इस के एक्स की पावर 1 by 2 है इसको उपर वेजो उपर जाके पावर माइनस की 1 by 2 हो जाएगी और ड प्लस की 3 वाइट हो जाएगे और यह कुशनिया पर हो जाता है समाप तो दोस्तों मैंने आप लोगों को रहा एक फॉर्म्मा समझा दिया एक फॉर्म्मा मैं आपको अभी तक समझा चुका हूं कि कभी भी एक्स की पावर में n आ जाता है न मिटा तो उसका जो से डिराइव हुए है वह क्या है उनको पिटा मैं याप लिख जेता हूं और याद रहिए उन फॉर्मा को याद करोगा न पिटा तो मेरा नहीं आपका भला होगा ठीक है कि साइन एक्स का डेरिविटिव करो एक्स की रिस्पेक्ट में तो वह लोग आपका जो जवाब है वो क्या आना चीये? वो आना चीये? कोस X. मैं जूराइँ का डरीविटिफ क्या होता है? कोस का डरिविटिफ वो होता है मांजस का साइन एक्स मैं आपसे बलू आच्छे देखो साइन का कोस कौस का मांजस साइन दोनों एक जासे हो गए न? जिसकी शुरुवात C से होगी पीट उसके भार मानिस लग जाता है ओके सर, 10X का derivative तो दोस्तों याद रखिएगा 10 का derivative की जब हम बात किरते हैं तो देखो 10 का 10 तो रहे 10 का जो साथ ही होता है न यार सेक होता है तो यहां बनेगा सेक स्क्वेर एक्स और यह इसलिए गर मैं बहुलू कॉट X कॉट X तो कॉट X का derivative क्या होता है माइनस कॉसेक स्क्वेर एक्स ठीक है 10 का साथ ही सेक है कॉट का साथ ही कॉसेक है जिसकी शुरुवात C से हो रही हो माइनस उसके भार लगी रहा है ओके ठीक है सर ऐसे अगर मैं आपसे पूछ लूँ बताओ सेक X का भी कुछ derivative होता है तो भाई मिल्कुल होता है सेक X तो रहता ही है सेक का साथ ही कौन है 10 10 का सेक तो भाई साथ में इसके 10 X भी आता है मैं यह चीट पूछू की कॉसेक X का derivative क्या होता है कॉसेक X तो भाई कॉसेक तो लिखना ही है माइनस भी लगेगा सी से शुरुआत दूरी है वाई कॉसेक के साथ ही कौन है बेटा तो यह भी रहगा यहां प्यार यह याद रखना बच्चों प्लीस बच्चों याद रिख लेना यार ठीक है ना कॉसेक का हो जाएगा ऐसी एक लॉग X नाम से चीज है भाई लॉग X लॉग X के बारे में अगर आप लोगों को मालूम है तो बहुत अच्छी बात है नहीं मालूम तो मैंने सिर्फ लॉग X पर समर्पित लॉग X को समर्पित एक अलग से वीडियो भी बना रखी है मेरे इसी चैनल पर आपको दिख भी जाएगी अनुराग लिखकर लॉग लिख देना आगे अनुराग लॉगरित्मिक आपको वीडियो दिख जाएगी यार ठीक है आप उसको भी देख सकते हैं अधर्वाइस 5.4 पर लॉग के बारे में मैं डीटेल से चर्चा करूँगा अभी थोड़ी देर में मुलब चर्चा करूँगा ओके तो देखे लॉग X का जब हम डिरेक्टिव करते हैं बच्चों तो 1 by X पर आम यहाँ पर लिखा करते हैं यही एक exponential function नाम से चाहिए होती है जिसमें किसी constant A की power में X आ जाती है ठीक है और यह A भी जो होता है न यह कोई positive number होता है ठीक है तो A की power X constant की power variable तो पहले तो same लिखा करते है into में log A इसमें आ जाया करता है यह याद रखने है बड़ा है फॉर्मॉला ठीक है न एक की power X एक की power में X तो याद रखने है यह E मैंने आपको थुर देर पहले बताया था वेर E कोई irrational constant है जिसकी value 2.7183 होगी वैसे value तो इसकी 1 upon 0 factorial प्रस 1 upon 1 factorial प्रस 1 upon 2 factorial और ऐसी सौन चलते रहती है तो इसकी जो इसका expansion find क्या करते है बट वो आपको याद आखने की जुरूत नहीं पड़ेगी आपको यह चीज़ में याद रहनी चाहिए यार तो EX का derivative होता है भाई हो EX का EX ही रहता है तो दोस्तों अब ऐसे है ना यह कुछ formula मैं तुम्हारे सामने लिखवा दिये हैं अब इनको जो याद करना है ना वो आप लोगोंने याद करना है मैं अब इसके बाद chain rule बता रहा हूं यार फटा पट से इन फॉर्मनों को अभी अपनी copy में लिखो क्योंकि मैं बार बार slide नहीं chain करूंगा आप अपनी copy में सीना formula देखना और answer लिखना इसके जरत पड़ेगी वीडियो को pause करो इसको note करो फिर हम चल रहे है आगे की तरफ तो देखें दोस्तों chain rule के हम लोग शुरुआत कर रहे है chain rule chain rule क्या है वाई तरह उसी इचको बढ़िया से एक बार समझते हैं देखें chain rule जो है ना है थोर भहिया की थोर भहिया को जानते हो इन थोर भहिया के पास एक हतोड़ा है एक hammer ठीक है और यह जो hammer है भहिया इसको सिफ थोर भहिया ही चला सकते हैं इस hammer के जरिए इस हतोड़े के जरिए आप लोगों ने function को तोड़ना है अब अभी तोड़ना सीख रहे हो कुछ टाइम के वाग पर जोड़ना भी सीखोगे integration में ठीक है तो देखें बच्चों ऐसा है ना कभी कोई function पीटा आपके पास आ जाता है मैं आपके सामिल देता हूं इस टाइप का ठीक है तो यह आप आप क्लिरली देख सकते हैं यह जो अभी क्या चीज है जो पूरे की पावरर है वे फावर अभी क्या है वह 3 है तो ही हथोड़ा हुआ है यह चलेगा और ह्तोड़ा पेटा पहले बाहरी आवरण पर चलता है यह जो चीजिए बाहर है का मैं वहां चलेगा हाथ यूद चलेगा ही फिर फ Worksin पर उसके बाद कहना क्या चाहते हो, कहना ये चाहते हैं, कि power को differentiate करने के लिए ये फॉर्मा लगता है, x की power अगर n है न तो power को उठा के आगे लिया आते हैं, और power में से एक minus कर देते हैं, sin x का derivative cos x होता है, कभी sin x square आ जाए तो cos x square लिखेंगे, अगर sin root x आ जाए तो cos root x लिखेंगे, तो ये formula ये याद रखना पड़ेगा भाई, तो यहाँ पर भी देखो scene क्या है न, हमें करना है derivative, भाई लोग हमको तो करना है derivative, तो सबसे पहले बारी आएगी power की बाहर क्या चीज़ है, दोस्तों, बाहर जो चीज़ है, पहले उस पे हथोड़ा चलेगा, तो power को पहले लिखा, और power में से एक minus कर दिया, पावर को पहले लिखा और power में से एक minus कर दिया भाई, ठीक है, into में, multiplication में ही चलेगा, अच्छा देख लो, function के साथ कोई छेड़खानी नहीं, एंगल के साथ कोई छेड़खानी नहीं, बाद छेड़खानी पावर के साथ है भाई, उसको यहां लियाओ, उसमें से एक minus कर दो, इतना हो जाए, तो उसके बाद बारी sine की, और sine का जो derivative होता है बटा, वो होता है, और कॉस का, कॉस का एंगल से एक्स मत लिख देना है, और मैंने क्या बला, sine x का कॉस x होता है, तुम बेटा पावर को डिफिशेट कर चुके हो, तो sine x क्वेर का क्या लिखोगे, कॉस x स्क्वेर लिखेंगे भाई, बात समझे बारी है, एंगल जो उपर भाई नीचे रहेगा, अब जब इसका भी हो गया, अब किसकी बारी, अब बारी है एंगल की, और एंगल क्या है गाईज, एंगल है x स्क्वेर और x स्क्वेर का जो derivative होता है, वो होता है 2x, मैं मान के चल रहा हूँ, ये बात आपको समझे में आई, ये बात समझे में आई, तो हम चल लेंगे अगले की तरफ, आपको बोल दिया जाता है, और यहाँ पर दे दिया जाता है, अब लोग को only 1, एक्स दे दिया गया, और कुछ ने दिया, ठीक है, तो दोस्तों ऐसा है न, पावर, पावर क्या इसकी, 4 है, पहले पावर की बारी, 4 को पहले ले ओ, और पावर में इस एक, माइनस कर लो, देख लो, पावर के साथ छेड़ खानी करी है, और वो उमने कर लिए बटा, अब उसके बाद, अब बारी है, कॉस का derivative, कॉस का जो derivative होता है, वो होता है, माइनस का, साइन, अब एंगल क्या लिखूं, तो तुम बोलेगे, उपर क्या था, कॉस का एंगल एक्स था, तो निजए साइन का एंगल भी क्या रहेगा, वहना हर कोशन पे, हर कोशन पे chain रूर लगता है, यहां पर भी देखो chain rule लगेगा, कैसे, पावर कितनी है, one, पावर को पहले लिखा, पावर में से गटा दिया, पावर का होगया, अब साइन की, साइन का डरेटिव कॉस लो भाई, यह हो गया, अब एक्स का डरेटिव 1, तो देखो किसी नमबर की पावर 0 है, तो वो वन बन गया, वो वन बन गया, अल्टिमेटली बचा कितना, कॉस X, तो यह रीजन है बिटा जब पावर नहीं दिखे रही तो सीधा साइन का डरेटिव 1 नहीं पड़ती है, तो बच्चों, यह हो गया भाई हमारे पास, अब इसी चीज़ को पर थोड़ा सा और बहतरीन बना देते हैं, वाई, 10 रूट एक्स हमको दे दिया जाता है, 10 क्यों रूट एक्स हमको दे दिया जाता है, तो मितरों, सबसे पहले पावर की पारी, 3, 10, square, root x, देख लो, मैंने 10 के साथ कुछ नहीं किया, root x के साथ कुछ नहीं किया, पावर को पहले लिखा, पावर में से 1 माइनस कर दिया, अब पावर दिखना बंद, पावर नहीं दिखनी चीज़ी वाई तुम्हें, 3 दिखना बंद, ठीक है, अब जो है, अब य 10 root x है, तो मैं क्या लिखंगा, sec square root x, फिर इसका भी हो गया, फिर किसकी बारी, root x की, और मैंने वोला था, root x का derivative याद रखना, तो root x का derivative क्या होता है, वो 1 by 2 root x बन जाएगा, या कोशन या पर हो जाता है, sum up, ओके, अब कुछ कोशन देखो, ऐसे होते हैं, तो साइन, x square प पावर नहीं देख रही, हतोड़ा चलाना है, पावर तो हही नहीं, सीरा function पे हतोड़ा चलेगा, तो sine का derivative होता है, cos x square प्लस 1 ऐसी रहेगा, angle के साथ कोई छेट गानी नहीं, पहले भी बारी sine किये, तो sine का cos लिखती है, cos को कुछ angle भी होगा, वही होगा जो उपर था, x square प इसे कितने कर रहा होगे, जब तक समझ नहीं आएगा, तब तक कराएंगे, और मुझे मालूम है, तुम्हारे भीजे में ऐसे बात सेट नहीं होगे बिटा, तुम पेटिके मानोगे मेरे से, cos का derivative, minus का sine, cos का minus sine, angle सेम रहेगा भाई, angle सेम रहेगा भाई, अब उसके बाद angle क कि बारी, तो a constant है, x का derivative 1, b इसका derivative क्या हो जाएगा भाई, हो जाएगा 0, और जब फाइनली जो ची हमारे बस बचेएगी, मिटों, बचेएगे, minus में a, sin, ax plus b, एक और देखो यार, एक और देख लो, बच्चों ऐसे क्यों किर रहे हो भाई, question ने पिटा हमारे सामने, sin दे x है ना, तो पहले देखो, sin की power तो कुछ है नहीं, तो पहले तो sin की बारी, sin का derivative क्या हो जाएगा, sin का derivative हो जाएगा, cos एंगल सेम रहेगा, लो भाई, इसका derivative हो गया, अब cos की बारी, तो cos की power 1 है, cos है, फिर x है, तो सीरा cos x का लिख लो, यार, cos x का होता है, minus में, sin x, question, खत सम, टाटा, बाई-बाई, sec 2x देदिया, बैटा हमारे पास, sec 2x, तो देखो या, sec का होता है, sec x का होता है, sec x 10x, तो sec 2x का क्या होगा, power कुछ है नहीं, तो क्या लेखेंगे, sec 2x 10, 2x, या तो sec का हो गया, sec का कर चुके है, आप अब एंगल के बारी, तो एंगल में 2, x का 1 और कोशन क्या है या पर, कोशन इदर हो गया, finish, the end, ये भी खत्म, अच्छा सर, ये कोई अच्छा कोशन कराओ सर, बढ़िया, सुन दर कोशन कराओ सर कोई, लो गई, सुन दर कोशन में तुम्हारे सामने ले आता हूँ, तो देखो दोस्तों, ज्यानपुर वक्त देखेग अब पावर में से सब्ट्राइट करनो, लो भई, पावर का हो गया, पावर का हो चुका है, अब कॉस की बारी, तो कॉस का इंटू में, कॉस का डिरेटिव क्या होता है, माइनस का साइन, एंगल तो सेम रहेगा, भई, साइन स्क्वार एक्स, लो भई, कॉस का भी कर लिया, कॉस का मैनस sign angle frame रहेगा अब यहां देखो यहां पर यहां भी power भी है तो पहले power का करो 2 अब angle की बारी यह न है अब तो angle का derivative करना है तो पहले power का करो 2 sign की power 1 फिर यह भी हो गया अब sign की बारी cos x फिर sign का भी हो गया अब x की बारी x का 1 और दोस्तों ये है हमारा chain rule मैं मान के चल रहा हूँ chain rule आप लोगों को समझ में आ चुका है अब बटा हम लोग यहाँ पर देखेंगे product rule तो देखी दोस्तों अब हम यहाँ पर देखने वाले है product rule product rule क्या है वाई product rule है कि कभी अगर कभी हमें दो function multiplication में दिखाए देते हैं एक first function और एक है second function और दोनों multiplication में है और हमसे बोल दिया जाता है कि इसका derivative करो with respect to x first into second दोनों multiplication में है और हमें इनका derivative करना है with respect to x तो नियम क्या बीटा नियम यह है कि दूसरे function को ऐसे ही लिखो दूसरे को ऐसे ही लिखो और derivative कर दो पहले का फिर उसके बाद पहले को ऐसे ही लिखो और derivative कर दो दूसरे का तो दोस्तों यह एक नियम है और इसका अनुसराण ह हम लोगों को करना है यह नियम क्या बोल रहा है वाई यह बोल रहा है कि अगर कभी तो function हमारे पास आ जाते हैं इस type से अकर सिर्फ x square की बात की जाए sin x को चुपा दो सिर्फ x square की बात की जाए तो x square का derivative 2x होता है sin x का derivative cause x होता है यहां तो दोलों multiply में हैं ना तो आप ऐसे नहीं कर सकते हैं कि 2x into cause x लिखतो वो गलत हो जाएगा बई तो यहांबर क्या करना है किसी एक को first नाम दिया अगले वाले को second नाम दिया और हमको करना है differentiation with respect to x तो देखो y का derivative क्या हो जाएगा नियम क्या बोलता है दूसरे को sin x को ऐसी लिखा derivative करो पहले का पहले का derivative क्या पहले का derivative 2x प्लस अब क्या पहले को ऐसी लिखो याने कि x square को ऐसी लिख दो और derivative करो तो दूसरे का याने दूसरा क्या है sin x का derivative क्या होता है sin x का derivative हो जाता है cos x और यह question यहाँ बेश समाब तो जाता है कुछ common लेना चाहो तो ले सकते हो question एक और देखते है मान लीजिए question को थोड़ा बैतिन निमनाते है है थोड़ा सा और मैं आप से कहता हूँ sin square x into में 10 root x इस type से question आपकी पास आ जाता है ठीक है अब आप देख सकते है sin square x में power function angle chain rule तरीके से लगेगा पूरा 10 का सिर्फ 10 x नहीं 10 root x है root x है भाई तो देखो दोनों के वीछ नों multiply यह पिटा तो यह first हो गया और वह आपके लिए second हो गया तो differentiate करेंगे इसको with respect to x तो देखें y का derivative dy by dx निम क्या बोलता है दूसरे को ऐसे ही लिखो लो भई दूसरे को ऐसे लिख दिया derivative करो पहले का अब इसका derivative करना है भाई इसका derivative तो देखो पहले power का करोगे तोड़ा पहले 2 पे चलेगा 2 sin की power 1 x फिर sin का करो तो क्या बनेगा cos x फिर x का करोगे तो क्या बनेगा 1 खतम प्लस अब पहले को भईया अपने स्थान पर ऐसे ही लिख दीजिए और derivative कीजिए दूसरे का तो दोस्तो 10 root x का derivative करना है तो 10 की power तो कुछ है ही नहीं सिधा 10 का करता होगे तो 10 का derivative क्या हो जाएगा 6 square root x फिर root x का derivative करोगे तो क्या बन जाएगा 1 by 2 root x बात समझ में आ रहे है मेरे दोस्तों और ये question यहाँ पर हो जाता है समाप्त खलास जैसे प्रूडक्त रूल सीगा विटम लोगों ने ऐसी हमारे पास यहाँ पर एक question true लाम की भी चीज आएगी question true question true लाम की भी चीज आएगी question true में क्या होता है ना एक numerator में होगा एक variable denominator में होगा हमें करना है derivative हमें निकालना है d y d x तो क्या करें तो करना किया है तो दूसरे denominator को नीचे ऐसे ही लिखटो denominator को नीचे ऐसे लिखटो derivative कर दो किसका उपर वाले का derivative उपर वाले का ठीक है उसके बाद माइनस numerator को ऐसे लिख दो और derivative कर दो denominator का और upon में second function का whole square ये एक छोटा सा फॉर्म ना विटा जो आप लोगोंने follow करना है देख सकते हैं दुबारे से उपर वाला हब या first होगा नीचे वाला second होगा नीचे वाले को second as it is then derivative of first minus उपर वाले को फिर ऐसी लिखना है और derivative करना है second का फिर denominator का whole square जैसे example के तौर पर मेरे मित्रों समझिएगा मैं आप से बोलता हूँ उपर है ex नीचे है x square plus 1 और कहते हैं इसका derivative बताओ क्या होगा तो भाई लोग समझ जाओ ना उपर वाली जो चीज है वो first हो और नीच वाली जो पूरी चीज है वो हमारे लिख second है हमें differentiate करना ह है with respect to x करना है differentiate with respect to x तो दोस्तो y का derivative dy by dx y का derivative dy by dx तो नियम क्या बोलता है नियम कहते हैं नीचे वाले को ऐसी लिखो लो भाई x square plus 1 को ऐसी लिख दिया फिर derivative उपर वाले का करो तो लो भाई ex का derivative तो x का derivative तो x ही होता है माइनस अब उपर वाले को ऐसी लिखो उपर वाले x को ऐसी लिख दिया और derivative पर नीचे वाले का second का second x square plus 1 का derivative क्या हो जाएगा x square का हो जाएगा 2x 1 का हो जाएगा plus में उसी हो तो लिखने की ज़रूत नहीं है अब पॉंड में क्या करना है है second का whole square second यानकी x square plus 1 का whole square और ये question दोस्पन यहाँ पर हो जाता है समाप ऐसी देखो आपकी book में भी एक question है मैं वो करवाता हूं यार book में question है sin ax plus b upon me cos cx plus d sin ax plus b के upon me क्या है cos cx plus d और कहता है भाई कि इसका differentiation करो dy by dx निकालो तो क्या करना है यार क्या करोगे बाई question टूल लगाओ एक उपर एक नीचे differentiate करो इसको with respect to x y का derivative हो जाएगा dy by dx y का derivative dy by dx आप देखो नियाम नियाम जाने ध्यान परोग समझेगा denominator को ऐसे लिखना है denominator को ऐसे लिखती है derivative करना है उपर वाले का उपर क्या है उपर क्या है उपर क्या है दोस्तों हमने derivative कर दिया है अब बस इसके simplification का काम यहाँ पर रह चुका है मैं इसी चीज को एक बार दुवारा बता रहा हूँ नीचे वाले को ऐसे लिखा ऐसे लिख दिया उपर sign का derivative cos ax plus b फिर ax plus b a constant x का 1 तो only a बचे का b constant उसके साब कोई variable ही उसका 0 हो जाएगा तो सिर्फ a ही तो होगा इसका derivative तो देखो a लिख दिया minus numerator को ऐसे लिखा derivative denominator का करना है cos का होता है minus में sin cx plus d फिर cx plus d का भी करोगे तो c बन जाएगा upon में second का whole square आ जाएगा और यह question हमारा यहाँ पर देखो अब इसको आप simplify कर सकते हो बाई simplify कर सकते हो जैसे a को पहले लिख लिया cos cx plus d cos a x plus b यह माइनस और यह माइनस प्लस c पहले लिख लो sin a x plus b sin cx plus d upon में cos square cx plus d और यहाँ पर भी upon में cos square cx plus d उसके बाग भी आप यहाँ पर इस cos से यह power कर जाएगी तो a रहेगा cos a x plus b रहेगा upon में cos cx plus d रहेगा c sin a x plus b वह sign और यह cos बिल के बना देंगे 10 cos नीचे बच जाएगा और यह question यह आप रो जाएगा खलास हाँ एक आम और कर सकते हो इस cos को आप उपर भेज कर सेक लिख सकते हो और इसको भी आप उपर बेज कर सेक लिख सकते हो तो दोस्तों इसके साथ ही इसके साथ ही आपके 5.2 के जो first eight questions है first eight questions उन questions को पेटा आप लोग अपने आपब कर सकते हो बाई ठीक है अब मैं चल रहा हूँ पेटा 5.2 के एक concept है differentiability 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 इस concept के उपर एक detail वीडियो फॉर्मला की direction अगर है कैसे वी उप है बाद में कभी बनाऊंगो उसके उपर एक वीडियो ठीक है फिलाद भाई अभी आपको उसी फॉर्मला देखेंगे कि अगर मालो कभी y equal to fx है ठीक है और आपको बोल देगा कि at x equal to k पर check करो कि हमारा function differentiable है या नहीं है तो दोस्तों यह बात ध्यान रखेंगा जब differentiability देखो exam में 2013-14 में दिल्ली में question देखने को मिला था ठीक है और यह concept है उसके बाद से exam में आया नहीं है मैं बहुत ही कम आया है तो इसलिए इसको ignore भी किया जाता है पर मैं आपको चीजों का घ्यान होना जरूरी है चीज़े आपको पता होनी चाहिए concept भी छूटना ने चाहिए तो इसलिए क्योंकि इसके पर पूरी अलग से करी 45 मिट तक की वीडियो बड़ी है छात्राइश राइश डी इसट्री और आर और आरेश टी यह BTS ट्रिशनी होती है रोग लेंट केलविट यह है यहां पर राइफ हां डेरिविटेव राइई हो ता आ है आपने करना क्या है ले अ अनिन डॉन माइनस fx माइनस fk अपॉन में x माइनस k यह left hand derivative है same चीज वहाँ यूज़ दोगी यहाँ पर क्या है limit x tends to k plus fx माइनस fk अपॉन में x माइनस k ठीक है तो दोस्तों ऐसे है न यह दोनों चीज़े जब भी आपकी equal आएंगे तो हम बोला करेंगे function differentiable है और अगर यह दोनों हमारी equal नहीं आती तो हम क्या बोलेंगे function differentiable नहीं है तो देखे एक question बड़ा मैं आपकी सामने आपकी पेश करता हूँ जैसे आपकी book का यह question है modulus के अंदर x माइनस 1 modulus के अंदर x माइनस 1 और क्या बोल दिया जाकता है check differentiability कहां पर at x equal to 1 पे 1 पे हम लोगों को differentiability check करनी है तो दोस्तों यह जो 1 हमें दे रखा है ना पहले तो मुझे यह बताओ f1 की value क्या होने चाहिए f1 की value तो आप बोलने है 1 minus 1 answer कितना आ जाएगा 0 आ जाएगा हमारा f1 जो है 1 minus 1 हमारा answer 0 आ जाएगा अब देखो at x equal to 1 पे जो मारा left hand derivative होना चाहिए तो for my क्या लिखेंगा भी limit x tends to जब समझो जब मैं बोल रहा था at x equal to k at x equal to k x tends to 1 x tends to k minus था x tends to k plus था तो यहाँ पर जो k का काम कर रहा है वो k का काम 1 कर रहा है k का जो काम कर रहा हो कौन कर रहा है वो 1 कर रहा है तो formula में जहाँ पर भी k है उस k की जगह पर बिटा हम लोग को 1 पूट करना पड़ेगा तो देखोंगे क्या बन जाएगा x tends to 1 minus fx minus f1 upon में x minus 1 ठीक है मैंने formula में जहाँ पर भी k देखा उस k की जगह पर बिटा है मैंने इस 1 को पूट कर दिया अब देखें limit x tends to k minus x जाए वो एक से कम है x चाहे एक से कम हो या जादो use तो क्या करना है modulus के अंदर x minus 1 और f1 की value लोगों ने निकाल रखी है 0 upon में भी क्या है x minus 1 अब ही continuity का question है बिटा पूरा है limit का question है limit change करोगे तो limit change करना आपको याद होगा नई limit h tends to 0 x की जगह पर 1 minus h आजाएगा x की जगह पर 1 minus h upon में x की जगह 1 minus h minus का 1 तो देखें क्या होगा limit h tends to 0 1 से 1 कर चाएगा minus का जो h बचेगा बिटा नीचे भी minus का h बचेगा अब देखें उसके बाद यह plus का h upon में minus का h cancel होगे बिटा जो हमारे पास जो आया वो कितना आ गया वो हो गया minus का 1 यह है बिटा हमारी left hand limit यह LHL है वाई हमारे पास हमको इसी प्रकार से RHD भी चेक करना है RHD अब RHD के लिए क्या फॉर्ण है फॉर्ण सेम है या बस K वहाँ पे इधर minus था वहाँ पर यह K plus है K की जिगाए पर 1 आ जाएगा K की जिगाए पर पर हमारा 1 आ जाएगा तो देखो लिख सकते हैं limit पहले राइट है डेरिविटिफ फॉर्ण में वैल्यूस पुट करने भाई हों लिए हम limit X टेंट टू 1 plus FX माइनस F1 अपॉन में X माइनस 1 ओके X एक से जादा है और FX की बदे तो दे रखी है और यह तो 0 है limit अगर चेंज करोगे बिटा limit अगर चेंज करोगे तो नई limit आजाएगी H tends to 0 और X की बदे आजाएगा 1 plus H नीचे पर X की बदे आजाएगा 1 plus H ओके 1 से 1 कैंसल 1 से 1 कैंसल limit H tends to 0 उपर H नीचे H cancel हो पूरा बन गया 1 आप क्लिरली देख सकते है LHL-1 है और RHL-1 है तो हमारा LSD और RSD एक दूसरे के equal नहीं हा रहे है समक्या बोलेंगे भाई So F is not differentiable function जाएबल differentiable नहीं है कहाँ पर add X equal to 1 पर पर दो ही चीज़े चेट करनी होते है यह ध्यान है कि ना LHD और RHD ये दो चीज़े ही कोला निची है और देखो इसका graph ये graph देखो ना यार जो मारा modulus में X-1 का graph होता है देखो यहाँ पर देखो graph इसका कैसा होता है X 1 तो Y 0 एक line महा जाती है एक line यहा जाती है तो अब एक ची देख सकते है इस point से पहले line उधर को जा रही है इस point के बाद line उधर को जा रही है यहाँ पर एक चोज बिटा एक शाब एक नोक बिटा आप लगों को दिखाए दे रही होगी तो यह जो चोज जहाँ पर बनती है उस point पर हमारा function differentiable नहीं होता है बाकि differentiability के उपर एक वीडियो already मेरी पनी हुई है मेरी पिछले साल वाली जो वीडियोस है उसे playlist पर देखा है लास्ट में एक वीडियो की differentiability उसके उपर एक already वीडियो पनी हुई है यार तो कैसे कोई चीज आप कैसे यह concept डिराइब हुआ है तो आप उसका भी वहाँ पर देख सकते है आप उसको भी वहाँ पर देख सकते है बाकि ultimately याद फिर भी आपको ये दो formula ही करने है यार ये दो formula आपको याद करने है हाला कि same ही तो formula है बस हम minus है या plus है यतना अगर आप कर लोगे तो आपके differentiability के question हो जाएंगे last में book का एक greatest integer function वारा question रह गया होगा वो question भाई तुमारे हवाले है नहीं होगा तो भाई comment दरके बता देना कि सर हमसे तो बनी नहीं रहा है प्लीज करवा दो तो फिर मैं doubts की लिपिटर मैं अगले exercise की अगला जो concept दोस्तों वो हमारे पास आएगा हुआएगा explicit form and implicit form का देखें explicit form में क्या है यार explicit form में अब तक जितने question आपने की हो सब explicit form थे मतलब when one one variable one variable can be expressed one variable can be expressed in terms of other variable in terms of other variable otherwise it will be a implicit form केहने का मतलब क्या है बही मतलब एक सिंपल सा है मैं आपके सामने लिखूंगा y equal to x की पावर 10 plus x by 2 plus 1 यहां पर आप क्या देख पा रहे हो यह आप देख सकते हैं यह यह उसको express किया गया है in terms of x x की value पुट करोगे यहां पर तो आपको exactly y की value मिल जाएगी मत इस बात को मैं आपके सामने लिख देता हूं y equal to sin cube x x input करोगे तो आपको exactly y की value मिल जाएगी तो यह जो function है यह क्या है यह हमारे दिले explicit form है या फिर हम ऐसे भी कह सकते हैं x equal to y square plus y plus 1 y put करोगे तो आपको x मिल जाएगा तो यह क्या है explicit form ठीक है बट जब बात करते है implicit form की तो यहां पर क्या होता है यहां पर क्या होता है यहां पर x यहां भी है x वहां भी है इस टाइप से x यहां भी है x वहां भी है y यहां भी है y वहां भी है या फिर ऐसे समझो कि जब x की value put करोगे तो क्या exactly y की value directly मिल जाएगी आप लोगो मुझे से यहां 1 रखोगे तो y ही मिलेगा कुछ y square y क्यों भी स्टाइप से कुछ नहीं आने वाला यहां पर जब आप x put करोगे तो आपको y square plus y की पार 4 इस टाइप से कुछ एक नहीं equation मिला करेगी तो यह क्या है यह implicit form है मैं आपके सामले देता हूं x square into y equal to x plus y x यहां भी है x यहां भी है y यहां भी है तो यहां पर एक प्रकार से क्या हो गया है मैं आपके सामले देता हूं x square equal to x square equal to y plus 2 x minus 1 यहां भी आप देख सकते हैं भाई यहां पर भी variables का क्या और गहां मैश अप हो रहा है आपको x put करोगे तो exactly y नहीं मिलेगा अपको फड़ा solve करना पड़े कि तब y value मिल पाएगी एक variable दूसरे variable के terms में नहीं है तो इसमें बेटा अब हम लोग कैसे derivative find करें यहां तो derivative निकालना हम लोगों ने सीख लिया है बट यहां पर हम कैसे derivative को find करें वो चीज़ हमने यहां पर सीखनी है तो वही बात में आपको बिताता हूं जैसे कभी अगर मैं बोलू x square का derivative क्या होगा तो दोस्तों जैसे कि मैंने पहले भी बोला था फिर से बोलता हूं हर question पे हमें chain rule लगाना पड़ता है यहां x square है x के respect में derivative करना है तो chain rule के मताबिक पहले power का derivative होता है तो power को उठाके आगे लिआओ और power में से एक minus कर दो तो उ उसके बाद function इस x का derivative करना चाहिए x का derivative करना चाहिए x के respect में तो होता क्या है dx से dx cancel हो के ultimately बचता कितना है हमारे पास 2x बचता है बट बेटा दिक्कत के आ जाती है y square मैं बोलू y square का derivative करो x के respect में करो तो क्या करें भाई तो आपने बोलना है कि भाई power जो है पहले उसका derivative क किया जाएगा फिर y का derivative किया जाएगा x के respect में और कुछ बच्चों कि तुरंग क्या बोलते है हाँ बढ़िया n to 1 लिख दो 1 नहीं लिखना यार आपको y का derivative करना है तो लिखेंगे dy x के respect में करना है तो क्या लिख देंगे dx लिख देंगे y square का 2y फिर y का dy by dx ये खतम यान फ्लाइम है दो वैरेवल है एक्स वैरेवल है वाई भी वैरेवल है तो बच्चों नियम क्या है y को ऐसी लिखो दूसरे को लिखो प्रोड़त टूल वाई को एसी लिखो derivative x का करो x का derivative x के respect में तो दी एक्स वाई डी एक्स दो बण जाएगा plus फिर पहले क्या लिखो X को ऐसे लिखो, अब derivative Y का, Y का derivative X के respect में, तो मिल जागा D Y Y D X, यहाँ पर क्या हो गया, यह हो गया, खतम, खलास, ठीक है, तो अब कोशिल कैसे आएंगे हमारे पास, तो कोशिल देखते हैं, देखो कोशिल क्या है, find करो D Y Y D X, D Y पर D X find करना है, पहले पार्ट की बात करते ह हैं, पहले बात की बात करते हैं, X square plus Y square equal to X minus Y, यह हम गो दे दिया गया, और कह देता है कि बताओ हमारे D Y by D X क्या होना चाहिए, तो दोस्तों कोशिल हमारे पास आ चुका है, implicit form है, implicit form, तो आप differentiate करो, differentiate करो with respect to X, दोनों साइट differentiate कर रहा है यह उन लोग ने, तो देखो X square का derivative हो जाएगा, 2X, X का तो 1 ही होता है, X के respect में कर रहा हो न, ऐसी Y square का करोगे X के respect में क्या, 2Y, फिर Y का करोगे, D Y by D X, then X का derivative X के respect में 1, Y का derivative X के respect में क्या बनेगा, D Y by D X, differentiation दोनों साइट हम कर चुके हैं भाई, अब क्या करना है, हमेंच यह यह D Y by D X, तो जहाँ जहाँ पर आपको D Y by D X दिखाए दिरे न, उनको एकसाथ रख लो, 2 D Y by D X, D Y by D X को left में लेओ, plus का D Y by D X, right side में 1, 2X को right में भीज़ दो, minus में 2X, अब इन दोनों में देखो, D Y D Y by D X की जो value आजाएगी वो क्या जाएगी, 1-2X के upon में 2Y plus 1, बात समझ में आरी दोस्तों, यह question हमारे हैं पर क्या हो जाता है, यह हो जाता है भाई, sum आपको D Y by D spine करना था, तो answer में X और Y दोनों आपको दिखाए दे रहा है, तो जरूरी नहीं, answer अब totally X के terms में है, कभी X square minus X cube, ठीक है, और कहता है कि, find D Y by D X, X के respect में derivative यह Y का, ठीक है, तो तरीका हुई है पीटा, differentiate both side with respect to X, तो देखो X square Y, तो यहाँ तो आपको prudet tool लगाना पड़ेगा, क्योंकि यह दोनों यहाँ पर multiplication में है, तो इस हिसाब से पीटा, दूसरे को ऐसी लिखा, first X square का 2X, ओ first को ऐसे ही लिखा, फिर Y का करेंगे तो क्या जाएगा, D Y by D X, second as it is, first X square का 2X, then X square as it is, Y का D Y by D X, then उसके बाद Y square का derivative हो जाएगा 2Y, D Y by D X, और X cube का derivative हो जाएगा 3X का square, तो यह हमारा इसमें, अब यह दिफ्रेंसेशन हो चुका है, अब उसके बाद क्या करेंगे, पर D Y by D X का इसमें एक सत्रफ हो, जैसे X square D Y by D X, और यहां में D Y by D X, उसको लेफ्ट में लेऊ, minus 2Y, D Y by D X, right में minus 3X square है, और 2XY है में इसको right में बिल जाँ, minus 2XY, तो अब देखें इन दोनों में हमारा D Y by D X common, तो बनेगा X square minus 2Y, यहादो मैंस 3X square minus 2XY, और उसके बाग दी वाई पेट इस ठीए भाई तो कॉमन लेने के बाद हो कहा नहीं कुछ है इसको नीचे ले आओ उसके माईनस 3x² माईनस 2xy अपन में x² माईनस 2y कोशिन नियाबी हो जाता है कोई मिस्टेक हो वाहीeld के कर वाही है कि प्लस माईनस के करके क कोई मिस्टेक हो है तो माफ करदेना क्योंक का मालुम release train क्यों आफ का मालूम है इस ये तो इस। अका में स्टूदेश चुछ और गो कर रहे हैं तो क्या आफ की आपको निच्छ से फॉतीय हो लाइट के बीच में यहां भी लाइट है, सामने अकेला कैमरा है, उसके सामने लगातार बोलने में लगे रहे तो कुछ छूट जाती है, ठीक है, तो कोई चीज़ गलत हो जाए तो प्लीज माइन मत करना है, ठीक है, कहीं बार बना कुछ बच्ची हो जाते हैं, ग्यान देने कुछ भी दे सकता है, कुछ भी आ सकता है, ठीक है, अब करने दिफ्रेंटियेट विद रिस्पैक्ट टू एक्स, तो देको यहां क्या होगा, यहां पू लगाना पड़ जाएगा प्रोड़ टूल, y as it is, x square का करेंगे, तो 2x, फिर x square as it is, y का करेंगे तो dy y dx, ठीक है, y as it is, x square का 2x, plus x square as it is, y का dy y dx, फिर यहां पर, second as it is, x का 1, फिर x as it is, और y square का 2y साथ में dy y dx, equal to में, sin x का derivative, cos x, और वहां पर cos y का, minus sin y, यहां पर दवारा प्रोड़ टूल लगेगा, second as it is, x का 1, फिर x as it is, y square का 2y, फिर y का dy y dx, right side में sin x का cos x, cos y का minus sin y, फिर y का dy y by dx, तो I think अभी आगे जो dy y dx काउम लेने का काम है, जायद उसको आप खुछ से कर सकते हो, उसको विड़ में आपके हवाले छोड़ देता हूँ, कहता है, कि sin के angle में x y आ गया, और right side में 10 x plus में y आ गया, क्याता यह question है, बता इसमें dy y by dx हमारा क्या होना चाहिए, तो दोस्तों differentiate वही तरीका, बोच side with respect to, यह तो with respect to x चले गाई है, है ना, तो देखे, sin का cos x y, और यहां फिर angle का करोगे तो angle का करने के लिए भी आपको product लगाना पड़ेगा, तो देख उसमें क्या है, y as it is x का 1, x as it is, और y का dy y dx, 10x का हो जाएगा 6 x, 10x का हो जाएगा 6 x, और उस y का हो जाएगा dy y dx, अब देखे, यहां पर आप एक क्याम करोगे, इस y की multiply यहां कर लो, y into cos xy, फिर उसकी multiply यहां कर लो, x into cos xy, साबकी dy y dx, और right side means x square x, plus dy y dx, तो दोस्तों यहां पर आप आप लोग समझ चके होंगे, कि अब इसमें, और हमारा और उसमें, जो हमारे dy y dx, उसको हम लोग कॉम ले लेंगे, ठीक है, ठीक है ठीक है तो यह अब आप इसको आगे खुद से कर सकते हैं, तो देखो, यह implicit form वाले जो questions है, आपकी book में 5.3 में, पहले 9 questions की एक बार शगल, अगर आप देखेंगे, 8-9 questions होगे मेरे कहाल से, वो questions easily आप से सारे हो जाएंगे, असान-असान question है, ठीक है, जो ना हो, महग कर ले ना comment कर देने के सार, यह नहीं हो रहा, ठीक है, आप देखेंगे, अब जो अगला concept में न, derivative, derivatives of inverse trigonometric functions, भाई यह जो topic है, derivative of inverse trigonometric function, अभी chapter 2 है, chapter 2 आप सभी ने पढ़ लिया है, अगर नहीं पढ़ा है भाई, तो पढ़ ले ले ना यार, अब यह नहीं बोलूँगा कि हाँ, यह बिना उसके मेना मैं इसी करा देता हूँ, कराने लिए तो मैं करा दूँगा, बट स्टिल, आपको chapter 2 आना चीए, ठीक है न, chapter 2 के जो concepts है, वो differentiation पर दिखेंगे, यह integration में भी आप लोगो दिखते रहेंगे, chapter 9 में दिख जाएंगे, तो इसलिए chapter 2 को पढ़ो बटा, प्लीज आप लोग, एक chapter 2 के पर मैंने, एक 5R का प काफी improved debitter, ठीक है, तो देखें, अब क्या है न, trigonometric function में, कैसे होता है, एक होता है, trigonometric function, जिसमें y equal to sin x, y equal to cos x, y equal to tan x, इस दे रुखा होता है, और एक होता है, inverse trigonometric function, inverse trigonometric function, इसमें क्या होता है, y equal to sin लिखा होता है, यहां पर minus 1 लिखा होता है, ठीक है, sin, अब यह power नहीं है sin x की, sin के अपर यह minus 1 लिख inverse को represent कर रहा है, ठीक है, अब मतलब क्या है, बताता हूँ, देखो, यहां पर x का अमल होता है angle, solve करके y आता है, और यह y अमर ले क्या होता है, यह y होता है ratio, जैसे मैं बोलू, sin 5 by 6, तो clearly आप answer क्या बोल दोगे, 1 by 2, यानि यह angle है, यह अमल ले ratio 1 by 2 हो गया, पर जब यहां की बात करते हैं, यहां उल्टा सीन है, वहाँ पर x angle था, y ratio होता है, यहाँ पर x ratio होता है, और यह y हमारे लिए angle होता है, क्याने का मलबला, जैसे मैं लिख दो, sin inverse 1 by 2, तो सोचो, sin का ratio 1 by 2 है, तो ऐसा angle क्या रहा होगा, 30 degree, 30 degree आना की, pi by 6, ओके, ऐस ही, ऐसी मैं लिख दो, cos inverse, 1 by root 2, cos का ratio 1 by root 2 है, तो angle क्या रहा होगा, थाबल दोगे, pi by 4, तो इस तरह से हमारे यह होता है, inverse trigonometric function, अब इन से related कहीं सारे formula है, यह जो रत पड़ेगे, तो प्लीज बेटा, वह chapter भी पढ़ दो या, पायदे में रहोगे, तो अब देखो, ऐसा function है, जैसे sin inverse x, इसका भी तो कुछ derivative होगा, वो क्या होगा, उस चीज को पर लोग यहाँ पर जानना चाहते हैं, तो समझना बेटा करेंगे, कैसे, sin को उठा के left में ले आओ, sin y, right side में बचेगा x, sin को उठा के left में ले आओ, sin y, right side में बचेगा x, अब इसको differentiate करो, with respect to x, ठ sin y का derivative, cos y, y का derivative, dyy, dx, sin y का cos y, फिर y का करोगे, dyy, dx, x का derivative, 1, x के respect में हो रहा है, और यहाँ से dyy, dx की जो value आएगी, cos को लिएओ, इसके निचे, 1y, cos y, और आप लोग को पता तो, जैसे आप जानते हैं, sin square y plus cos square y, equal to 1 होता है, तो यहाँ से cos y की value में जा जाएगी, root के अ sin square y, तो में जाएगा, 1 upon root के अंदर 1 minus sin square y, तो देखें, आप के हैं न, sin y, sin y की value क्या थी, x थी, तो low y, formula बन गया, यहाँ गया, हमारे पास formula, कि sin inverse x का derivative यह होता है, अब जैसे यह किया भी दोगों ने, ऐसी आपको form में रखने पढ़ेंगे, याद, क्या हो, sin inverse x का derivative है, य यह क्या होता है, 1 upon root के अंदर 1 minus x square, ऐसी, cos inverse x, इसका derivative, same चीज़ है, same formula होई है, बस बाहर minus लग जाएगा, 1 minus x square, formula सेम है, बस बाहर minus लग जाएगा, यह, अब अब देखो, मानो 10 inverse आ गया, 10 inverse x, इसका derivative, तो इसका भी देखो, proof है, तो आप खुद करना भाई, formula ultimately याद, यह 10 है, ऐसी cot आ सकता है, cot inverse x, तो इसका जो formula है, वो क्या है, minus 1 के अपॉन में, 1 plus x square, यानि जो c से स्टार्ट हो रहा है, बाहर उसके minus लग रहा है, ठीक है, ऐसी अगर मानलो, sec inverse x आ जाए, sec inverse x, तो formula क्या है, 1 upon x, root के अंदर x square minus 1, ठीक है, और यही चीज़ भी देखर क्या हो आ जाए, cos x inverse x आ जाए, तो यह आप लोग को याद अखना पड़ेगा, बाकी इसमें कुछ condition का भी खेल होता है, बताएंगे किसी अलग वीडियो में, फुलार, ncrt में आपको उनकी जरुत पड़ेगी नहीं, ठीक है, ncrt के जितने question आप करेंगे, तो वहापे आपको दिक आप से क्या बोलेगा, कि y equal to sin inverse x, y equal to क्या है, sin inverse x, इसका derivative क्या होता है, तो simple जवाब देदो, 1 upon root के अंदर 1 minus x का है, खलास, अच्छा, यही चीज़े अगर मानलो आ जाता, बताएंगे, 10 inverse x का derivative क्या होता है, तो आप लोग जवाब क्या देदोगे, 1 by 1 plus x क्वार, इसका derivative करो, अब इसका derivative करो, अब इसका derivative करना है, तो क्या करोगे, 1 के अपॉन में, root के अंदर 1 minus, जैसे देखो, sin inverse x था x, तो यहाँ पर x का square हुआ, यहाँ sin inverse x का cube है, तो आप x cube का square कर दोगे, का निक खतम नहीं होगी, फिर x cube का भी करोगे, और x cube का क्या हो जाएगा, थरी x square हो जाएगा, अब question खतम हो गया, ठीक है, माल लो हमारे पास आ जाए, y equal to 10 inverse root x, यहाँ गया है, अब करें इसको differentiate करो, बताओ क्या आएगा, तो देखो tension वाली बात नहीं है, dy by dx पूचा गया है, ठीक है, तो 10 inverse है, तो जो क्या होता है, जब यहाँ x था, x था तो तो तुमने x का square लिखा, 1 upon 1 plus x square, यहाँ root x है, तो 1 by 1 plus, यहाँ root x का square हो जाएगा, कानी खतम नहीं होगी, उसके बाद root x की बारी आएगी, और root x का derivative होता है, वो 1 by 2 root x हो जाएगा, कोशिन अब यह खतम हो जाएगा है, अब इसमें देखो, ऐसा है न, कई बार इसकी power आजाएगी, sin inverse x square दे दिया, और इसकी भी power में दे दिया 5, इसको डिफ्रेंशेट करेंगे, दिखाओ भई, कैरे इसके बताओ क्या होगा, तो दोस्तों ऐसा है न, power जैसे 5 है, पहरे power क्या करो, power 5 को उठा किया के लिए हो, power हो जाएगी 4, तानी खतम नहीं होगी, अब उसके बाद, sin inverse करते हो, 1 by root के अंदर, 1 minus x square का square, तो उसके बाद, इस x square का भी करोगे, तो क्या बन जाएगा, तब एक 2x बन जाएगा, और अब ये कोश निया, खतम हो जाएगा, बालो ये ची होती, 10 inverse, 10 inverse x cube दे दिया, और पूरे की पाउर में दे दिया, 10, क्यारा, अब derivative, dy by dx निकालो, तो पहले power का करो, 10, 10 inverse x cube, पूरे की पाउर, 9, फिर, 10 inverse का करोगे, तो 1 by 1 plus x cube का square, फिर उसके बाद x cube का गरोगे, तो x cube का क्या, 3x square, और अब दोस्तों, ये कोशन अबारा फाइली कम लेनिया आपे, होवर हो चुका है, तो दोस्तों इस तरीके कोशन आपको देखेंगे, 5.3 में, बढ़ कुछ और हट के कोशन वीड़ा, आपको देखेंगे, वैसे माल लो कोशन आपके पास क्या सकता है, sin inverse, 2x, अब ये चीज़ा जाएगी, तो देखो, इसमें तरीका क्या है, एक तरीका तो क्या है, कि लो भई, 1 upon में root के अंदर, इस पूरे का whole square लिकलो, ठीक है, फिर बाद में, इसका करने के लिए, और शन टूर लगा लो, ये न, बट ये मैं तूर जाएगा, आपको formula of 2 tan inverse x, ये 2 tan inverse x का formula है, और आप बड़े easily इसका derivative क्या लिखता होगे, आप लिए भी होगे 2 tan inverse x का 1 by 1 plus x square, तो ये answer आगया, लगी जिसने नहीं पढ़ा है भाई है, वो क्या करेगा, तो भाई देख ऐसा है, पहले तो chapter पढ़ ले भाई, तो आप यहाँ पर आई हो, ठीक ह देखे ले बीटा, ऐसे है न, sin 2 theta का formula क्या होता है, 2 sin theta cos theta, एक होता है 2 tan theta upon 1 plus 10 square theta, cos 2 theta का formula होता है, 1 minus 2 sin square theta, 2 cos square theta minus 1, 1 minus 10 square theta upon 1 plus 10 square theta, एक है विटा हमारा, cos square theta minus sin square theta, ऐसी, 10 2 theta का भी formula होता है, क्या formula होता है, 2 tan theta upon 1 minus 10 square theta, यह चीह आपको माल लो है, इसके अलावा, sin 3 theta का formula होता है, 3 sin theta minus 4 sin cube theta, cos 3 theta का formula है, 4 cos cube theta minus 3 cos theta, और 10 3 theta का formula होता है, 3 tan theta minus 10 cube theta upon 1 minus 3 tan square theta, अब देखो, कोशन मैंने पीछला क्या दिया था, sin inverse 2x के अपॉन में 1 plus x square, यह तो था, 2x के अपॉन में 1 plus x square, और कोई condition विगरा नहीं है आगे, बस यही है, तो आपने करना है, यह चीज़ देर किये न, यह वाली जो चीज़ है, सोचो, क्या यह चीज़ किसी formula से match करती है, यह जितने formula में यहाँ पर लिखें, क्या किसी से match करती है, तो देखो, यहाँ पर क्या है, 2x के अपॉन में 1 plus x square है, तो यह चीज़ है, यह जो चीज़ है, यह इस formula से match कर लिए है, तो दोस्तों, आप क्या करेंगे, आपने करना ह यहां पे आप लोग करेंगे substitution, आप लोग put कर लो, क्या put कर लो, कि जो हमारा x है ना, वो 10 theta के एक बला है, देखो chapter 2 अगर आपको idea हो तो आपको पता होगा कि substitution क्या करते हैं, मैं इन्वर्स वाले questions में हो, तो देखो y क्या बन जाएगा, sin inverse 2 10 theta upon 1 plus 10 square theta, अब यह हो गया, sin inverse, अब यह जो चीज़, यह formula बन गया है, 2 10 theta upon 1 plus 10 square theta, क्या formula है, sin 2 theta, यह sin 2 theta का formula बन गया, अब यहाँ पर sin से sin कट जाएगा, only क्या बचेगा, 2 theta और 2, theta की value आपको यहाँ से, theta की value आपको यहाँ से निकालने पड़ेगी, 10 inverse x, तो theta की जो value निकलेगी बटा, 10 inverse x, तो यहाँ से देखो derivative भी निकाल जाएगा, 2 10 inverse x का, 1 by 1 plus x square, यह हो जाता है, यहाँ समाप, ऐसा equation और दिखते हैं, जैसे हमने यह equation किया, यसी मान लो, तुम्हारे पास आ जाता है, y equal to sec inverse 1 upon 2 x square minus 1, क्या था यह equation है, इसकी value को find करो, ठेक है, sec inverse 1 upon 2 x square minus 1, तो सोचो, यह 2 x square minus 1 क्या है किसी form में से match कर रहा है भाई, 2 x square minus 1, तो जहां तक मैं देख पा रहा हूँ, 2 cos square theta minus 1, है न, 2 cos square theta minus 1, तो यहाँ पर x की जगह पर हमारे पास होना चाहिए, cos theta, x की जगह पर होना चाहिए, cos theta, sec inverse 1 upon 2 cos square theta minus 1, राइट, अब उसके बाद, sec inverse 1 upon, यह बन गया, cos 2 theta, जब यह भी हो जाएगा, यह जो cos उपर जाएगा, sec 2 theta, और sec से sec cancel only क्या बचेगा, 2 theta, और theta क्या भई, theta हमारे पास है, cos inverse x, तो दोस्तों, y could बन जाएगा, 2 cos inverse x, और अब आप इसको differentiate कर सकते हैं, और differentiate करके बटा आप लोग को मिल जाएगा, यह हमारा answer हो गया, दोस्तों, यह हम लोगों का answer इसमें आ चुका है, तो जैसे यह है बटा, इस तरह के कहीं question हमारे पास हो सकते हैं, इस तरह के कहीं question हमारे पास हो सकते हैं, जैसे हम से कह सकता है, कि y जो है, वो है, sin inverse 2x, 1 minus x, और हमारा जो x है, वो बिलोग करता है, माइनस 1 by 2 से लेकर, 1 by 2 के बीच में, ठीक है, तो देखें, अब यह question हमारे पास है, हमें, देखो, यहां पर sin inverse 2x, और root के अंदर 1 minus x, पर रखा है, तो देखो, मैं यहां पर x की जगे, cos theta बूट कर देता हूँ, यहां पर sin theta, sin theta, तो sin inverse 2sin theta, root के अंदर 1 minus sin square theta, sin inverse 2sin theta, 1 minus sin square cos square बनेगा, और root के बार आके cos theta बन जाएगा, और यह चीज़ जो बिटा है, यह चीज़ है, यह sin 2 theta बन जाएगी, अब बिटा, थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगा, तो थोड़ा सा ना, इसके angle का भी खेल होता है, जो sin inverse होता है, उसका जो ratio है, वो minus 1 से 1 तो रहना चीज़े, लेकिन जो angle है, angle minus 90 से 90 डिगरी रहना चीज़े, यानि minus pi by 2 से pi by 2 रहना चीज़े, चाप्टर 2, चाप्टर 2 है, ठीक है, देखो, तो वैसे तो तुम्हें मालू है, कि कट जाएगा, 2 theta आ जाएगा, theta और theta हमारे पास क्या है, sin inverse x, तो देखो, थोड़ा से limit का भी खेल होता है, इस limit वाले जो condition वाले जो question होते है, इस condition है, इस condition वाले जो question होते है, इस के लिए में एक अलक से separate video बनाऊँगा, और सभी condition वाले questions को मैं उसमें cover दरूंगा है, अब बाकि इस question की जैसे बात करें, तो देखो, आपने x के जगे sin theta रखा है, आपने x के जगे पर रखा है, sin theta, राइट, अब देखो, sin theta जो है, व मैनस का pi by 6, यह मैनस का pi by 6 हो गया, और यहाँ पर क्या चीज़ आ रही थी, 2,3 टादी मिटा, तो 3 हो के multiply 2 से करो, तो यहाँ 2 से multiply करो तो pi by 3 बन जाएगा, और यह मैनस का pi by 3 बन जाएगा, तो देखो, sin के लिए नियम होता है, कि वह मैनस 90 से लेकर, प्लस के 90 तक ही रहना चाहिए, अब यह मैनस 60, यहाँ प्लस का 60 है, प्लस 60 यह रहा, मैनस 60 हमारे ले यह रहा, बताओ, इस first quadrant में भी है और fourth quadrant में भी है, तो यानिकि जो 2 थीटा है, वो अपने, अपने जो उसका जो एंगल का नियम है वेटा, उसके अंदर वो पुरा उस interval में लाई कर रहा है, ठीक है, मैनस 90 और 90 के बीच में रहना चाहिए, तो बिल्कुल है, मैनस 60 और 60 के बीच में भाई, ठीक है, तो दोस्तों, यानिकि हम यहाँ पे साइन इपर साइन 2 थीटा के जिए 2 थीटा लिख सकते हैं, लिग कही बार क्या हो जाता है, कुछ कोशिन में भाई, कंडिशन हम समझिएगा, कौट इंवर्स देता है, एक यह कोशन आगया हमारे पास, ठीक है, और कंडिशन वगार कुछ दे नहीं रखी है, तो ठीक है, आप तो वहिया जैसे कर रहे थे, आप देखिए, टैन 3 थीटा का एक फॉर्मला है, टैन 3 थीटा का एक फॉर्मला है, 3 10 थीटा मै तो एक की जगे पर रहे भाई, वो 10 थीटा होना चाहिए, तो देखो क्या बन जाएगा, कौट इंवर्स, 3 10 थीटा मैनस 10 थीटा अप उन 1-3 10 स्क्वार थीटा, यह चीज़ने के लिए यह यह बन गया, कौट इंवर्स, इस दे फॉर्मला ऑफ 10 3 थीटा, आप देखिए, अब यहां क्या गड़-बढ़ रही है, हिहां कौट से 10 चैंसल ही नहीं हो रहा, तो अब यहां बहर लगाते हैं, यह जुगार लगता है वो 10 को हम बदल दिया करते है, 90-3 थीटा, तेन 3 थीटा को क्या लें दिया, कौट 90-3 थीटा, अब आप देखिए, कौट से कौट कैं इसमें 3 theta और यह value आ चुकी है y की और y एकोल टो पाई बाई 2 माइनस 3 और theta की जगे बेटा हम यहां से लिदेंगे 10 inverse x 10 inverse x और अब आप derivative कर सकते हैं इसका dy by dx पाई बाई 2 का हो जागा 0 3 10 inverse x का हो जागा 1 by 1 plus x का square तो clearly दोस्तों यहां पर समझ सकते हैं बाई chapter 2 का इस्तमाल आ रहा है बाई chapter 2 में जो technometric functions हैं उनके जो domain range का use बटने यहां पर आ रहा है ठीक है तो chapter 2 आपको आना चाहिए यार ठीक है तो यह exercise बटने यहां पर हमारी समात ह हो जाती है 5.3 हम लोगोंने पुरी खदम कर ली है उसकी जो concept से हम लोगोंने cover कर लिया है अगला जो concept वह है 5.4 log and exponential तो दोस्तों अब हम चलेंगे अगली exercise की तरफ और अगला जो concept है जो हम लोगोंने बढ़ना है derivative of logarithmic function and exponential function log और exponential की बात पर हम यहां पर करेंगे जादा कहरा हैं भी नहीं जाएंगे वही लॉग के उपर आला कि मैंने एक separate video बना रखी है कि लॉग का meaning क्या होता है और लॉग में क्या क्या होता है exponential के उपर भी बिटे मैंने उसी वीडियो में discuss किया हुआ है logarithmic function देखे जितनी जरूरी बाते हैं वह सम मैं आपको बताऊ देखे बच्छों यारी fx भी आप कह सकते हैं इकोल टू लॉग होगा x होगा और यहां बेस में छोटा सा छोटा सा एक लिखा जाता है ठीक है और बोला जाता है कि where this x should be greater than 0 0 से बड़ा होना चाहिए a भी कोई positive number होता है जो की 1 के equal कभी नहीं होता है 1 के equal यह कभी नहीं होता है तो दोस्तों यह होता logarithmic function है अब यहां पर meaning क्या है mean यह भाई कि y एक ऐसा number है जो इस a की power में जाके x answer देता है मतलब क्या है समझा जरा मैं आप से बोलू log लिखा हुआ है base में लिखा है 2 इधर लिखा हुआ है 8 ठीक है अब बताइए 2 की power क्या रख दी जाए जिससे की answer 8 आ जाए 2 की power में 2 की power में क्या रखू की answer 8 आ जाए तो आपको answer मालूम है इसका जो जवाब होगा हो जवाब होगा 3 जै है टू की power में ची रखोगी तभी तो answer 8 बनता है न यार टू की power में ची पावर में च sekarang क्या है गाए एक का कि यह मैं लिख देता हूँ 3 और यहां लिख देता हूँ 9 तो बच्चे छूटते इसका अंसर 3 लिख देते हैं भाई 3 इंटू 3 नहीं करना यह सोचो 3 की पावर में क्या रखें की अंसर 9 बन जाए 3 की पावर क्या रखें तो आपका जवाब क्या हो जाएगा 3 की पावर 2 रखोगे ऐसी अगर मैं आपसे बोलू मैं आपसे कहूँ बिटा कि हमारे पास यहाँ 5 यहाँ देदिया 125 5 की पावर क्या रखें कि 125 बाजए तो आपके जवाब सिंपल होना चाहिए 3 5 की पावर 3 होगी तभी अंसर 125 आगा तो लॉक जो बैसी की पावर को रिप्रेजेंट कर रहा है ठेके ना बेस की पावर को रिप्रेजेंट कर रहा है अच्छा देखो इसमें अगर मैं आपसे बूल दो बिटा कि लॉग यहाँ 10 है इधर 1 है 1 तो बड़ा 10 की पावर क्या रखें कि 1 आजाए तो इसमें आपका जवाब होगा यार, आपका जवाब होना चाहिए कितना, 0, तो log 1 की value 0 होती है भाई, ठीक है, ध्यान एकना इस बात को, अब कोशन दिरा देखना है, log, यहां 10 लिख देता हूं, यहां 100 लिख देता हूं, 100 जो मैंने लिखा है न, वो denominator में लिखा है, तो इस ठीक है, अब बताओ, 10 की power क्या रखें की, 10 की power minus 2 आजाए, तो clear है भाई, minus 2 रखने बड़ेगा यहां पे तो यार, ठीक है न, 10 की power अगर आप minus 2 रखेंगे, तो 1 by 100 ही तो आएगा, यानि, आंसर इसका क्या हो गया, minus में 2, तो आप इचे देखोगे कि log है, वो positive भी आता है जीरो भी आता है, negative भी आता है, सब आता है, ठीक है, अच्छा, यह इचे अगर मैं बोलता हूँ कि log यहां पे 5 है, यह भी log हमारे पास 2 है, और यहां 0 है, तो क्या 2 की power में कभी कुछ भी रखकर, आंसर 0 आ सकता है, तो आप उलेंगे, यह नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता 2 की power को यह positive number रखोगे, तो 2 आएगा, 0 रखोगे, तो 1 आएगा, negative रखोगे, तो 1 by 2 point में आएगा लें, 0 कभी answer नहीं आगा भाई, 0 कभी नहीं आगा, तो यह तो हम क्या लिखती है अगरेंगे, यह non defined हो गया, ठीक है, और ऐसी अगर मैं आपसे बोलता हूँ कि 2 है, यहां कि लॉक की हाँ, एंगल में बिटा, कभी आप लोगोंने न, negative number नहीं रखना है, 0 भी नहीं रखना है, 0 से बड़ा ही number रखना है, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा, तो मेरे दोस्तों, हम लॉक की बात कर रहे थे भाई, लॉक X, तो यह Y जो है, यह तो कुछ भी हो सकत है, ठीक है, A के लिए condition का है, A positive होना चाहिए, और A1 नहीं होना चाहिए, तो यह तो हो गया log, अब log भी ना बच्चों, इस log की कुछ properties हैं, जो आपको याद रखनी है, देखो derivative पर आउंगा, लेकिन इसके अलावा भी काम की बात हैं, आपको पता होनी चीना है, तो वह मैं पता रहा हूं, देखो properties कहीं सारी हैं इसकी, ठीक है, अब उनके proof नहीं बताओं का भाई, प्रूफ के लिए मैं कहा रहा हूं न, log के पर एक अलग वीडियो बना रही है, उसको देख सकती है पुरा यार, ठीक है, फिलाल जब properties आपको याद हो नीची है, वो क्या है, एक property ह data, कि log हो, x, y, z हो, तो क्या करना है, तो log x, आपने log न, इन तीनों के साथ लगा देना है, log x, plus log y, plus log z, यह जो log है, इन तीनों के साथ पहुंच जाएगा, ठीक है, अब बीच हो सब के plus आजाएगा, यह चीज़ में अगर मान लो, यह चीज़ में अगर मान लो, x into y के upon में जाएट होता, तो यह आधर को simple, जो multiplication में हो, प्लस करो, log x, plus log y, जो denominator में है, उसको आप लोगों ने माइनस करना है, जो numerator में उसको प्लस करना है, जो denominator में उसको माइनस करना है, अच्छा, यह ध्यान रखना भाई, इस चीज़ को, इस्तमाल होगा, यूस करेंगे, तब ही और नहीं लिखा उता है, ठीक है, log x की पावर में n, देखो, log x की पावर में n है, log का angle x, इसकी पावर, अच्छा, इन सब के base में कुछ हो सकता है, ठीक है, इन सब के base में कुछ भी हो सकता है, ठीक है, a, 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 तो यह मैं लिखनी रहूं, तो होगा कुछ ना कुछ जरूर ल में यह तो ऐसी रहेगा यार, ठीक है, एंड पहले आ जाता है, ठीक है, माइनस मत कर दिना है, डेरिविटिव नहीं कर रहे हैं, अभी बस लॉक की प्रॉपर्टी है भाई, ठीक है, यह हो गया, यह याद रखोगे भाई, आप लोग इसके लाबा और क्या याद रखना है, अ तो इसको उठा के निचे लेओ, तो 1, log, b, a, यानिकी reciprocal करते हैं, उल्टा करते हैं, तो यह b और यह आपस में interchange लेंगे यार, ठीक है, चलो सार, यह भी याद रखोगे, अच्छा, कभी मान लो, मैं बोलो कि log के basement, a है, इदर x है, और तुम चाहते हो कि यह a यहां से हट जा लुग, b, बेस में a था, लुग, a से डिवाइट कर दो, log, a से डिवाइट कर दो, दिवाइट कर दो कि तुम्मारा काम हो जाएगा, फिर तुम हो लες कि सिर बेस चेंज किया, log, s डिवाइट किया, बाई, इसलिभाइट किया, मैं मान लो, यहां पर a निछाथा, मैं इसको change करना चाहरा हूँ, मुझे base में 2 नीची, मुझे base में e चीए, तो क्या करूँगा, मैं log 2 से divide कर दूँगा, अब इसके base में e मान लिया जाएगा, और इसके base में e मान लिया जाएगा, मालों तो पर base में 5 चीए, तो लिख लो, यहाँ भी 5 लिखोगे, तो यहाँ पर भी 5 लिखना पड़ेगा, यहाँ 6 लिखोगे, तो यहाँ पर भी 6 लिखना पड़ेगा भाई, ठीक है, तो यह change करने के लिए नियम है, इसके अलावा एक जो चीज़ बुटा जो बहुत ज़्यादा यूज़ होगी, वो है, a की पावर में log x हो, इस base में भी a हो, ठीक है, तो इसका answer x होता है यार, यह चीज़, e की पावर में log x हो, बस, कुछ नहीं लिखा, तो मानते हैं, base में e है, तो यह भी किसके एकुल होता है, x, इसका बहुत दिस्तमाल किया जाएगा, भूरी बारवी क्लास में, यह जब प्रॉपर्टी में लिखवाई है ना, बहुत ज़्यादा, e की पावर में log x में x होता है, और a की पावर में log x में x होता है, यहाँ, base में यहाँ e होना चीए, अगर यहाँ e होना चीए, यहाँ e होना चीए, यहाँ e होना चीए, इसको याद रखो, ठीक है, इसके अलावा, पता होना चीए विट आपको, मानलो अगर मैं लिख दो, log e, base में e, तो इसकी value क्या होगा करेगी, 1 होग करेगी, log, log 1 है, base में e है, तो इसकी value 0 होगा करेगी, बागी log table होगा रहा है कि 12 ग्लास में हमें कहीं पर भी जुरत नहीं पढ़ने वाली, ठीक है, अच्छा, एक लास बात और या देख ले ना, दुनिया में ना, लोग जो होते हैं न, दो परकार के हैं वाई, log जो होते हैं वाई, लोग जो तो दो परकार के हैं, एक कौन सा log है, एक है यार, कॉमन लॉग ठीक है ना एक कौन है बिटा नैच्रल लॉग ठीक है यह दो लॉग की बाद हो रही है विसले लोग भी दो प्रकार के हैं एक जो वीडियो देखकर लाइक कॉमेंट वेगर कुछ नहीं करते हैं अच्छी भी लगती है समझे में सब आ रहा होते हैं मजा आ रहा ह लेओ देख लेना भाई ठीक का लागा लेना फिलार स्कीव दोप्रकार चोंड नैच्रल लॉग में क्या हुआ हां में क्या हूआ करता फिर तुम बोलो जो सरे ए क्या चीज है भाई जैसे पाई एक इरिशनल कॉंस्टेंट है पाई वैसे एक इरिशनल कॉंस्टेंट मैंने तो भाई इसकी वैल्यू याद रखी है 2.7183 ठीक है और रखने वाले जो होशयार बच्ची होते हैं बहुते तीज बच्ची जो होते है कि अब यह तो कभी ताउशयार रहा हूँ लेकि इनोने एसके याद कर रहा होता है 1 upon 1 factorial 1 factorial plus 1 upon 2 factorial plus 1 upon 3 factorial and so on इसकी इसकी इस तरह सी यह वैल्यू याद रख रही होती है ठीक है यह आया कैसे है इसके लिए टेलर थीवरम में इस्तेमाल किया गया भाई जो कि हमारे स्लिवस का दूर दूर तक अभी कोई हिस्सा नहीं हो ठीक है लेकिन टेलर थे ओरन के जरी यह विटर टेलर एक्सपेंशन के जरी साइन कॉस्ट एन सब के यह है स्टेयर चीज बन के हैं भघंण है कि यह कभी यूज करेंगे थो पूरी हमारी सले के पूरी कट्र में बारी एम कि बड़ना आए अगर वहलेबर कुछ नहीं लिखा वे फेन कुछ नहीं लिखा तो इहिं माना जाएगा पस्थ और कुछ और अ तो बेस में लिखना पढ़ेगा वाई 2 है 3 है 4 है 5 है तो सर इस लॉग का कहर सुनमाल होगा वाई यह वाला जो लॉग होटे नहीं आपने देखा होगा physics में, chemistry में, statistics में, business mathematics में बिटा यह ना इस लॉग को calculation के लिए for simplification of calculation simplification simplification क्या है कि उसको भी use करेंगे बट जैसे तफ कालिविशन जैसे मैं आपसे बोलू कि 2 की पावर x जो है वह 16 के एक वला तो आप बड़े इसका जवाब दे सकते हो कि हाँ वह एक्स जो होगा वह 4 के वला होगा तो आप बड़े इसली बोल सकते हैं कि हाँ एक्स जो होगा वह 5 के एक वला होगा लेगी नहीं ही चीज़ में बोल दो टो की पावर अब कि तुम चाहते हो कि बेसमें 3 रख लो मैं चाहता हो कि बेसमें 10 लिख लो कोई और चाहता है कि बेसमें 5 लिख लो अब किस की बात माने भाई तो एक स्टेंडर्ड सेट कर लिया गया कि भाई ठीक है लड़ो मत अपस में हर किसी को अब से बेसमें क्या रखना है 10 ही रखना है, इसके लगा और कुछ मत रखना है, ठीक है, रखलोगी तो खुद परिशान डोगी, परिशान क्यों रहो कि, देख बड़ा, x तो पहले आ जाएगा, x पहले आ जाएगा, क्यों पहले आ जाएगा भाई, इसलिए पहले आ जाएगा, क्योंकि अभी हमने एक प्र यहां बेस में 10, यहां बेस में 10, ठीक है, अब यह जो लॉक 17 है न, इस लॉक 17 की वैल्यू चे होती है वो टेबल के थूरू देखनी होती है, और वो टेबल जो बनी वही है, मैंने क्या बला, इसके बाद में डिवाइड कर दोगे और तुमारा आणसर आजाएगा यार, वैसी बिटा, क्या होती है न, टेबल के जरिये भी आप लोग लोग देख सकते हो, और जो सिंपल जो कैल्कुलेटर होता है यार, जैसे आपने से कहीं सारी कॉमर्स ट्रीम पर बच्चे होंगे, आ आपको लॉक की जरुत पड़ीगे, तो जो कैल्कुलेटर जो होता है वो साइंटिफिक कैल्पुलेटर एक्जाम में अलाओड नहीं होता, तो जो जो जरीए भी बिटा हम लोगों किसी भी नुमर का लॉक्पाइंट कर सकते हैं, जैसे यहां यहां पर आपके बूल दिया करना है और यहां पर एसे रूट वह रहना सब चील बन रखे होते हैं, तो जिस भी नूमर का लॉक्पाइंट निकालना है, जिस भी नूमर का लॉक्पाइंट चाहते हो, आपने करना क्या है, रूट प्रेस कर देना है, नाइंटीन टाइम्स, बाइनस करना है वन और मुल्टिप्लाई कर देना है तू तू सेवन सिक्स नाइन फाइंट से, इस ट्रिक के जरीए बिटा आप लोग किसी में नमबर का लॉप माइंट कर सकते हैं, देखो मैं फाइंट करके दिखाता हूं, मैं आपको फाइंट करके है तो कैमरा हमारा थोड़ा सिंपल सा है ना, इसलिए थोड़ी सी फ्लिकरिंग होगी वही है, समय के साथ बिटा थोड़ा स्टप थोड़ा अपगरेड करेंगा है, अभी जो भी है इससे काम चलाना पड़ रहा है, तो देखिए ऐसे है ना, मैं 10 का लॉग निकालना चाहता आप कैसे फाइंड करोगे, तो तरीका बिटा में बता देता हूँ, आपने कैलकुमेटर खोलना है, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं 10 आ चुका है, अब इसके बाद, रूट का बटन बिटा, रूट हमारे पास यह रहा भाई, यह रहा रूट का बिटन आप लोगों को 19 टा कर दिया, अब माइनस करो 1, माइनस कर लो 1, मैंने 1 जो है, सब्ट्राइक भी कर लिया, 1 मैंने सब्ट्राइक भी कर लिया, अभी यहां पर कोई e लिखा हुआ रहा है, ठीक है, लेकिन ऐसा है आप अब अभी on बाद दाना भाई, अब इसकी मंदितना है कर लो 22227695 से, 227695 से अब देख सकते हैं, हमारा आंसर आ रहा है, 1.0000, ठीक है, पहले 4 पॉइंट ले लो, पहले 4 पॉइंट ले लो, तो आंसर हमारा 1 आ चुका है, तो इस प्रकार से यह जो ट्रिक में आपको बताई है, कि पहले रूट दबाओ 19 ताइम्स, फिर माइनस करो 1, फिर मुल्टिप् यह भी सही है, ठीक है, तो बच्चों, ऐसा है ना, मैंने पुटए हैं आपको बिताया, कि लोग 17 की वैल्यों आप लोग फाइंड कर सकते हो, यह जो ट्रिक में आपको बताई है, यह तब के लिए है, जब लोग बेस में क्या हो, बेस में 10 हो, ठीक है, तो यह ट्रिक को बाकि ऐसा है, एक जो बात बढ़ने गया दिखने हैं, आप लोगो ने, में जो बात है, कि लोग हमारे 2 है, कॉमन लोग जब बेस में 10 होता है, नेच्छल लोग जब बेस में e होता है, इन आपको बेस में e, बेस में होगा e, अब करो derivative, dy by dx निकालो, तो सिम्पल सा जवाब बीटा लोग एकस का जो भी लॉक के यह एंगलर में होता है यह पूरी चीछ अठके डिनामिनेटर में आजाती है इन्टू में फिर इस एकस का डिरिवटीव क्या जाता है और एकस का होता है वह होता है one question खता हम लकस ऐसी डिरिवटीव अब कर रहे हम हम लोग मैं बोल देता हूँ log है 10x है, करो इसका derivative क्या होना चाहिए, तो क्या जवाब दोगे भई, कि dy by dx निकालना है, log 10x का derivative, 1 by 10x, जो भी चीज़ आ, एंगले में होगे, उसको उठा के नीचे लिया हो, लिया है, फिट 10x का derivative क्या बनेगा, 6 square x, बहुत आप log करने बारे इस एंगल का भी करना है, उसका भूलना नहीं है, ठीक है, ओके भाई, ठीक है, नहीं भूलेंगे, y equal to, दे दिया जाता है log, x square plus 1, कोई दिक्कत वाली बात, दिक्कत वाली बात कैसे हो सकती है sir, log के एंगल में x square plus 1 है, आसान कोशन दे रहे हो, तो दिक्कत कहां से हो सकती है, आप कोशन ही आसान आसान करवा रहे हो, x square का 2x, 1 का 0, बिटा, इम मैं है तो आप लोगों को basics आप लोगे cover करवा रहा हो भाई, ठीक है, तुम तो बहुत कुछ कर सकते हो भाई, तुम तो बहुत कुछ कर सकते हो भाई, ठीक है न, तुमारा जो base जो foundation हो भाई मैं बढ़ी आसान तुमारा एकतम clear कर दूंगा, मस्त वाला एकतम, है न, log x, power में 5, dy by dx निकालना है, dy by dx निकालना है, पावर को पहले लेओ, पावर को पहले लेओ, ठीक है, पावर को उठा के पहले लेओ, पावर में से एक मैनस कर दिया, ठीक है, बढ़ यहां खतम नहीं होगी, यह chain rule लग रहा है, पहले पावर, थौर का हतोड़ा, कहां चलेगा, पहले पावर पे चलेगा, फिर function, अब लोग की बारी, लोग इस का करोगे तो क्या, वन बाई X, फिर X का करोगे भई, तो X का derivative क्या हो जाता है, X का derivative बन हो जाता है, लिखने के चलोती ही नहीं थी, अच्छा सर, माल लो यही ची जोती, लोग, लोग, 1 माइनस X की पावर में दे दिया जाता है, ठीक है, तो सर, फ अब इसका इसको लियाओ दिनॉमिनेटर में यह तोस्त करना है वन का डिरिटिव और मैनस एसका मैनस वन कोशन यहां पर हो जाता है खलास खटम टाटा बाइबाइबाइब यह अच्छा एक और देखो मालो वाई है लॉग है तेंटू में लॉग अगल में लॉग लॉग लिक्केदवारी बात है log है वो log इस नीचे आजाएगा लोग ले आए फिर इस log इसका करोगे तो 1 by x हो जाएगा भाई फिर इस x का भी करोगे तो 1 हो जाएगा भाई यह हो गया खत्म यार तो यह log है यह log अब मैं आपको log बता दिया अब मैं आपको लेके चलता हूँ exponential की त क्या बन जाए वो variable बन जाए तो क्या बन जाएगा वो बन जाएगा exponential function जैसे मैं आपसे बोलू y equal to 2 की पावर x y equal to 3 की पावर x square y equal to 4 की पावर x cube y equal to 5 की पावर में sin x यह सब क्या है भाई यह सब मादले exponential functions है y equal to 1 की पावर में x यह सब क्या है exponential function है यह की पावर में x अब इसका derivative होता क्या है तो देखिए याद रखिए a कोई number है a कोई constant है positive constant उसका जो derivative होता है बच्छों वो होता है a की पावर x a की पावर x इंट्व में इंट्व में log है इंट्व में रहता है क्या log a ठीक है यह इतना असा formula है बस जैसे अगर मैं बोलू y equal to 2 की पावर x है तो इसका derivative क्या बोलोगे तो देखो a x को a x लिखना है 2 x को 2 की पावर x को 2 की पावर x लिखेंगे पर कहानिया खतम नहीं होगी आपने log a भी लिखना है a यानि base तो बेस तो 2 है तो इंट्व में log 2 मैं ले देतों 5 की पावर x बार रोड इस 5 की पावर x जाना की 5 की पावर x इंट्व में log 5 होश है खताब खलास हो सकते हैं बहुत से बत्चे की मने में सवाल होंके सर यह क्यों हो रहा है यह क्यों हो रहा है तो देखो उनका मैं जवाब देना चाहूंगा एसे है ना जब y equal to a की पावर x हम इसका तो क्या होता है न हमने अभी जो derivative पढ़ा है हमने क्या पढ़ा है कि power को पहले ले आओ पावर में से मैनस कर दो बट वो जो rule होता है वो तब के लिए होता है वो तब के लिए होता है जो power constant होती है base पे variable होता है तो हम क्या करते हैं तब हम simple 2x इस ताइब से लिख दिया करते हैं बट यह उल्टा है base constant power variable है तो यह rule तब के लिए है भाई क्या करें गड़वट कर रही है power तो क्या करें power को रटाना पड़ेगा तो हम क्या करते हैं हम दोनों साइड log लगा लिए करते हैं अब लग लगा लगा लिए अब लग को का तो आपको मालूमिया scene को अपने angle की power को पीछे आगे खीच लेता है x और लॉग a रह जाएगा यहां क्या चल रहा है लॉग y अब इसको करेंगे differentiate with respect to x तो देखो लॉग y का नेडिव करोगे तो लॉग y तो लॉग y जो है y वो y denominator में आ जाएगा मेरा y y आगा denominator में अब y का करोगे तो y का क्या होता है dy by dx फिर देखो यहां पर ऐसा है ना यह इतना हिस्सा है ना यह constant उस constant के साथ आप लोगोने कुछ नहीं करना वो variable थोड़ी है जैसा अगर मैं आपसे बुलू कि बताओ 3x का derivative क्या लिखते हो तो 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 3 के साथ कुछ नहीं करना x का 1 लिख देना है ऐसी करते हो ना तो सेम ची विड़ा मैं कहारों कि यह log के constant उसके साथ कुछ नहीं करना है जो करना x के साथ करना है और x का दोबन हो जाता है फिर क्या करें हमें चाहिए था dy by dx यह जो y square को उठा के वहां ले ओ y log a और y किसके एकवल है a की पावर x लोग ने फॉर्म्ला बना दिया तो बहीं समझे क्या तुम लोग काम की बात क्या है काम की बात यह एक पावर x का जोड़िवेटिव होता है वो क्या होता है एक पावर xadenटो में log a लेकिन याद रहे के या खतम नहीं होगी, आपको उसके बात ने इस पावर का भी derivative करना होता है, और x का जो derivative होता है, वो 1 होता है, जैसे अगर मैं आपको बोल दो हूँ कि अगर हमें देदी आ जाए 2 की पावर में x2, तो देखो 2 बेस है और यह x2 उसकी पावर है, इसका derivative करना है, तो क्या पहले लिखतो same, फिर log2 तो लगेगा ही लगेगा, लेकिन उसके बात ना जब पावर है, उस x2 का भी derivative करते हैं, और उस x2 का जो derivative होता है, वो बन जाएगा 2x, लो गया खतम, जैसे अगर मानलो मैं कहों दो, मैं आपसे बोलो, 5 की पावर में आजा है, 5 की पावर में आजा ह साइन एक्स, ठीक है, तो क्या करना है, पहले तो क्या, पहले तो same, पहले रहेगा same as it is, ठीक है, फिर log भी लगेगा, log 5 भी आगे है भाई, ठीक है, कोई दिखता जाली बात ने लिए, खेला यहां समातना होबे, है ना, पावर जो है, उसका भी derivative, साइन एक्स का, पावर का पहले तो लिगालना है, dyy dx, तो पहले तो same, पहले तो same, same, फिर into में log 3, ठीक है, फिर पावर, sin inverse x का करोगे, sin inverse x का, लो भी, यह हो गया समात, अब जैसे में इसका किया ने, ऐसे एकर मानलो, यह e जिसकी बाद बढ़ा में कर रहा था, 2.7183 जो इर्रिशनल कॉंस्टेंट यह approach value है, इस e की power में भी तो x आ सकता है, इसका भी तो derivative होगा, तो आप क्या बोलोगे, कि जैसा है, पहले तो same, पहले तो same, into में क्या लिखना चाहिए, log e, फिर इस x का भी करेंगे, तो x का तो 1 ही होता है, अब देको log के base में e है बटा, यादर को जब दोनों same होते हैं त अटिवर्ली बचा क्या, e की power x, तो दोस्तों नियम क्या, e की power x का जो derivative होता है, वो e की power x ही रहता है, लेकिन अगर देखो, मानलो कभी अगर e की power सिफ x नहीं है, कुछ और भी यह उसकी power नहीं है, तो dy by dx लिखेंगे, पहले तो same, अब log e लिखने की जरूत नहीं है, क्यो sin x का क्या हो जाएगा, cause x हो जाएगा, man lock को दे लिए आ जाए, y equal to e की power x, e की power x square, and dot dot dot, e की power x की power 5, तो tension वाली बात ही नहीं है, भाई, e x का, e x e होगा, power x का तो one हो जाएगा, लिखेंगे जरूत हैं यह वैसे, e की power x square, e की power x square, x square का करने के तो 2x हो जाएगा, e की power x की power 0-0-2-0-0-0-2-0-0-0-5 , a की पावर में एक की पावर 5 में 5, x की पावर 5 के परोगे ती एक कोशिन में क्या हो गया ? समापत हो गया, a की पावर में कभी root x आ जाए है ? कहाँ दिक्कत वाली बात है ? कर लेंगे भाई, a की पावर root x, फिर root x के करोगे तो 1 by 2 root x ठीक है दोस्तों मान के चल रहो मैं आप लोग को यह बात समझ में आ रही है आप सोचो मैं आपको दे दूँ कोशिन क्या 10 log tb power minus x या फिर चुल यह दिया मान रही है ठीक है यहां पर देखो क्या होगा तुम क्या बोलोगे 10 है जो log के एंगल में य जो यह कोशिन जो हमें दे रखा है तो यहां में log के एंगल में जो e उसकी power minus x है तो minus x पहले आ जाएगा उनली क्या बजाएगा log e ठीक है अब उसके बाद 10 minus x log e की value तो 1 होती है हमारे पास बचेएगा क्या उनली 10 minus x उस minus को वहार लिया तो उनली 10 x बचेएगा अब लोग derivative dy पर dx निकालना है तो 10 का हो जाएगा 10 का हो जाएगा 6 square x कोशिन यहां पर हो गया कोशिन यहां पर हो जाता है समाथ ठीक है दोस्तों हमने को किया क्या है हमने इसमें जो minus x था उस minus x को पहले लिख लिया ठीक है क्योंकि log के आपने property बढ़ी थी ना कि जो x की power n होती है तो n log x बन जाता है उस हिसाब से मिटा minus x पहले आगे तो यहां पर log e बचेगा only अब log e जो उसकी value 1 हो गई ठीक है अब 10 minus x है एंगल में minus को minus बारा जाएगा only 10x बच जाएगा अब minus as it is 10x का sex square x हो गया अच्छा अगर आप y equal to 10 minus x है अगर आप इसका करते है अगर minus को बाहर नहीं लाते तो 10 minus x का हो जाता sex square minus x फिर इस minus x का भी करते है minus x का तो minus 1 हो जाता minus बाहर तो रहता ही और sex के एंगल में मैनस हो हटी जाता sex square x तब भी आंसर हमारा same यही आना था यार तो दोस्तों इससरी से कहीं कोशन हो सकते हैं आप से कहा सकता हूं कि साइन 10 inverse e की पावर minus x यह कोशन दे दिया है हमको तो देखो इसमें क्या है सबसे पहले बारी है इस साइन की साइन का क्या हो जाएगा कॉस एंगल सेम रहेगा फिर जब यह भी हो गया अब इस 10 की बारी है तो 10 inverse x का क्या होता है 1 by 1 plus e की पावर minus x का square लो भाई इसका भी हो गया अब e की पावर minus x की बारी तो e की पावर minus x लो भी अब उसकी पावर का करो minus x का क्या होता है minus x का minus 1 हो जाता है तो दोस्तों यहां बाराब लोग समुझ चुके होंगे कि calcium, log, exponential इन सब के derivative करेंगे अब ऐसी प्रोड़ेटोल कोशन डूल वाले कहीं सारे कोशन आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे ठीक है 5.4 आप लोगी समाप दो चुकी है बुक में जितने भी अच्छे कोशन थे अच्छे तो थे नहीं बुक 5.4 में कुछ खास कोशन थे नहीं वहालागी मैंने सब यहां पर कवर कर दी है एंबुक के किसी कोशन में आपको दिक्कर अब नहीं आ सकती किसमें अगर फिर भी आरी प्रावलम तो कॉमेंट करके बता दे रहें कि सर हां 5.4 का यह कुछ नम से नहीं हुआ ठीक है चलते हैं अगली एक्साइस पर तो चली दोस्तों अब हम चल रहे हैं अगली एक्साइस इसको डिफ्रेंशियेट करो तो बताओ क्या आएगा तो अब आंसर क्या करते हो 2x राइट अच्छा अगर मैं इसी को बोल दो कि y.2 की पावर x है तो यह तो exponential बन गया ठीक है सर इसका भी हम कर सकते हैं यहाँबर हम क्या करेंगे पहले तो same लिखते हैंगे पिन 2 में लॉक ब्रवटो लिखते हैंगे यह भी हो जाएगा राइट यह भी हो जाएगा कोई दिखकेत नहीं है लेकिन माल लो base में भी variable आजाए और power में भी variable आजाए अब क्या करेंगे क्या अब यह rule लग सकता है कि power को उठाके आगे लेआ और power में से 1 minus कर दो तो बाई बता दो ऐसा अ तो उसके हटाने के लिए मैं आपको बता दू, लॉग का यूज करो, लॉग का इस्तमाल करना है, we have to use लॉग, कब? when more than two functions are in multiplication or division, multiplication में या division में जब भी आपको दो या दो से, दो से ज़्याद़ function दिखाए दें, तो आप लोगों को log यूज करना है, अच्छा, और कब log यूज करना है? और कब log यूज करना है? whenever the power of variable is a variable, जो variable की power है, वो भी क्या है? पावर में अगर आप लोगों को variable दिखाए दे रहा है, बेस में भी आप लोगों को variable दिखाए दे रहा है, तो आप log का यूज करना है, ठीक है? यू, वी जो आपका दिल करे हो, आप इसको नाम दे सकती हो, ठीक है? मैंने इसको y नाम दे दिया, अब मैं देख पा रहा हूँ, बेस में variable है, पावर में भी एक variable है, तो अब क्या करें? तो भाई, दोनों तरफ log लगा दो, लैप्ट में भी log लगा दो, और राइट में भ य हो, तो log x के साथ भी आजाता है, प्लस log जो होता है वो, y के साथ भी आजाता है, log x by y हो, तो log x माइनस में log y आजाता है, और अगर log x की power n हो, log का angle x उसकी power n तो n उटके पहले आजाता है, और ये n log x ही रह लोग यтовग चीजा है यहां पर यह एक्स पहले आझाएगा यहाह रह जाएगा only log x यह क्या चीज़ है यह एक्स है यह भी डोग लगा दिया यहां पर यह लगा दिया log लगते ॐ यह लॉग का 150 पार जो आगई लोग x बच गया अब इतना जब हो जाते है alguma अब आप इसको differentiate करो, with respect to x, अब आप इसको x के respect में differentiate करो, एक लोग y का क्या हो जाएगा, 1 by y, आगे, dy by dx, right, अब तो को यहां 1st, और यह 2nd को यहां क्या करेंगे, 2nd को ऐसे लिख लो, और 1st x का derivative को यह बलो, 1, plus, अब 1st को ऐसे लिख लो, 1st को ऐसे लिख लो, product tool लगा रहा हूँ, product tool, 2nd को ऐसे लिखा, 1st x का 1, plus, 1st को ऐसे लिखा, 2nd log x का, 1 by x, और आप यहां में देसे उतनी x से x कर जाएगा, यह बन जाएगा, log x plus 1, यह value है, 1 by y, dy by dx की, और यहां से dy by dx की जो value आएगी, वो y को वहां बेज़ दो, y log x plus 1, और y था किसके equal, y था किसके equal, x की power x, x की power x, x की power में x, तो यह हमारा answer आगया, यह हमारा answer आगया, अब जैसे हमने यह question के, ऐसे कही question बन सकते हैं, बच्छों, ऐसे कही सारे question हो सकते हैं, जैसे मैं आप से बोल सकता हूँ, क आप सकता हूँ, differentiate करो, differentiate करो, let's say x की power में sin x, x की power में sin x आजाए, और आप से बोल दे क्या, with respect to x हमने इसको differentiate करना है, तो देखो, आप देख सकते हैं, base में variable है, power में variable है, तो सबसे पहले तो इसको कुछ नाम देंगे, मैंने इसको y नाम दे दिया, x की power में sin x, अब दोनों side log लगा लो, left में भी log लगा लो, right side में भी log लगा दो, okay, दोनों side log लग गया, अब log का जो angle है, उसकी power हो sin पहले आजाएगा, sin x into log x, यहाँ क्या रहेगा, log y, अब इसको differentiate करो, दोनों side, with respect to x, तो देंगे, log y का हो जाएगा, 1 by y, d yy, dx, right, आप देंगे, यहाँ क्या करेंगे, यह first है, और यह second है, okay, तो दूसरे को ऐसी लिखो, दूसरे को ऐसी लिखो, derivative करो पहले का, sin x का derivative क्या, cos x, फिर पहले को ऐसी लिखो, sin x पह ऐसी लिखा, derivative करो दूसरे का, log x का, 1 by x, यह भ जाएगा, y, यहाँ जाएगा, log x, cos x, plus sin x, अपन में, x, और देख सकते हैं, यह हमारा answer बन चुका है, तो तरीका मालूम होना चीए है, यह log का कॉंसरेट आपको थोड़ा सा मालूम होना चीए, बागी question में दिक्कत आए नहीं सकती है, चले, question थोड़ा और बढ़िया बना with respect to x, यह question आगया हमारे पास, ठीक है, cut इसको करो भाई, differentiate करो x की respect में, तो सबसे पहला गाम किया, इसको y नाम दे लो, y, यह है, x, plus 1 by x, पूरे की power में है, x, आप देखो, इतना होगी है, power में variable है, base में variable है, तो पहले दोना तरफ log लाओ, यहाँ भी, वहाँ भी, log x, plus 1 by x, पूरे की power में x, ठीक है, ओके सर, अब, log का जो angle है, उसकी power हो, जो x हो, पहले आजाएगा, x, log x plus 1 by x, यहाँ के रहे जाएगा, log y, अब differentiate करो, with respect to x, तो देखो, log y का हो जाएगा, 1 by y, dyy, dx, log y का, 1 by y, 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 फिर y का, dyy, dx, और यहाँ पर, यह 1st, और यह 2nd, 2nd को, 2nd को, ऐसे ही लिखा, 1st, x का, 1, फिर, अब, यहाँ ध्यान तो समझे ना, 1st को, ऐसे ही लिखा, derivative करना है, 2nd का, इस 2nd का derivative बरना है, तो देखो, इस log का derivative बरना है, तो पहले जाएगा, पूरी चीज़ उठके न उसके बाद इस, x plus 1 by x का भी होगा, तो x का होता है 1, और 1 by x का होता है भी टक्या, minus 1 by x square, ठीक है, दुबार देखो, दुबार देखिए, 2nd को ऐसे लिखा, 1st x का 1, फिर, 1st x को ऐसे लिख दिया, अब 2nd log का, log का करो देख, पूरी चीज़ उठके नीचे आ जाएगी, x का 1, और 1 by x का, minus 1 by x square, simplify करो इसको, log x plus 1 by x, यहाँ पर आप, x into 1 कर देख, नीचे एलसम लेलो, x square, plus 1, अपॉन का जो x तब उपरा जाएगा, इंटु में, वहाँ पर एलसम लेलो, x square minus 1 के अपॉन में, x square, अब आप यहाँ देखिए, इस x square से x square भी cancel, यहाँ dy by dx थ, upon में 1 by y, यह जो upon का जो y उसको right में देज़तो, तो y रहेगा होहाँ पर, log x plus 1 by x, और यहाँ पर x square minus 1 के upon में, x square plus y, तो एक कोशिन दोस्तों यहाँ पर हमारा हो जाता है, sum up, ठीक है, next अब आप इस y की भी value पूट करो, y की value यह भी पूट करना है, यह हो जाए, देखो ए एक और देखो यह, कोशिन डिक्टेर हो भाई, x, sin x, पूरे की power में आ गया, cos x, तो देखो एसे तो कुछ भी आ सकते हैं ना, basic concept मालूम होना चीह हम लोगों को, कि भाई, कोशिन अगर इस तरह से आजे तो करते क्या है, तो तो तुम सोचो ना, power में variable है, power में variable है, तो क्या अगया, फिर तो कुछ भी कर लेंगे, समझ नहीं है तो भाई, फिर तो 1000 कोशिन डट लो यार, जो पता ही नहीं चले ही, कहां पे क्या concept लाग तो फिर वो गड़वड़ है, फिर लो यार, दोना साइड log लगया, वो cos पहले आ गया, वो cos पहले आ गया, यहां के रह जाएग log x sin x, right, अब देखो, अब क्या करें, अब क्या करें भई, अब देखो, यह first है, और यह second है, यह चल रहा है क्या, log y हमारे साइड, ऐसी यह चलता ही रहेगा, अब आप इसको differentiate करिए, with respect to x, तो ध्यान दे समझेगा, log y का, 1 by y, फिर दी y by dx, ओके, यहां प्रोरेट उन लग दिखना परता है, x sin x को ऐसे लिख दिया, cos का derivative, minus sin x, फिर first को ऐसे लिख दिया, लिख दिया भाई, that it is log का, log का क्या होता है, 1 के अपॉन में, x sin x, यह पूरी चीत, नीचे आगे लिए, इन कानिया खतम नहीं होती, फिर हमने इस x sin x का भी तो करना होता है, angle का, angle का तो इस second as it is, first का one, first as it is sin का, cos x, ठीक है, इसके next step में, dy by dx, y उदर आ जाएगा, minus में sin x, यहां पे रहेगा log, x sin x, यहां पर, यहां पर यह cos x, के अपॉन में, x sin x, bracket के अंदेरे चल रहा है, sin x, प्लस में, x cos x, और यहां पर हो जाता है, समाथ, देखा एक और दुबार देखो इस चीच को, दूसरे को मैंने ऐसी लिखा, first cos का हो जाएगा, minus sin, फिर plus, first को मैं ऐसी लिख रहा हूँ, derivative पर होगा इसका, तो log का यह पूरी चीच नीचे आ गई, फिर angle का करना तो मैं ने multiplication में लगा दिया, कि second as it is, first x का one, first x as it is, sin का cos x, तो उसकी बाद क्या हुए, यह उसको उठाके right में तो ले जा नहीं है, यह चीच अपने जिगा पर वैसी है, वो minus sin x पहले लिख दिया मैंने, cos x के साथ, मैंने x and x को साथ में रिख दिया, वो पूरा box multiplication में था वो अलग रिख दिया, आप चाहों तो next step में इसको cos by sin, cod भी इसको कर सकते हो, भाइक मिस्टे को तो देख ले ना या ठीटा लगा ले ना, तो यह इतना प्लोग समझ में आ गया होगा, अब देखें एक question देख न, अब question में करते हैं थोड़ा सा बदलाओ, देखें, क्या बोलता है, find dy by dx, if y is equal to x की पावर में x, और प्लस में 2 की पावर में sin x, यह कुछ ना गया, यह कुछ ना गया पर हमारे पस, ठीक है, देखो y दे रखा है, x की पावर में x, प्लस 2 की पावर में sin x, अब हम लोगों मालूम होना चाहिए, कि देखो, यह जो base में variable, पावर में variable, right, इसका तो derivative आप लिख सकते हैं, बट इसका कैसे लिखोगे, इसका derivative ऐसे तो नहीं होगा नहीं, तो देखो क्या होता है, हम इस situation में क्या करते हैं, इस इसको बीचों जब भी plus या minus का sign आजाए, आप इसको कुछ निया नाम दे दो, इसको यू नाम दे दो, और इसका आप वी नाम दे दो, let कर लो क्या, कि यू किसके एक पल है, ठीक है, और वी किसके पल है, अब में क्या बोलूँगा, इसका derivative अलग से निकालो, उसका derivative अलग करो, यहां भी log लगाना पड़ेगा, तो अब देखो, तुमारे मन में क्या शंका आ रही होगी, मैं उस पर भी आता हूँ, पहले इसको देखना एक बार, असली जो तरीका है करने का, हमने दोन तरब log लगा दिया, वो x पहले आ गया, यह log u है, अब इसको differentiate करो, with respect to x, log u का 1 by u, du by dx, यहां भी लगेगा, प्रोडेटूर, second as it is, first का 1, first as it is, second का 1 by x, और then next अपमे, u को भी वहां बेज दिया, यह मन जाएगा, log x plus 1, और u हमारा था, x की पावर में x, log x plus 1, ठीक है, अब देखो, अब आज़ो v पे, v का चीज है, 2 की पावर में, sin x, यहां तो base constant और power variable है, यहां तो direct formula है, a की पावर x निगालने के लिए, direct formula क्या है, a की पावर x, एंटू में, log a, ठीक है, तो ऐसी इस dv by dx को find गरना हो, तो 2 की पावर में क्या है, sin x, ठीक है, पहले सेम, फिर log 2, बटकान यहां खतम नहीं ह करोगे, तो sin x का क्या हो जाएगा, sin x का हो जाएगा cos x, तो देखो, आजाओ question पर, now, हमारा जो y था, वो क्या था, यह था, x की पावर x प्लस 2 की पावर sin x, right, इसको आपने u नाम ले दिया, इसको आपने v नाम ले दिया, आपको चाहिए क्या था, dy by dx, तो du y dx में प्लस कर तो क्या, dy by dx, और dy by dx की जो value निकली हो क्या है, x की पावर x into में log x प्लस 1, अब dy by dx की value क्या थी, पहले तो same, log 2 into में cos x, यह हमारा question हो जाता है, sum up, यह हमारा, यह हमारा जो है पिटा, यह हमारा final answer है, अब देखो, बच्चे क्या mistake करते हैं, जो बच्चे माहिन में चल भी बच्चा सुचता है, कि यार देखो, सर ने बता रखा है, सर ने बता रखा है कि बेस में variable, पावर में variable तो लॉग लगा दो, लॉग लगा दो, तो वाला की हां पर भी लॉग लगा देता है, और वाला की हां पर भी लॉग लगा देता है, तो यह कुछ इस टाइप से बन दे रे हो अर यही लोग तुम उसके साथ मी पहुचा दे रे हो यह जैसे पॉसिबल है क्या मैंने ऐसी आपको कोई प्रॉप्टी बताई है कि कभी भी अगर log x plus y हो तो यह log x plus log y बन जाएगा क्या मैंने आपको ऐसी कोई प्रॉप्टी बताई है तो आप बोलोगे नाइसर सेवी प्रॉप्टी नहीं है, प्रॉप्टी क्या थी? कि अगर multiply ही है, multiply ही है भाई, तो उस situation में क्या है? हम तब log x plus log y लिख सकते हैं, सभी बात हैं? तो यानि कि अभी जो log लगा है, वो log उन दोनों के पास पहुंच ही नहीं पाएगा, इसलम क्या बोलते हैं, कि भाई, यह तरीका हो जाएगा, गलत, तुम इसको u नाम दो, उसको v नाम दो, और दोनों के derivative को अलग-अलग find करो, दोनों के derivative को अलग-अलग find करो, देखो, एक question और करते हैं, जैसे माल लो मैं आपको बोल देता हूं, कि differentiate करो, x की पावर log x plus log x की पावर x की किसके respect में, with respect to x, यह find करो, तो देखो, basic concept clear होने चाहिए, सबसे पहले तो y इसको y नाम दे दो, पूरे को y नाम दे दो, log x की पावर में x, ठीक है, यह हो गया, अब तो मैं माल में, इस base variable, power variable, base variable, power variable, बिना log के तो बात नहीं बन पाएगी, ठीक है, तो क्या करें, भाई मै मैं कहरो हूँ है, इसको y नाम दे दो, इसको v नाम दे दो, अब फिर इन दोनों के derivatives को भाई, अब लोग अलग अलग सॉल्व करो, ठीक है, जैसे, लेट कर लिया क्या, यू जो है, वो क्या है, x की पावर में, log x है, तो अब क्या होगा, दोना से लॉग लगा लगा लगा, लेट में भी लोग लगाया, राइट में भी लोग लगा लगा दिया, तो इससे हुआ क्या, log x है, log के एंगल x, उसकी पावर log x हो, log x पहले आ जाएगा, उपर आल log x पहले जाएगा, आगे रजाएगा log x, log x क्या बन गया, log x का whole square, ये चीज बन गी बटा क्या, log u, अब इसको differentiate करो, with respect to x, log u का, 1 by u, du by dx, अब यहाँ पर प्रोड टूल भी लगाता हो, तो भी आंसर आजाएगा, लेगे आप इससे सेम चीज है, तो मैंने log x का whole square लगा दिया, अब पावर को पहले लिख लो, 2 log x की पावर 1, फिर log x का, 1 by x, और दे नेक्स टेप में, इससे u को बेज़ लो, उस तरफ, तो u, 2 log x की अपॉन में x, और u भी किसके एक बल था है, x की पावर में log x, x की पावर में log x, 2 log x की अपॉन में x, यह सी अभी क्या निकला है, du y dx, अब आपको इसी प्रकार से, इस v का भी derivative करना है, आपको v का भी derivative करना है, v क्या है, log x पूरे की पावर में x, इसका भी derivative करना है, तो क्या करोगे, तो सर, अब देखो बच्चे एक गलती इसमें करते हैं, क्या करते हैं, सर यहां तो अल्यड़ी log लगाओ है, तो उस x को पहले ले आओ, बच्चा इसमें की निस्टेक करता है तो यह यह mistake निकरने, क्यों निकरने, तो कि गलत है, गलत क्यों है, हमने क्या रूम पढ़ाया, कि log का जो angle होता है, वो उठके पहले आता है, एंगल की पावर जो वो उठके पहले आती है, बट वो जो x क्या हो, इस x की पावर है, आप बोलों कि नहीं, वो इस पूरे log x की पावर है, वो समझ पावर है, यह जो अगर इसके ओपर में अगर यह आता है, तो यहाँ पर आपको log लगाना ही पड़ेगा, ठक है, तो दोना तरफ लग लगाया, log b, log b, और यहाँ पर बन गया log, साथ में log x, और पूरे की पावर में, एक्स, ठक है, अब दोना साथ, अब जो यहाँ पर बिटा, वो x हमारा पहले आ जाएगा, log, log x, और यह हमारा का चल रहा है, log v, राइट, अब जो है, अब हम देख सकते हैं, यहाँ पर यह फर्स और यह सेकंड, इस पर बड़े इजली प्रोरेट्टू लगा सकते हैं, डि यहीं, log v का derivative, 1 by v, v का गरोगे तो dv by dx, और प्रोरेट्टू, second as it is, second as it is, first का, x का derivative, 1, फिर, first as it is, derivative second का, इस log का derivative करना तो पहले, log x निचा जाएगा, फिर इस log x का भी करोगे तो यह 1 by x का जाएगा, ठीक है, और उसके बाद, dv, y, dx जो निचलेगा बिटा, v को बेज़ दो उतर, log, log x, आपर x से x कर जाएगा, और 1 के अपॉन में, log x आ जाएगा, तो दोस्तों यह इतना भी हो गया, अब इसके बादे को हमको तो क्या चाह है, हमारा जो y था, वो था u plus v, और हमें तो क्या चाहिए, dy by dx, तो जो dy by dx आपने निकाला है, उसके प्लस कर दो क्या, dv, y, dx को, तो देखो, dy by dx, यह रहा, x की पावर log x, और 2 log x के अपॉन में, x, प्लस, dv, y, dx हमने अभी निकाला भाई है, v की value पुट जाने परेगा, इसको यहाँ लेखो, लॉग x की पावर, x, लॉग, लॉग x, प्लस, 1 बाई, लॉग x, तो मेरे दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों ने देख लिए आ होगा, कि लॉग के बेसिक्स, अगर आप लोगों को मालूम है, यह मालूम हों कि बेस में पावर में अगर वेरेबल हैं, तो हम लॉग उसक्या गरते हैं, तो साथ में अगर पीछे, प्लस, मैनस आ जाए, तो कैस करना है, ठीके ना, तो यह बिटा, यह एक साइब है, बाकि कुछ कोशन देखे, कैसे हो सकते हैं, कि आप से ब यह बताओ, दी वाइब है, तो देखो, ऐसे है न, पावर में वेरिबल है, दोने तरफ लोग अलगा लोग, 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 य की पावर एकस, यहां पर यू और भी लेट करने के जुरूत नहीं, कि यहां तो डिरेक्टली लोग दोनों के पास पहुंच जाएगा, ठीके ब प्लस का साइन हो, माइनस का साइन हो, तो दिक्कत आजाती है, यहां पर भी प्रॉलम नहीं है, अब देखो, अब य वो पहले आजाएगा, यहां पर एकस पहले आजाएगा, राइट, य लोग एकस और एकस लोग य, अब इसको डिफ्रेंशेट करो, विल रिस्पेक्ट त यह फर्स और यह second, साइसा हुआ, यह फर्स प्रीफ्रॉच का यह लिखा, यह देखो, विल रिखा, दीवाइब इसको यह लुगा, इनको एक साथ रख लो, तो मैं डारे लिखते रहा हूँ, देखो, यहां बचेगा log x, वो जब left में आएगा, तो minus x by y बचेगा, अब वो dy by dx वो डामने common ले लिया, यहां बचेगा log y, और इसको भीजो right side में, minus y by x, टेक है next step में आप इसको उसके नीचे ले जाओ, अब आक कोशन ही आपर इसमाफ हो जाएगा, अब देखें, आपके गुफ में कुछ कोशन ऐसा है, कि differentiate करो, किसको, cos x, cos 2x, cos 3x, with respect to x, with respect to x, तो बड़े में एक बात बोलेगी, दो से ज्यादा functional multiplication में देख रहे हैं, तो आपको log use करना चाहिए, तो देखो, यहां पर क्या है, यह ज आपके दिया, cos x, cos 2x, cos 3x, इसको x के respect में differentiate करना है, तो कि अगर वे दोनसाइड log लगा लगा लिए, लोग है, उसके बाद, log cos के साथ, log cos 2x के साथ, और log cos 3x के साथ, यहां पर क्या है, यहां पर है, log y, अब इसको differentiate करो, with respect to x, यहां log y का, 1 by y, y का dy by dx, ठीक है, यह property आप समझे चुके होंगे, कि log in 3 के साथ पहुंच चुक है, जब multiplication में होते हैं, तो बीच में plus का sign आ जाता है, यह ज़िए कि division में होते हैं, तो बीच में minus का sign आता, यह property है ना, कि log x into y है, तो वो क्या है, वो log x plus log y है, वो ही ज़िए बड़म नहीं आप यूस किया है, log cos के साथ भी log cos x के साथ भी log cos x के साथ भी और log cos x के साथ भी बीच में सब के plus, अब करो derivative, देखो log y का 1 by y, फिर y का किया तो dy by dx, फिर log cos x का करोगे तो 1 by cos x, cos का भी करोगे तो minus sin x, log cos x का करोगे तो 1 by cos 2 x, cos 2 x का करोगे तो minus में sin 2 x, और 2 x का करोगे तो 2, ऐसी log का करोगे तो 1 by cos 3 x, cos का करोगे तो minus sin 3 x, और 3 x का करोगे तो 3, ठीक है, next step में dy by dx, y का भीज़ दो उस तरफ, अज़ो ये sin by cos भी बन जाएगा 10, 10, और ये sin by cos भीज़ बन जाएगा 2, 10, 2 x, और ये sin by cos भीज़ बन जाएगा 3, 10, 3 x, दोस्तों देख सकते हैं, कोशन अबार ही हाँ पर, खतम हो गया, हाँ, next अभी आप इस y की value जरूर पूट कीज़ेगा, जो question में देर खिए हैं न, ये, ठीक है, इसको आप लोग जरूर पूट कीज़े, देखो, और question देखो, मैं खुछ से ये question बनाता हूँ, आपसे बहुत लेता है कि y जो हमारा है, वो है x plus 1 की power 2, x minus 3 की power 4, upon me 4 minus x की power 5, ये question दे दिया गया, ठीक है, और इसको differentiate करना, विद रिस्पेक्ट, इस तो ऐसे कुछ भी दे सकता है बनाकर, है न, तो आपको क्या पता होना चाहिए, कि इतने सारी functional multiplication में है तो इसको simplify करना की जोड़ाता थोड़ी या, तो दोने सारी लॉग लगा लो गई, लेफ्ट में भी लॉग लग लग गया, राइट में भी हमने लॉग लगा दिया, अब उन में 4 minus x की power 5, अब देखो, लॉग इन सब के साथ पहुंच जाएगा, लॉग जो है x plus 1 के साथ भी पहुंचेगा, लॉग जो है, x minus 3 के साथ भी जाएगा, हमारा जो लॉग है, लॉग जो है, वो 4 minus x के साथ भी जाएगा लेएं, क्योंकि denominator में है, जोचे numerator में होती है, वो plus में रहती है, जोचे denominator में हो minus में रहेगी, log 4-x की power 5 इसके साथ भी जाएगा log x plus 1 के साथ भी आएगा log x minus 3 के साथ भी आएगा log 4-x की साथ भी आएगा power 2, 4, 5 यहाँ पर आप एक कम और कर सकते हो log के angle की power 2 जो है वो 2 पहले आजाएगा 2 log x plus 1 ऐसी वहाँ पर हो 4 पहले आजाएगा 4 log x minus 3 आपर 5 पहले आजाएगा log 4 minus x यह चीज़ जो है वीटा यह क्या है यह वीटा हमारे पास log y यह log y है ठीक है अब इसको differentiate करो differentiate with respect to x पता आएगे log y का derivative क्या log y का 1 by y dy by dx पर 2 log x plus 1 का x plus 1 नीचे आजाएगा x plus 1 का भी करोगे तो वो तो 1 ही होता है लिखने के जोड़ नहीं है फिर 4 log x minus 3 का अपर में x minus 3 आजाएगा फिर x minus 3 का इंटो में 1 फिर minus 5 log 4 minus 6 तो यह अपर में 4 minus 6 आजाएगा 4 का 0 और minus x का minus 1 ठीक है तो अब लोग भाई dy में dx 2 के अपॉन में x plus 1 4 के अपॉन में x minus 3 minus minus plus 5 के अपॉन में 4 minus x ओके बागे नेक्स डप में आप इसमें y की value पूट कर सकते हैं ठीक है दोस्तों और यह बिटा हमारी थी 5.5 इसी तरह के question आपको इस exercise में देखने को मिलेंगे कोशिन कीजिए जो ना हो कॉमेंट करके बताईए कहा दिक कर दा रही है ठीक है बागी देखो इस वीडियो के description में मेरे instagram का link दे रहा है अब फॉलो कर लेना यार अकाउंट हो गया बना रहा है हमने तो थोड़े से subscriber थोड़े follower वहां भी बढ़ा दो यार ठीक है हो है parametric form क्या चाहिए यहां पर ना ऐसा होगा कि कोई दो variable होगे एक variable होगा यह जो एक्स होगा यह किसी तीसरे वैरेबल ट के डंस में होगा और अब आपसे क्या बूल गया जाएगा कि बता भाई अब आपका डी वाई वाई डी एक्स क्या होना चाहिए यह हमसे पूछ ले जाएगा भाई इसको आप ऐसे समझ सकते हैं इसको बढ़ा आप लोग ऐस मेरे यूटूब की जो इंकम है मेरे यूटूब की जो इंकम है वो डिपेंड करती है किस पर मेरे व्यूज पर इस बात को मानते हैं दोस्तों मेरे जो चैनल की जो इंकम है मेरे जो रेवन्यू अबट वो किस पर डिपेंड करता है वो मेरे व्यूज पर डिपेंड करता है राइट अच्छा मेरे जो चैनल के जो सब्सक्राइबर्स हैं मेरे जो चैनल के जो सब्सक्राइबर्स हैं बचो वो भी भाई मेरे व्यूस पर डिपेंड करते हैं क्योंकि आपने देखा होगा कि जब नंबर आप व्यूस कम होते हैं तो कम ही लोग subscribe वाले बटन पर click किया करते हैं, व्यूज अगर जादा होंगे, तो subscribe वाले बटन पर click करने वाले लोगों की संख्या भी क्या होगी, जादा होगी, किसी को वीडियो पसंद आया या नहीं आया, लेकिन ऐसा होता है, व्यूज जब जादा बढ़ते हैं तो लोग कुछ subscribe पर click कर ही देते हैं, तो जो subscriber है वीटा, वो भी कहा है, व्यूज पर depend करता है, तो देखो ऐसा है न, Y एक variable जो depend करता है T पे, ऐसी, X भी एक variable जो depend करता है किस के उपर, T के उपर है, अब हम यह जानना चाहते हैं, कि क्या subscribers की increase होने से, इस revenue पे भी फरक पड़ता होका, या नहीं पड़ता होका, तो अब लोग जानते हैं कि देखो, जब हमारे पास subscriber ज़्यादा होते हैं, और कोई content हम YouTube पे upload करते हैं, तो वो content directly उन लोगों की wall पे, उनके profile पे पहुंच जाया करता है, और उनके screen पे आ जाता है, तो अब कुछ लोग ऐसे हैं, जिनके subscriber है ही नहीं, किसके 10 subscriber हैं, किसके 20 subscriber हैं, आप सोचो, उनके channel पे view आएंगे, कहा से जब किसने channel subscribe करी नहीं रखा है, अब वो तभी possible है, जब उनका content बहुत ज़्यादा सर्च में आ रहा हो, तब लोग हो सकता है कि उनके video देख लें, अधरबाइस directly तो नहीं देखेंगे, मैं खुद के channel की बात करूँ, तो मैं content जब डालता हूँ, तो जितने में subscriber मेरे अभी हैं, उन सब की wall पे जाके, या तो notification के जरीए, या फिर उनकी wall पे जाके, वो क्या होगा, मेरी जो video वो show कर जाएगी, तो यान कि उन्हीं को show करेगी, जिन्होंने channel को subscribe किया होगा, और अगर देखो subscribe कर रखा होगा, तो मेरे channel पे view आएगा, उस video पे view आएगा, और view आएगा बेटा तो view आने के विज़े से, मेरा revenue क्या होगा, वो भी increase होगा, तो यानि कि कही ना कही, जो revenue होता है, वो subscriber से भी पेटा, एक हद तक प्रभावित होता है, ठीक है, subscriber जादा होने से, क्या ये y भी इस x पे depend करता है, अगर करता है, तो बताओ, उसमें change होने की वज़े से, क्या इसमें भी change आएगा, अब बोलोगी yes आएगा, कितना change आएगा, उस change को भीटा हम लोग find करना चाहते हैं, तो दोस्तों इसको ऐसे समझे लिज़े, कि माल लो हमारा जो y है, वो हमें दे रखा है 3t का q, एंड हमारा जो x है, वो हमें दे रखा है 2t, या फिर 2t की power 2 दे रखा है, और अब आपस वही है हमारे पास, तीक है, अब आपसे बोल दिया जाता है, कि बताओ हमारा dy by dx जो है वो, किसके equal होगा, यह आपसे पूछ लिया गया भाई, तो करना क्या है, करना क्या है जो y है, 3t का q, एंड एक जो x है, यह है क्या है, 2t का square, तो दोस्तों अब आप करेंगे क्या, आप लोगों ने इसको करना है, differentiate with respect to not x, with respect to t, यह y variable t के dumps में, तो आप t के respect में इसको differentiate कर दो, dy by dt, तो 3t cube है न, तो 3 और t cube का derivative होता है, 3t का square, यह बन जाएगा 9t का square, ऐसी सेम चीज़ बेटा आपको वहा भी करना है, आप इसको भी differentiate करो, with respect to t, x का derivative, t के respect में, dx by dt, तो क्या होगा 2, t square का तो 2t होता है, तो यह 4t बन जाएगा याद, ओके सर को इतिकत वाली बात नहीं है, अब हमको चाहिए क्या, हमें चाहिए dy by dx, तो याद रखे, इसको find करने का जो तरीका है न, numerator में y है, denominator में x है, तो आपने करना क्या है, आपने इस y को, आपने इस y के derivative को, यानि कि dy by dt को numerator में रखना है, divided y, आपने denominator में उस x के derivative को, यानि कि dx by dt को रख देना है, तो उससे देखो हो गया, dt से dt तो कट जाएगा, आएगा क्या, dy by dx ली आएगा, तो देखो dy by dt की वेलोब कितनी है, 9t square upon, dx by dt की वेलोब को इतनी है, 4t, यह बन जाएगा 9 by 4, और साथ में हमारा आजाएगा, तो यानि कि अगर आप dy by dx निगालना चाहते हैं, तो उसमें भी आपको वेटा आंसर जो आपको निकलेगा ना, वो t के दम्स में निकलेगा, आपको t की ही वेली नहाँ पर put करनी होगी, तो यह क्या है, dy by dx, ऐसे कहीं सारे question हो सकते हैं, जैसे मैं आपसे बोलो, कि हमारा जो x है, वो sin theta है, हमारा जो x है, वो sin 2 theta है, करे बताओ, dy by dx क्या होगा, dy by dx क्या होगा, तो तरीका simple है, जो x दे रखा है sin theta, उसे differentiate कर लो भई, dx by d theta, sin theta का क्या बन जाएगा, यह cos theta बन जाएगा, ऐसी जो y दे रखा है, sin 2 theta, sin 2 theta, इसका derivative क्या हो जाएगा, आप बोलेंगे इसका derivative ची है, तो sin 2 theta का हो जाएगा कितना, cos 2 theta, लेकिन बाद में 2 theta का भी करो जाएगा, तो 2 में 2 आ जाएगा भई, ठीक है, अब चाहिए क्या, हमें चाहिए क्या, हमें तो चाहिए dy by dx, तो बटा मैंने तरीका क्या बताया, अचाहिए मैंने mistake करती है, d theta लेखो भई, यह d theta है, y का derivative dy by d theta, divided by dx by d theta, तो y का derivative था, 2 cos 2 theta के upon में, x का derivative, x क्या है याँ पर, sin theta, sorry, इसका derivative क्या है, इसका derivative है, cos theta, तो दोस्तों, यह हमारा इसमें, answer आचका है, इसको आप इतना ही छोड़ सकते हो, आप चाहो तो इसमें, cos 2 theta का कोई formula वेरा भी लगा सकते हो, बट मैं इसको इतना ही छोड़ देता हूँ, ठीक है, जैसे यह किया, ऐसे देखो, मैं आपके सामने question रख देता हूँ, आपकी book से देखो एक question रखते हैं, आपकी book से देखो एक question है, x है हमारे पास, a theta minus sin theta, find dyy dx, तो इस में क्या हो जाएगा, जो x दे रखते हैं कितना, a theta minus sin theta, आप देख सकते हैं जो x है, यह x डिबेंड करता है theta के उपपर, तो इस x को theta के respect में differentiate करो, a theta का हो जाएगा 1, sin का हो जाएगा cos theta, ऐसी y का भी निकालो, y जो क्या है, a 1 plus cos theta, तो यहाँ बेr dyy d theta निकालेंगे, तो a constant 1 का 0, और cos का minus sin theta, ना हमें चाहिए क्या, dyy dx, तो क्या करोंगे भई, जो y का derivative है, minus a sin theta, उसको divide जो किससे, a 1 minus cos theta से, a 1 minus cos theta से divide करती है, अब आप यहाँ देशे कहते हैं, a से a cancel, और इसमें एक क्राम और क्या जा सकता है, आपके बुक के पीछे वाल आंसर मैच करवाता हूँ, sin theta का जादू लगा हो भई, 2 sin theta by 2, cos theta by 2, denominator में, 1 minus cos theta का जादू क्या होता है, 2 sin square theta by 2, यह step आप लोगों को समझ में आया या नहीं आया भई, आजी, देखो, चीट कोई, नहीं तो है नी भई, कहीं बार use or की है, आपको मालूम है कि cos 2 theta क्या होता है, 1 minus 2 sin square theta, तो 2 sin square theta जब left में आता है, तो क्या बन जाता है, 1 minus cos 2 theta, cos 2 theta को right में भेज दिया, दोनों साइट से angle को half कर लो, तो 1 minus cos theta, right, ऐसी, sin 2 theta का फॉरून होता है, 2 sin theta cos theta, दोनों साइट से एकल मैं angle को half कर दूँ, तो जागा 2 sin theta by 2, cos theta by 2, तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं, 2 से 2 cancel, sin से sin cancel, उपर बचेगा cos theta by 2, नीचे बचेगा हमारा, sin theta by 2, अब जो cos by sin है बन जायागा, cos theta by 2, right, तो दोस्तों मैं मान के चल रहा हूं, आपको इबात समझ में आ गई होगी, y का derivative a 1 का 0, जो cos का माइनस sin उपर आ गया, 2 sin square, sin sin उपर गया, cos theta by 2, तो दोस्तों है हमारा इस question का, आचल आ चुक गया है, जैसे यह किया, ऐसे ही आपकी book में, एक question है, question number 8, कहता है कि, जो x है, x वो है, a cos t, प्रस्में log, प्रस्में log, 10 t y 2, log 10 t y 2, एंड जो y है, वो y कितना है भाई, y है हमारे पास, a sin t, a sin t, तो देखो, उसका derivative पर तो कोई दिख्का दिनी आया है, या नहीं दिख्केद वाली बाते नहीं, a sin t का क्या हो जाएगा, costing है ना, यहाँ problem है थोड़ी सी, यहाँ पर d x by dt निकालना है, तो क्या करें, तो देखो भाई, a cos का minus sin t, log का करोगे तो 1 by 10 t y 2, फिर 10 का करोगे तो क्या बनेगा, sec square t y 2, फिर t y 2 का भी करोगे तो क्या जाएगा, 1 by 2, दुवार देखो, दुवार देखो, दुवार देखेगा भी जा, देखो क्या है, cos का minus sin t, log का, यह 10 नीचे आ गया, फिर 10 का करोगे तो 10 का क्या होता है, sec square t y 2, फिर t y 2 का करोगे तो t के respect में, तो वो 1 by 2 जे बनेगा, और यहाँ पर भी डाम ट्रैकेट को कर देगे, close, ठीक है, ठीक है दोस्तों, अब देखो, इसको simplify करो, a minus sin t, sec square t, 10 तो बन जाएगा क्या, sin t y 2 के अपॉन में, cos t y 2, sec square क्या बन जाएगा, 1 के अपॉन में, cos square t y 2, और यह 1 upon 2 बिटा, ऐसी मारा चलता रहेगा, ठीक है, यहाँ आपर आप देख सकते हैं, 10 को sin by cos लिख दिया, जो sex square था, वो नीचे आगया, cos square बन गया, और 1 by 2 ऐसी चली रहा है, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि इस से, यह cancel, अब जो चीज़ है हमारे पास आ रही है, a minus में, sin t, फिल, 2 नीचे है, sin, t y 2, आगे, cos, 2 को मैंने पहले लिखती है, दन उसकी बाद, a minus में sin t, और आप देख सकते हैं, यह जादू बन गया, भी थोड़े पहले पहले में लिखा था, कि 2 sin theta y 2, cos theta y 2 के लिखे, sin theta लिख सकते हो, तो यहाँपर बढ़े क्या है, यहाँपर 2 sin t y 2, cos theta y 2 के लिखे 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 लिख सकते हो, तो देखे, sin t into sin t, minus sin square t, plus का 1, अपॉन में sin t, जब इतना हो जाता है, तो a, 1 minus sin square t, क्या बनेगा, cos square t, denominator में क्या है, sin t, और यह बटा, कदम, खलास, dx by dt आगया, अब चाहिए क्या भाई हमको, हमको चाहिए dy by dx, तो उसके लिए y के derivative को, divide करना होता है, x के derivative से, तो y के derivative हमें निकाल रख्या है, a cos t, a cos t, और जो dx by dt हैबटा, dx by dt, a cos square t, के अपॉन में, sin t, a से a cancel, और आप यहां में देख सकते हैं, हमार a cos से यह cos भी कट जाएगा, अब क्या भुचरा हमारे पास, cos t, upon में sin t, यह cos by sin quad बनेगा, और वही one by quad हमारा, 10 t बन जाएगा, तो दोस्तों, यह question में हमारा यहां भी हो जाएगा, समाप्त, आप अपने doubts में मुझे बदा सकते हैं, instagram में मुझे भेज दे आपने question को, ठीक है न, और जिस भी question में बटा book के, जिस भी question में आपको problem आए, आप मुझे बदा दो हाँ पर क्यो हाँ दिक्कत आपको, तो फिर इस वीडियो के बाद बदे, एक doubt session में अलग से आप लोग के लिए चलाने स्टार्ट कर दो, तो हमें पांच मन ददस्मेंट के doubts वाले कहीं सारे वीडियो आप लोगों के लिए बनाना शुरू कर दूँँगा, ठीक है, तो हमने parametric form कर लिया है यही concept है, बुक में जितने question सारे ऐसी है यार, एक 7th question काफी लंबा question है, वो आप लोगों के हवाले है, नहीं होगा तो मैं बताऊंगा तो चलिए दोस्तों एक question आपको और 5.6 से करवा रहा हूं, देखिए एक question यह है, हमें x दे रखा है, y दे रखा है और हमें कहता है कि इसमें dy by dx find करो, तो देखिए इसमें क्या है न हमें जो x की value दे रखी है, x के हमारे पास, यह है a cos theta plus theta sin theta तो इसमें मुझे find करना है dy by dx, तो उसके लिए सबसे पहले हम x का derivative कर देंगे theta के respect में, तो देखिए a cos का हो जाएगा minus sin, बड़ आप यहां पर देख सकते हैं theta और sin theta दोनों ही variable है, तो इसलिए बटा यहां पर प्रोरेट टूल रहाना पड़ेगा और उसके लिए हम second को ऐसे लिखेंगे और first का कर देंगे one, फिर first को ऐसे लिख देंगे और sin का कर देंगे cos, अब आप यहां देख सकते हैं, इस sin से यह sin हो जाएगा cancel, हमारे पास बच्छे का a theta cos theta ठीक है, तो देखें, अब यहां पर भी क्या है, हम derivative करेंगे dy by d theta निकालेंगे, तो a sin का हो जाएगा cos minus, यहां theta और cos theta पर आप प्रोरेट टूल लगा सकते हैं, तो देख सकते हैं, cos second as it is, theta का one होता है लिखने के जो रोत नहीं है, फिर theta as it is, cos का हो जाएगा minus sin theta bracket close, और यहां पर आपने सकते हैं, इस cos से यह cos भी होता हैगा cancel, और बचेगा a minus और minus plus का theta sin theta, so now हमें question में चाहिए क्या था, हमें तो चाहिए था dy by dx, तो उसके लिए हम लोगों को y को differentiate करना होता है x से, और y का derivative, a theta sin theta, a theta sin theta divided by x का derivative, a theta cos theta, a theta cos theta, अब आपके सकते हैं, sin को cos theta divide करेंगे बटा तो यह मन जाएगा 10 theta, और यह हमारे पास आ जाएगा dy by dx, तो 10 theta हम लोगों को यहां पर मिल चुका है भाई, dy by dx हमा रहे हैं यहां पर निकल चुका है, तो दोस्तों यही हमारा parametric form यही है भाई, ऐसी question आपको parametric form में देखने को मिलेंगे, एक दो question हो सकता है, बुक में किसी question में आप first जाएं, जिसमें आपको दिक्कत हो भाई, comment में आप मुझे बता देना कि sir हम से यह question नहीं हो रहा है, बाकी में आपको मालूम ही आई है कि मैं पूरा chapter जब आप लोग लिए बना रहा हूँ, तो इसके वाद फिर doubt series भी मैं चलाऊंगा, आपके जो problem सुंगी वो मैं उनके लिए एक separate 5-5-10-10-minute की वीडियो बनाऊंगा या, तो अचले अब हम चलेंगे 5.7 की तरफ, अब हम चलेंगे अगली exercise की तरफ, हम चल रहे है second order derivative की तरफ, second order derivative, तो देखी क्या है, हमें अगर जैसे y equal to fx दिया गया होता है, y equal to fx, तो आपको मालूम है कि इसको जब हम differentiate करते हैं with respect to x, तो y का derivative वो क्या बन जाता है, वो dy by dx बन जाता है, ऐसी होता है न, उस fx के derivative को आप लोग f dash x लिख दिया करते हो, हाँ, इसको y1 में लिखते हो और y dash, इन सभी नामों से भी आप इसका represent किया करते हो, अब अगर मैं आप से बोलूँ कि इसी चीज को दुबारा से differentiate करो, दुबारा से इसी चीज को differentiate करो, जो derivative तुमने निकाला है उसको दुबारा differentiate करो, तो देखो ऐसा यह जो चीज आप होती है, d2y upon dx2, जो f dash x है, वो क्या बन जाएगा, f double dash x, वो जो y1 वो क्या बन जाएगा, y2 और वो जो y dash वेड़ो क्या बन जाता है, y double dash, यह लिखने का तरीका है भाई, यह होता कहा है न, इस d y y d x का हमने करना है derivative, यान इसके बार d y d x लगाना पड़ेगा, तो d d d d का square, d x d x d x d x का square है, यहाँ पर bracket है जो लगाया नहीं जाता है, ऐसा लिखा जाता है, इसको यह अगर मैं बनूँ कि दुबारा से differentiate कर दो, दुबारा से इसको differentiate कर दो भाई, triple dash y 3 बन जाएगा, अरे y triple dash आजएगा है अप्यार, तो यह है भाई यहाँ पर, अब देखो question कितना असान असान देखो, आपने जितना differentiation सीखना था वो सीख लिया है, उसका ही use यहाँ पर करें के मिता, जैसे मैं बनूँ y equal to x का cube, बताओ इसका derivative क्या, तो आप बोलोगे 3x square, मैं बोलोगे इसको भी दुवारे से differentiate करो, इसको भी differentiate करो, तो 3x square का क्या हो जाएगा, 6x, खत्म बस यही है भाई इसमें, मैं आपसे बोलो y equal to log x, इसको differentiate करके क्या आता है, तो आप बोलोगे log x का 1y x हो जाता है, इसको भी differentiate करो, तो dy बे dx को जब दुवारे differentiate करते हैं, तो यह बन जाता है, d square y upon dx square, और जो 1y x हो बन जाता है, minus 1y x square, तो यह इस तरह से इसमें चला करता है भाई, अब जैसे, मैं question लग देता हूँ, y equal to x sin x, अब मैं इसको differentiate करके बताओ क्या आएगा, तो आप बोलोगे भाई कि dy बे dx निकालना है, तो यहाँ पर first और second, product tool लगाना पड़ेगा, तो देखो product tool क्या मोलता है, second as it is first का 1, first as it is second sign का cos x, ठीक है, अब इसको दोवारे differentiate करेंगे, with respect to x, तो dy बे dx क्या हो जाएगा, d square y upon dx square, तो sin x का हो जाएगा, cos x, first or second, देखें, यहाँ product tool लगाना पड़ेगा, तो second को लिखेंगे as it is, first x का हो जाएगा one, फिर first x को लिखेंगे as it is, और cos का हो जाएगा, मानस में sin x, अब आप देख सकते हैं यहाँ पर, यह cos और यह cos बन जाएगा, 2 cos x, मानस में x sin x, और यह हमारा इसमे answer ने के लिखेंगे एक बच्छा है, second as it is first का one, second का cos, cos x का one, x cos का minus sin, ठीक है, तो दोस्तों हमारा इसमें यह answer आ गया है, जैसे यह है, ऐसले को और भी कोशिक बन सकते हैं, मानलो मैं बोल देता हूँ, आपके वास ने जाता है x square, और e की पाउर में देता है 3x, ठीक है, तो अब differentiating तो करना है क्या है उसमें अब, dy बे dx निकालना है है, तो प्रोडे 2 लगा लो, second as it is, first x square का, 2x, first as it is, x square as it is, e की पाउर 3x का, e की पाउर 3x, 3x का भी करोगे, into में क्या जाएगा, into में 3 आ जाएगा भाई, अब यहां पर देखो, ऐसा है ना, second derivative करने के लिए, आप e की पाउर 3x पहले common ले लो, तो यह बन जाएगा 2x, 2x, और वो बन जाएगा 3x का, square, यह dy by dx आभाई, अब इसको दोबारा से differentiate करो, देखो पहला आपने differentiate किया, with respect to x, इसको दोबारा से differentiate करो, with respect to x, तो देखो यह क्या बन जाएगा, यह बन जाएगा d2y, upon me dx2, तो देखो यहां पर यह first है, और यह पूरा मेरे लिए second है, चेक के लिएक बड़ मैंने comments ही लिया है, plus 2x, x square ठीक है, एक की पावर 3x कावं तो 2x बचेगा, हम भी 3x कावर बचेगा, अब differentiate करेंगे, तो second as it is, second as it is, derivative first का, एक की पावर 3x का derivative, e की पावर 3x, इल्टो में पावर का भी करोई तो 3, फिर plus, अब first as it is, derivative second का, 2x का तो 2 हो जाएगा, 3x square का 6x हो जाएगा, ओके, यहां पर आप देख सकते हैं, फिर से आप e की पावर 3x common ले सकते हो, और वो जो 3 है, इसके में पर यहां कर दो, 3, 2, 6, 3, 3, 9, और यह common आगया भार, यह भार आगया तो बच्छे का 2 plus 6x, और last में पिटा, e की पावर 3x, 9x square, 6 और 6, 12x, प्लस में 2, और यह दोस्तों हमारा answer आगया, तो यह हमारा question में answer आगया, second derivative निकालने में मेरे खाल से, आप लोगों को कोई दिकत नहीं आएगी, आप इस second derivative में इस तरह की question तो कम आते हैं, proving वाले question पहले जादा आया करते थे यार, आप क्योंकि MC की based questions भी आप लोगो आप देखने को मिलेंगे भाई, इसा है न, MC को यह नहीं कि फिर आप लोग जो बड़े वाले question उनको करना ही छोड़ दो, ऐसा नहीं है भई, उनको भी करना है, करना सब कुछ आप लोगो ने, ठीक है, यानकि पहले जो त्यार ही कर रही थे न, वो तो करनी ही है, उसमें ही समझे लोग कि अब आपने थोड़े objective type questions की भी आप लोगों ने practice करनी है, ठीक है न, क्योंकि कहीं बार होता गया है आपको यह बड़ा question दे दिया, यह बड़ा question दे दिया, अब मैं आपसे भूल तो कि बता आप इसका secondary tip क्या होगा, secondary tip क्या होगा, और option देता हूँ, चार option, तो चारों में से कोई एक option आपको select करना है, तो होगा क्या, करना तो पूरा पड़ेगा है न, फिर भी आपको, बस यह कि हाँ यहाँ पर पूरा तरीके से इसको क्या करते है, तो बच्चो आना पूरा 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 method आने चीवट आप लोगों को, ठीक है न, तो मैं क्या बोल रहा हूँ, जैसी तयारी आप लोग पहले करते वारे तयारी वैसे रखो उसको भी continue करना है, लेकिन बस अब उसमें extra क्या practice करनी है, objective type जो आपके question हों कि उनकी भी आपने extra साथ में practice करनी है, ठीक है, अब देखिए, कुछ question देखिए, एक आपके book का question हमारे पास, फिर एक NCRD से भार कभी question कराऊंगा, तो देखिए, y equal to cos inverse x है, कहता है कि second derivative निकालो, but in terms of y, y के terms में निकालना है, आप सुचो यही question अब आपके पास objective में आजाए, चार option आपको दे दिया जाए नीचे, ठीक है, फिर आपको बलते कि बता कौन सा option सही है, तो बेटा, करना तो फिर फूरा पड़ेगा, है ना, तो देखिए बड़े, अब क्या किया जाए धर, करना यह देखो कि, जो y दे रखा है, cos inverse x, यहां से हम कहा सकते हैं कि, अगर मैं cos को इदर ले आओ, तो हमारा cos y जो है, वो x के पला जाएगा, अब देखो, अब मैं इसको अब अगर डिफ्रेंशेट करूँ, with respect to x, तो बनेगा 1, right, इस sign को उस तरह बेंज दो, देखो, मैं डालेक लिखते हूं, sign जब उसके denominator में जाएगा, तो 1 by sign बनेगा, और उस 1 by sign की value क्या हो जाएगी, cosec और minus 3 मैंने right में transfer कर दिया, अब इतना हो जाता है, अब मुझे इसको दुवारा से डिफ्रेंशेट करना है, with respect to x dy by dx को जब x के respect में differentiate करोगे, तब जाके बनेगे क्या बनता है, d2y upon dx2, तो देखे, minus, cosec का derivative होता है, minus cosec into cot, फिर y का भी करोगे, तो क्या बन जाएगा, dy by dx, x के respect में होगा है, तो देखे, अब देखो क्या होगा, यह minus और यह minus plus, cosec y, cot y, अब वो जो dy by dx था, तब उस dy by dx की value क्या है, वो है minus में, cosec y, तो देखे, cosec और cosec, minus cosec square y into cot y, अब दोस्तों, यह question यहाँ पर हो जाता है, हम लोगों ने second derivative निकाल दिया in terms of y, question यहाँ पर खतम, ठीक है, ऐसे देखो कुछ और proving वाले question आपकी book में आपको देखने को मिल सकते हैं, देखे, question दे रिखा हम लोगों को, कहता है y जो है, वो equal to 500 e की power में 7, 600 e की power में minus 7, कहता कि इसके जरीए आप लोगों ने ये चीज़ प्रूब करके दिखाने हैं, तो कैसे करें भाई, करना क्या है, इसी चीज़ को दुबारे से भी differentiate कर दो, with respect to x, तो y का क्या हो जाएगा, dy by dx, 500, e की power 7x है, power क्या करोगे, तो इंटो में 7, 600, e की power में minus 7 है भाई, तो power क्या क्या हो जाएगा, minus 7, right, अच्छा, अब अगर मैं बनूँ कि इसी चीज़ को दुबारे से भी differentiate कर दो, with respect to x, तो देखें, ये क्या हो जाएगा, ये बजाएगा, d2y upon dx2, यहाँ पे 500 और 7, इन दो के साथ कोई छिडखानी नहीं करनी है, derivative किसका करोगे, e का, और e का क्या, e की पावर 7x, इन टू में 7, यहाँ पे लगा सकते हो, फिर 600 और minus 7 की साथ, इसके साथ कोई छिडखानी नहीं करनी है, इसका derivative, e की पावर माइनस 7x, इन टू में, माइनस का 7, अब आप यहाँ पर इच्छी देखेंगे, 7 और 749, 7, 749, तो, 49 आ जाएगा, कॉमन, बचेगा हमारे पस के था 500, e की पावर में 7x, फिर यहाँ बचेगा 600, और e की पावर में, माइनस 7x, ठीक है, यह हमारे निकल गया क्या, d2y अपन में, dx2, अब यह देख सकते हैं, 49, यह दो पूरी वैल्यू है, यह दो पूरी च्छी अबड़ा, आप जहां से देखें, यह दो पूरी च्छी यहाँ पर ही कोशिन हो गया, खतम, चलते हैं, next कोशिन की दरफ, प्रूविंग वाले इस तरह से कहीं सारे कोशिन बन सकते हैं, कहीं सारे, ठीक है, यहाँ पर देखें क्या दे रखा है, y a emx प्रस b enx, और यह चीज प्रूब करके दिखाने है, तो देखें ऐसा है न, y तो ठीक है, तो देखें, मैं इसको deficit करता हूँ, y a e की पावर में mx प्रस b e की पावर में nx, हमें चीज यह dy by dx, dy by dx, तो देखो, a constant है, e की पावर mx, mx का करोगे तो वो m हो जाएगा, फिर b e की पावर nx, nx का करोगे तो वो n हो जाएगा, ठीक है, अब इसको तो दोबारा differentiate करो, फिर से, a m, e की पावर mx का derivative, e की पावर mx, फिर mx का भी करोगे तो into में m आएगा, तो उसकी जगे मैं यहाँ स्क्वेर लिग देता हूँ, ऐसी, b n, e की पावर nx है, पर इस nx का करोगे तो यहाँ, n स्क्वेर बन जाएगा, तो देखो, अब हमारी यह लेप्रेंट साइड है, जो हमारी लेप्रेंट साइड है, वो क्या है, y double dash, minus y dash क्या था अगे, m plus n y dash, और plus में mn y, तो देखे, y double dash की value यह रही, यह बाई आपके लिए y double dash है, y dash, ठीक है, तो देखे, इसकी value पूट करो है, a m square, e mx plus b n square, e nx, minus m, m plus n, y dash की देखे, y dash, a m, a m e ki power mx, b n e ki power mx, then last, mn, mn y, y की जगे, a e ki power mx, plus b e ki power mx, okay, equal to है, अब देखेंगे, यह तो ऐसी रहेगा, a m square, e ki power mx, b n square, e ki power mx, यहाँ पर minus m की मुटिप्लाइस पूरे से करो, a m square, e ki power mx, minus b m, n, e ki power mx, फिर n की मुटिप्लाइस पूरे से करो, a m, n e ki power mx, b n square, e ki power mx, then last, mn की मुटिप्लाइस पूरे से करो, m, n, a, e ki power mx, फिर b, m, n, e ki power mx, फिर b, m, n, e ki power mx, तो दोस्तों, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमारा क्या के cancel हो रहा है, हमारी जोची cancel हो रही है, हमारा यहाँ पर, a m square, e ki power mx, इससे यह cancel, b, m, n, और b, m, n हमारा है, यह इससे हो गया, cancel, फिर b, n square, e, n, x, यह इससे हो गया, cancel, और यह इससे हो गया, cancel, और सब काटिपीटिके मेंट हमारे जो फैनल आंसर आ गया, वहा गया, 0, हम चलेंगे दोस यहाँ पर इस question को करने का एक दूसरा method मैं आप लोग को बताऊंगा, देखिए, हमें y given है, 3 cos log x plus 4 sin log x, और उससे यह prove करना है, तो देखो, एक तरीका क्या है, आप यहाँ से dy by dx निकालो, d to y by dx to निकालो, और y की वहले लेपरेंट साइड पर पुट करतो, वह equal to 0 आ जाए sin log x, ठीक है, तो देखिए, ऐसा है नहीं, इसको जोगा हम differentiate करेंगे, with respect to x, तो देखो, y का derivative हो जाएगा, dy by dx, 3, cos का derivative minus sin log x, log x करेंगे तो 1 by x, फिर 4 sin का cos log x, और log x करेंगे तो 1 by x, ठीक है, हमने differentiation कर लिया, अब इतना जब हम कर लेंगे तो अब हमने second derivative अभी नहीं करना है, 3 cos का minus sin कर दिया, 4 sin का cos लिख दिया, log x कर लिख दिया, यह जो denominator में यह जो x है, इस x को उठा के left side में लिया होगा है, जैसे आप देख सकते हैं, यह जो minus 3 sin log x से साथ में, plus में 4 cos log x है, आप मालों है, दोनों का denominator तो सेम नहीं है, दोनों के क्या है, x है, अब सोचों, मैं आपसे बोलता हूँ कि यह जो हमारा x है, इस x को उठा के यहां लेओ, ठीक है, और denominator बहुट जाएगा फिर, यह कुछ इस तरह की चीज़ी हमारी पास बचेगी, जो x है, उसको में left में लिया, अब जब इतना कर लेते हैं, उसके बाद हम लोगों ने अब इसको दुवारा से टिफ में शीट करना है, with respect to x वो भी, ठीक है, तो अब यहां पर ध्यान देना, हम लोगों ने करना है, second, product लगा है, second as it is, dy by dx as it is, derivative पहले गा, x का derivative, 1, फिर, first function as it is, और dy by dx का derivative बजाएगा, इतना हो जाएगे, उसके बाद क्या करना है, तो देखो, left side में आपके बास है क्या, dy by dx plus x d2 y by dx2, उसके पाद, यह जो denominator में यह जो x है, उस x को भी left में ले आओ, बार बार जो denominator में जो variable आएगा है, उसको left में लाते है रहो, और इस में से आप minus common ले सकते हूं, minus common ले लिया, प्लस का 4 sin log x, अब आप गहामरे इक चीन देखेंगे, x into dy by dx, x into x, x square d2 y by dx2, और minus 3 और यह जो पूरी चीज़े बिटा, यह y बन चुकी है, यह question में आपको दे रहा है था, question में क्या दिया था, y equal to 3 cos log plus 4 sin log, देखो यह चीज़े आ चुक है, 3 cos log plus 4 sin log, तो वो y बन गया, next time minus minus y को भी left में लिया, देखो यह हमारी बस बच क्या रहा है, x square plus x plus y equal to 0, तो यह चीज़े हम लोगों प्रूब करनी थी और वो हम कर भी चुके हैं, तो जैसे आपने यह question किया है, ऐसे देखो एक question में आपको कराता हूँ, थोड़ा अलग question, बोड की पेपर में question आया था, यह question, y equal to x की power x और यह दे रखा है, यह से दिखर करके दिखाना है, अब देखो यहाँ जो चीज़े है ना, पावर में variable है, बेस में variable है, तो बिना लॉग लगाए तो derivative निकल ही नहीं सकता, लॉग लगाओ यार, लॉग x की पावर में आजाएगा x, और यहाँ पर वो जो x है, वो x पहले, x इंटू में log x, यह क्या चीज़े है, यह है log y, आप देखें, यह हमारे लिए यहाँ पर प्रोड़ लगाएंगे तो यह first और हमारे लिए हमारे लिए आएगा second, तो इसको differentiate करेंगे with respect to x, तो अब क्या होगा, log y है, log y के तो होगे तो 1 by y, dy by dx, log y का 1 by y, dy by dx, यहाँ पर क्या होगा बेटा, यहाँ पर प्रोड़ लगाएंगे, log x, x का 1, with x, और log x का 1 by x, second as it is first का 1, first as it is second का 1 by x, then उसके बाद, dy by dx, y को भीज़ो उस तरफ, क्या बचना हमारे पास, log x plus 1, right, इतना बचना हमारे पास आचुका है, अब जो है, इसमें, इसको हम दुवारे से differentiate कर रहे है, with respect to x, तो देखो यह बन जाएगा, d to y के अपान में, dx to, और यह बन जाएगा, यहां तो बचना लगेगा, बचना लगाओगे, तो, second as it is, first y का क्या बनेगा, dy by dx, फिर first as it is, y as it is, log x plus 1 का, log x का 1 by x, ठीक है इतना हो जाता है तो लेकिन प्रूब करने वाले चाहिए वो तो different है यार प्रूब तो हमें ये करना है हमें d to y by dx तो चीह हमें कहीं पर भी log x ली चाहिए यार ये अटाना पड़ेगा हमें हमारे पस ही जो answer में log x plus 1 आ रहा है इसको अटाना पड़ेगा तो देख सकते हो यहां से log x plus 1 की value निगल जाएगी log x plus 1 की value निगल जाएगी 1 by y और dy by dx यानिकि यह जो y है y उस y को इसके निचे रहाओ तो 1 by y dy by dx वो value है किसकी log x plus 1 की तो मैं इसको यहां put कर लेता हूँ log x plus 1 की value is 1 by y dy by dx आगे एक dy by dx और भी चल रहा है साथ में plus का y by x भी है ठीक है तो देखें अब क्या होगा इसको left में लियाओ minus 1 by y और dy by dx तो दो बार है तो dy by dx का हो जाएगा whole square और यह y by x भी left में लियाओ तो minus y by x और यह equal to हो जाएगा 0 तो दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पर second derivative test के जो questions है वो भी हम लोगों ने देख लिए है और 5.7 भी हमारी हो जाती है समाथ ठीक है बच्चों 5.8 आपकी लास्ट एक्साइज रही है फड़ा फट से मैं उसके concept आप लोगों को बदा देता हूं और जो प्रैटिकल फाइल आप लोगों ने शायद मैस की बनार की होगी उसमें भी रॉल्स थियोर्म और मीन वैल्यू थियोर्म बे कोई आपका आपका शायद तो बेटा आज हम बात कर रहे है रोले इस थियोर्म की किसकी थियोर्म की मेरी बच्चो देखता की मेरे बच्चो रोले ऻुक्त इनोंने बाद क्या बुली इन्होंने बात क्या बुली बटा कि अगर कभी हमारे पास एक function है y equal to fx और यह जो function है मेरे दोस्तों कि इस दिस्टेमट मेरे फ यस और यर वत बाने लिदिए सै एक को in open interval a, b and if f a is equal to f, b अगर यह तीन चीज़े हुई then, then dy by dx add x equal to c will be 0 where this c belongs to belongs from a to b बस बीटा, यह इतनी सी हमारी यह रोले थे हो रहा है, मैं मान के चल रहा हूं, सबको समझ में आगी हो गई जैसे बीटा, जैसे बीटा कहीं चले गया था बीटा जैसे बीटा, जैसे एक वो जाड़ फूक वाले बाबा होते ने बीटा बाबा जी, आप उनके पास जाते हो, कि बाबा जी, खाना खाना के बाद भूक नहीं लग रही है ठीके जी, सोने के बाद नीन नहीं आ रही है तो बाबा जी क्या बुलते हैं बीटा, कि अगर खाना खाना के बाद तेरे को भूक नहीं लग रही है सोने के बाद तेरे को नीन नहीं आ रही है, तो पक्का तेरे पर भूत लगा हुआ है कोई आत्मा, कोई चुड़ाल बीटा, तेरे सर पर सवा रहा है है इस तरह यह कंदिशन होती है न पता तेरे साथ ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है अगर यह दो चीज़ों हो रही है तो इसका यह है ठीक है नहीं तो वह चीज हमारे रोले बाबाने भी क्या बुला कि एक फंक्छन है F, एक function है F, वो function क्या workload是 contains कि नहीं है इस A और B के पीच में, ये पहले बात दुने ने पूछी, कि क्या function continuous है या नहीं है, फिर दूसरी चीजों क्या पुछते हैं, कि क्या function differentiable है या नहीं है A और B के पीच में, ये दूसरी बात पूछी नोने, फिर तीसरी बातों क्या पुछते हैं कि क्या F A और F B भी आपस में दोनों एक दूसरे के equal हैं या नहीं हैं ये तीन चीजे अगर equal हुई तो बाबा जी की कही वी बात बिटा सत्या होगी देन देन रॉल स्टेवर्म विल बी अप्लिकेबल तर मतलब फिर एस इंटरवल के अंदर किसी भी पॉइंट पर हम डी बाइब पर टी एक्स करेंगे मतलब जब वैल्यू पुट करेंगे तो जीरो है बाबा जी ने बोला कि क्या ये तीन चीजे तेरे अंदर है कि नहीं आई ठीके ना अगर ये तीन चीजे हैं तब मेरी कही हुई बात सत्य होगी इन तीनों में से अगर कोई भी एक भी चीच अगर अप्लिकेबल नहीं है जैसे माल लो फंक्शन कॉंटिनेस ही नहीं है तो आप क्या बोलेंगे रॉल्स यरूम इस नॉट एप्लिकेबल फंक्शन एप्लिकेबल कॉंटिनेस है डिफ्रेंशेवल है एफ ए और एफ भी है या नहीं एक दूसरी के एक वल नहीं है तो अगें रॉल्स यरूम इस नॉट एप्लिकेबल होगी पहले कॉंटिनिटी फिर दिफ्रेंशेविल्टी और एफ एफ इन तीनों को बेटा आप लोगों इस सिक्वेंस में चेक करना है ठीक है मेरे दोस्त अब रॉल्स एप्लिकेबल है चलो ठीक है पर रॉल्स है क्या तो यह बोला जाता है बिटा कि ए और बी के बीच में ना कोई एक ऐसा नंबर होगा एक कोई ऐसी वैली होगी जिस पे हमारा डेरिविटिव जीरो बन जाता ह होगा बस यही है बटा रॉल्स अब इसी चीज़ को एक बार ग्राफिकली समझाओं बच्चों तब मेरे काल से ज़्यादा क्लियरिटी आएगी ठीक है ओकी सब्सक्राइब मेरे प्यारे बोले न्यारे बच्चों सब्सक्राइब के ए और बीके मैंने बीचों बीच होगा म कालूम निया भाई बटा है उनके बीच में कहीं पर ठीक है अलोगी सब्सक्राइब कि जी सर इस परसंट नहीं बता रहे हैं कि वाई यह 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 दूसरा घदा आपने आयूश ही था नहीं पक्का है आयूश तुहीं था चल नहीं बता रहे हैं कि छो रवाय देख सो के एक फंक्शन दिखा दे रहा बच्छोब ग्राफ बना रहे है मैंने इसका इक भाई ठीक और इस पॉइंट पर एक्स की वैल्यू एए इस पॉइंट पर एक्स की वैल्यू भी है ठीक है क्या इस ए से लेकर बी तक हमारा फंक्शन कॉंटिनेस है की नहीं है इस सीधा बन रहां बिलाव टाब रेक क्या फंक्शन डिप्रेंशिबल है की निया बिल्कुल आज अगर हुआ तो इस पॉइंट पर वाय की वैल्यू एफ ए बोल सकते हैं इस पॉइंट पर वाय की वैल्यू एफ ए बोल सकते हैं इस पॉइंट पर वाय की वैल्यू एक दूसरे की एकवल है की नहीं है अब फंक्शन कॉंटिनेस भी है डिफ्रेंशिबल भी है और एफ ए और एफ बोला इन्होंने बोला कि पक्का अब इस ए और बी के बीच में कहीं पर न एक पॉइंट ऐसा आएगा जहाना इस कर्व के बन सकता है और वोगोजा टैंजन तो इस कहीं सारे बन सकते हैं और टैंजन थे अब कॉछिस ने बात हम कर रहे हैं वो टैंजन बात हम कर रहे हैं न वह टैंजन ऑक पैरलेल टू एकस्सिस ओगा हो तैंजend पेरल्लेल टू X-Axs हो गा हम मेर एंग बात बता हो कोहीजों वी टैंजेंट गर चुछ अ्प्रा च सुछाड करेगा वह कभी भी एकसिट को कुट करेगा पर अधर इंगर apl तो पक्की बात है इस पॉइंट पर अगर मान लो एक्स की वैल्यू सी है तो वाई की वैल्यू सी हो जाएगी अगर फंक्शन अगर फंक्शन कॉंटिनस होता अगर फंक्शन कॉंटिनस होता एफ ए और एफ वी इक्वल हैं कॉंटिनस भी है यहां पर एक भी टेंजेंट नहीं बन सकती जो क्या हो जहां पर हमारा टेंजेंट क्या बन जाए पैरलल टू क्योंकि यहां पर तो फंक्शन डिफ्रेंजेबल ही नहीं है यहां पर टेंजेंट बनेगा यहां बनेगा यहां बनेगा तो बता सब्सक्राइब भी हो इसको ऐसे करता हूं कि समझना बात को मैंने एक फंक्शन बनाया यहां से लेकर यहां तक कॉंटिनेंस है एक सब्सक्राइब बनेगी ना कभी भी पैरल्ल टू एक से नहीं हो पाएंगल बनेगा तो बता बच्चों यह बात समझ पारे हो नहीं समझ पारे हो नहीं तो यानि की रॉल बाबा की जो बात है अब कोशिन को कैसा आगा आपके पास कोशिन कैसा आगा उसीज़ को समझना बढ़ा तेंज़न वाला समझ नहीं आया गाई मैं सम्झातों मटा चिंदा मत करो तो भाई अपना यार देख बटा अक्षे भाई अक्षे साह तो फर्स्ट ग्राफ से एक्प्लेंट कर दो में तो भी नी तो भी पूछना था मैं पहले टेंजेंट वाली बात अक्षे को एक्प्लेंट करूंगा फिर मैं तेरे पास आऊंग य स्क्राइब रहें मैं ऊरवाई 15 फ्रीद या इस प्रूंत यहांस चल जाएगा इस को ईहां से चले जाइगा यहां से चले आगा इस पॉइंट के दिन जी सिरो कॉमा लाँव्मॉ इस पॉइंट के को तूंगिनेट हैं 2 दू 1 दू 5 5 दू2 दू 2 कॉमा 5 पहिंट किया है तू रिकर से होगा । Is this 4 ऊसलोप होगा ḥ Yes 2 तू रिकर 4 4 थिल्स तैंझेऑ यह भी उवरण आफ्वर्म शी पाउड शीटिडिंग आफ्टिडिडिडियू आफ्टिडिड़न titanium साइवेड आफ्टिडिज बन autumn sunshine सब्सक्राइब जिलोग जाएए रू हएढ जार एक से नग जो फॉस्टे जार अइन्यिक कि से वह एक ऊश्च深 को कि जिस अमझा दॉर देपर। तो पक्का इस A और B के बीच में कहीं पर पता नहीं यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है, कोई पॉइंट ऐसा जरूर होगा जहां पर मेरा जो, यह जो पॉइंट है, जिस पर मेरा derivative क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, और derivative 0 हो जाएगा मनलब, कि जहां पर जो tangent बनेगी, वो tangent क्या हो जाएगी, पैरलल to x-axis हो जाएगा, अब आल भाई, दक्ष लिए बाई, अब आल भाई, दक्ष लिए बाई, दक्ष कि यहीं ले ले कोशिनर, यह सचार, यह सचार, यह सचार, यह जाए ले ले ले, यह पेपर नो गिरा बना अब ना ना, यह तो महीं समझाना यह लिए बिटा, मैंने, ठीक है, अब अब दे कोशिन क्या क्या पूछ सकता है, मैं बताता हूं तुमको, verify, आप प्रोले यार रोले तुरम यार तो ने रुला दिया नहीं को पहुच जाता है तुम्हें घट कहानी थे के लिए जिलेने आफने तोड़ी होता है अब बच्चों इंटर्वल दे रखाएं दो से लिगा अब रॉल्स वेरिफाइगर नहीं है फिर तुमसे और क्या पूछ सकता इसमें यह दिखेगा अब बच्चा क्या होता है ना जो चीज बड़ा मैंने आप लोग को थोड़ा यह सम्झाया ना सर में दर्द देकर यह यह बच्चे को पता ही नहीं होती है निया ने यह चार सिम्बल सी लैने अंध की होती है में अन्युक्त अ कॉंटिनिस तो है डिफिसे ब्राबर अपी तो है जैसे इसी बात करते है अ हमारा बनक्शन सबसे पहले क्या होना चीनल कॉंटिंध यह सब बताइए क्या यह एक पॉलिणोमियल फंक्चन है कि हैं कि न प्रूब करने की जरूत नहीं पड़ेगी पीटा ठीक है यह बाद लिखनी जरूब रही यह लाइन है अर्यक्लोज इंटरवल वाली जो बाद नहीं इस ज़रू लिखनी आ है ठीक है बच्छों छलेगा थोड़ा सा लिखेंगा अर्य यह फॉलिणोमेल फंक्शन ही होता है क्या हमेशा वोगिन फिर प्रिग्रोमेट्रिक फंक्शन उप अपने डोमें में गॉंटेंशन होते हैं पर आपको एक टीचेकर कहने पड़ेगी तब गडिए पर आपको एक टीचेकरने पड़ेगे क्या F-2 और F-2 एक दूसरे के एकवल होंगे? होंगे, Sir होंगे, Sir होंगे, Sir तो ये दोने एकवल भी हो गए Sir, रोल जरूमी इस अप्लिकेबल? Yes, रोल जरूम Sorry, यार Sorry, Roll, Uncle रोना माता So, Roll is तोरम is applicable अब रोल जरूम है क्या चीज? देखो, F-X क्या दे रखा था हमे? X-square plus 1 इसका derivative करो 2X plus 0 2X plus 0 क्या अब जरा एक काम करो, जरा X के जिए C रखतो 2C बन जाएगा 2C बन जाएगा 0 इसका derivative क्या हो सकता है ? येस सरu शरूम उपने चीजगा जरा शरूम ये सर तो यही तो रॉल बाबा ने भी बोला था कि माइनस प्वाट टू के बीच में एक नमबर ऐसा जरूर होगा जिसमें हमारे डिरिट जीरो बन जाएगा तो बता यहां तक मुश्किल है कुछ तो बच्चे को यह तक मालूम होता यहां तो डगोपघ करेंगे बश्कुल करेंगे बच्चो आप लोगोगों को यहां तक मालूम होता लें गड़ब करों हो जाती है क्या पुछ लेगा और सो फांड़ना पॉइंजेंगा टैंजिंट इस पैरलर तू अहां लड़के टीतू तो दोस्तों यहां पर क्या है ना यह क्या था बढ़ी आता बढ़ी आता यार ले बई तो यह माइनस टू है यह हमारे ले टू है ठीक है और फंक्शन कॉंटिने डिफिरिंश अब सब कुछ है जीरो मारे लिए हो गया तो बताओ इस पॉइंट के कॉद्रेट क्या होंगे एक प्रमा दाओ जीरो कि वैलो जीरो जो है डिसी इस फॉइंट यार किसी यह माई को नेर बडा नोई जारा है प्लिफिस पॉइंट जीरो कॉमावन इस पॉइंट प्रिट इस पर्लेल टू एक स्वेंचेंग आता इस अब बात समझ पर रही बच्चों यह सै अब देखो यह क कोशिन है क्या यह कोशिन चार नंबर में आ सकता है तो नंबर में आ सकता है क्या-क्या एक तो तुमसे देखिवले सकती है या सकती है इस पूइंट पूछा जा सकता है सब्सक्राइब कर देंगे और बिल्कुल बता देंगे मिटा आपको यह वाद समझ में आगी थी कि बिल्कुल बना सकते हैं यार अब बचों ने याद रखा होता है कि वह जो पॉइंट है वो सी कॉमा एफ सी है लो ठीक है यह याद रख लो कि इस पॉइंट पर ही हमारे टेंजेंट क्या होता है पैरलल टू एक सक्षिस होता है यह रट्टा लगा लो फिर इसका क्या दिक्क् से में वैल्यू कि वरं में एम वी टी बच्चों और लेग रेंज इस में वल्यू थिर्म में कह सकते हैं जैसों रॉल स्यूरं थी ना रोल एबावाद यहां लेग रेंज यहां पर क्या है इन्होंने बोला कि कोई फंक्ष्ण है फंक्ष्ण हमारा ना कॉंटिनेस होना चाहिए कहां पर इन ठीक है डिफ्रेंट्स यह बोला चाहिए इन पंची कहाँ सीए बहन अब जी सार देन एम वी टी इज एपलिकेबल बस दो इक लिए बड़ा यह आपको क्या बोला गिया कि अगर एपलिकेबल है तो होगा क्या ना आप जो होगा ना हमारा जो तो डेरिवेटिव होगा dy by dx कहां पर add x equal to c पर वो इकोल to होगा क्या fb minus f a upon b minus a where this c जो होगा वो बिलॉंग करेगा a से लेके कहां तक b तक ठीके बच्चों? yes जैसे ग्राप के जरी संब्ज़ें इसको एक पर बिल्कुल जैस सर यस सर बिल्कुल सर c आपने बिलॉंग प्लोज इंटर्वल में करवाई था उपन इंटर्वल में यार कुछ कोशिन ऐसे हैं न एक बड़ बुक में चेक करो बुक में क्या लिखा है एक बड़ देख सकता कोई बच्चा क्लोज लिगा उपन लिखा है मैं इसके शौर नहीं है क्योंकि कुछ कोशिन मेंने से देखें जहां पर यह तोनों भी आ जाते हैं आंसर में पर अपर यह पर है यह पर है है यह होगा कि पित्रों मारी पर वांचिक आम आपसे बात करूंगा कि वाओं कि यहां पर X A है Y F A होगा Yes sir B है F B F B होगा A सही है हाँ जी इस point के coordinate क्या हो जाएंगे A, F हाँ जी sir इस point के coordinate B, F F B सही है Yes sir A से लेके B तक continuous होगा Yes sir differentiable होगा हाँ जी अगर दो बाते हैं continuous भी है differentiable भी है तो लेकर इंजो mean value थे और हम अप लेके बहला है तो उन्होंने क्या बोला उन्होंने ये बोला कि function अगर continuous है differentiable है होगा ये कि इस A और उस B को join करने से ने chord बनेगे ठीक है Yes sir और वो जो chord होगी न उस chord के ही parallel एक tangent भी होगी उस chord के ही parallel एक tangent भी होगी क्या tangent आपको दिखाए दे रही है Yes sir जब ये tangent और ये chord आपस में parallel होगी तो पक्की बात है इनके slope भी आपस में एक दूसरे के equal होगे Yes sir जो tangent होगी वो parallel होगी किसके chord के और ये हमने 11 पे बढ़ा हुए है कि जब दो line आपस में parallel होगी तो उनके slope equal होगे equal होगे M1 is equal to M2 तो आयूश मेरे भाई अगर M1 is equal to M2 है तो ये जो point है जहां पर की हमारा tangent जो है वो parallel है किसके chord के वो point मानले C है तो इस point के coordinate C, FC ले ले जो मेरे दोस्त यस, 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 तो देख भाई tangent का slope तो देख कर्व के जरी नहीं का सकते हम इसका derivative कर लो dy by dx और मैं x की जिके क्या रख दूँगा C रख दूँगा ये जो चीज है ये slope निकला tangent का derivative पर के tangent का है तो slope निकलता है ये चीज़ तो मैं आपको बता रहा हूँ ना हमेशा सही अब मैं बोलो chord का slope क्या है तो formula लगाना पड़ेगा slope निकालने का y2 minus y1 y1 x2 minus x1 upon x2 minus x पता भई बात समझ में आए कि नहीं आए? yes ये चीज़िवड़े यहां पर हमारी है कि भाही हमारा जो function है वो continuous होना चाहिए उसमें differentiable होना चाहिए इसमें तो mean value theorem में applicable होगी तो ये जो dvb, ds, addx, able to c है ये tangent का slope है वो chord का slope है और दोनों आपस में एक जूसरे के equal होंगे, ठीक है बच्चो? sir, अब जा रही है? yes अबमी आरी? अबमी आरे है अबमी आरे है, हमी आरे है? yes अबमी आरे है yyaar up teach up teach up teach he are leaving he is इसका time हो और एफ hey, break up अबमी आरे है अबमी आरे है? अजीब शोगे आपके राज फिर से बूलना वे भी आरी है शर्टाधा आज खर्चा या घू आ खर्चा होगी रहेगा बही को अब देखो अब यह अब यह अब यहाँ अब यह तारी ना पुरी घूम रखी है आब यह आर क्या बताऊं कि देखें बच्चो यह सब्सक्राइब कि वेरिफाइब कि एल्म वेटी कि यह सब आप देखो क्या फंक्शन पॉलिडामेल तो पंटिनियस होगा एफ इस पॉलिनॉमियल सो एफ इस कॉंटिनियस कहां पर जीरो से दो डिफ्रेंटियवल इसके बीच में यह सब्सक्राइब एस एक चलें आगे यह से अब देख वाई जो हमें एपक्स दे रहा वह क्या दे रहा था एक स्क्वार माइनस में टू एक्स प्स्त्री रखो बड़े यहां पर एफ के जिकर जीरो रखो कि अब देख वहीं, एसा हैना कि ईसका टेरिवट सूरा लिएख समझानी कर. 2 एक्स मांटेश्ग हैं. सबसे equipped का मतलब? कि मीन वेली तिवेयम जब समझा नहीं है स्ट राइफिशा जू बोला है जिसमें जिसमें रो तिराम लगेगा उसमें मीन वेली भी लगेगा किह सकते हैं नही कि है लेकिन आपर एसा है न तो रोब्स तरम है वहाँगि बात کल्य और कि अगर यह जो लाइन है यह पक्की बात है अगर तुम्हारा एफ ए और एक्वी एक्वल होगा तो भाई पक्की बात है यह जो लाइन होगी यह तो पैरल्ल होगी यह तो यह तो यह तो यह तो यह तो यह तो चेंज करते हैं फोड़ा सा नमबर बदल ने इसका करते हैं इसको जीरो से त्री कर देते हैं यह तू नहीं न बच्चो है, सब्धूर, से लुक हो सीब्स आइसको यह तू जिश्लिभे सग्की पैर को यह हमें चुए जो है यह तो यह-टो इसका करते हैं यह तो कुछ पी हो से offset यह चिек माउट हमें अट बन ओन गयाता रोल्न दुम पिक्षमिया स का water पुरा यार जो इसका डेरिटिव क्या एगा तू एक सी रख दू तो यह तू सी मानस टू यह तू सी मानस टू यह किसी का स्लोप है ऐसी आव ता किसी क्या है अब कॉर्ड का स्लोप निकलेगा वार्म निकलेंगा फबस्ताइस माइनिक है अब फी डिजिरो पॉर बन गया तो यह कितना बच्चों यह वन बन गया अब आपने करना इस चीज़ को बटा उसके एक्वल लग देना याना कि जो 2C-2 तुमारा निकला उसको एक्वल रख दोगे तो 2C की वेलू 3 आ जाएगी और C की वेलू बटा 1.5 आ जाएगी बताओ यह जो 1.5 है क्या यह 1 और 3 के बीच में जहां पर ना खो घच को ए बी को कॉंटेनिस भी यह डिफरेंशेवल भी है अब दिख रहा है ना ऑब दो पॉइंट ऐसे है जहां पर क्या है तेंजेंट पैलल ट एक्स एक्स एडर लेली है सब्स्ट में इससे हमारे आदिकार कि अगरा नहीं को नहीं किने क्ल si整理 जानाए शेल नौन ऑल तो हो घूर उग किरम को इन के और किक है इसे सिर्ध can मैं फूर्ब ली जा इंदव कोड़ेशटापे उसे में कॉर्ट्र क Audrey उसंया नहीं सर जो लींग दितेdess c तो वहाँ पर derivative करें के बनेगा तो आप एक्स की दो वैलिस निका सकती है ठीक है उसमें भी तरे को वह एल एक्सेप्ट करनी होगी जो इनके पीछ में लाइक करती होगी यार लाइक करती होगी है चलिए आज की क्लास समाप करें है बच्चों आप लोगों ने देखा होगा कि क्लास 12 का मैथमेटिक्स की पूरा चेप्र हम लोगों ने कंप्रेट कर लिया है डिफ्रेंसेशन का कॉंटिनिटी डिफेंशिबिलिटी रॉल सरुम सब हमने इस वीडियो में देख लिया है अब मैं क्या कह रहा हूँ कहीं पर भी प्रॉब्लम आई है तो ठीक है कॉमेंट क करी सकते हो यार ठीक है तो चलिए अपना ध्यान रखिए जैहिन जै भारत वंदे मात्रम